So hello everybody welcome you all to the channel Padhai Ka Mazza। तो भाई कैसे हो सभी लोग, और आज की बहुत ही धमाकेदार वीडियो पे सभी लोगों का स्वागत है। और आज हम लोग हाजिर हो चुके हैं आप लोगों के सामने एसएसटी का सुपर वन शॉट के साथ में जनाब। तो भाई Term-2 में जितने के जितने चैप्टर्स एसएसटी में आ रहे हैं वो आज की इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे होंगे, वो भी एनिमेटेड फॉर्मेट में। तो भाई जनाब वीडियो बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार, बहुत ही ज़्यादा मसालेदार और बहुत ही ज़्यादा कम टाइम की होने वाली है। इसमें आपके सारे के सारे चैप्टर्स कंप्लीट हो रहे होंगे Class 10th SST Term-2 के। तो भाई आज की वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देख लेना। अगर आपको एसएसटी में 90 प्लस मार्क्स चाहिए है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपकी फिंगर टिप पे होंगे। ये वीडियो खत्म होते होते इसकी गारंटी मैं लेता हूँ। और भाई वीडियो में बहुत ज़्यादा एफर्ट लगा है बनाने में यार, लंबी वीडियो है तो काफ़ी ज़्यादा एफर्ट लगता है, एनिमेशन बनाने में काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स लगते हैं। तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना अगर अच्छी लगे। चलो भाई बिना किसी टाइम वेस्ट करे चालू कर लेते हैं इस वीडियो को। Are you ready?
चालू होती है नेशनलिज्म इन इंडिया। भारत में जो आपकी मॉडर्न नेशनलिज्म की ग्रोथ है वो कहीं ना कहीं रिलेटेड है आपकी एंटी कॉलोनियल मूवमेंट से। एंटी कॉलोनियल मूवमेंट, ब्रिटिशर्स जब राज करते थे तो वो वर्ल्ड के बहुत सारे देशों पर राज करते थे, उनमें से एक था भारत। लेकिन भारत से पहले बहुत सारे देशों ने एक एंटी कॉलोनियल मूवमेंट चलाया था। ये मूवमेंट था कि अब हमें ब्रिटिशर्स से आज़ादी चाहिए, अब हम उनका अत्याचार नहीं सहेंगे। तो कहीं ना कहीं ये मूवमेंट का असर भारत पे भी दिखने लगा था। भारत के लोगों को भी ये धीरे धीरे समझ में आ रहा था कि जो होता है अगर हमारा खुद का एक देश हो, अगर हम लोग यूनाइटेड होके एक देश में रहें तो उसके ज़्यादा फ़ायदे हैं। उसमें जो होता है हमारा अपना कॉन्स्टिट्यूशन होगा, हमारे अपने लॉज होंगे, हमारी हर चीज़ हमारी बेनिफिट के लिए बनी होगी। तो धीरे धीरे प्रिंट मीडिया उस टाइम भी मौजूद था, पेपर थे आपके, अखबार था, आपका रेडियो था। तो उससे धीरे धीरे ये बात लोगों के बीच पहुंचने लगी। लोगों ने ये जानना चालू करा कि अगर हम साथ मिलके, अगर हम इस ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़, इन ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ अगर हम लोग लड़ें, अगर हम लोग स्ट्रगल करें, तो जो होता है हम लोग इनके अत्याचार से बच सकते हैं। अब बात आती है यार कि अगर हमें स्ट्रगल करना है, अगर हमें किसी के ख़िलाफ़ लड़ना है, तो हमें एक स्ट्रॉन्ग लीडर की ज़रूरत होती है। ये जो आपकी, ये जो पीपल्स ने ये सारी चीज़ें डिस्कवर करना चालू करी थी, ये बहुत पहले ही चालू हो गया था। और ये इसलिए दबा रहा क्योंकि पीपल्स के पास में, लोगों के पास में कोई एक स्ट्रॉन्ग लीडर नहीं था कि जिसके बलबूते वो लोग खड़े हो सकते थे। हाँ, अंदर ही अंदर लोगों के मन में ये बात थी कि अगर ऐसा होता तो अच्छा होता।
लेकिन कोई भी एक अच्छे लीडर की ना मौजूदगी के कारण ये बहुत ही सालों तक दबा रहा। अगर उस टाइम कोई एक अच्छा लीडर मौजूद होता तो आज हमें आज़ाद हुए हुए और कई साल हो गए होते। यानी आज हम तिहत्तरवां अपना गणतंत्र दिवस नहीं, बल्कि जो होता है पिचासवीं या जो होता है पचानवे अपना गणतंत्र दिवस मना रहे होते। पर लोगों को एक जोर का झटका लगा जब महात्मा गांधी इंडिया आए, तो लोगों ने उनको एज अ लीडर मान के ये चीज़ चालू करी। तो जो मॉडर्न नेशनलिज्म है इंडिया में, उसकी शुरुआत महात्मा गांधी की लीडरशिप में हो गई। अब इसमें बात आती है यार सबसे पहले आपकी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, खिलाफत और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की। अब हुआ क्या था, कुछ लोग तो थे जो ये मानते थे कि हाँ भैया भारत जैसा मतलब कोई एक यूनाइटेड देश होना चाहिए, लेकिन बहुत सारे लोग खुश भी थे। भैया उस टाइम ब्रिटिशर्स का राज था, बहुत सारे लोग इस बात से खुश भी थे, चलो कोई बात नहीं, ये लोग हमसे काम कराते हैं पर उसके बदले हमें पैसा भी तो देते हैं ना। पर जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर आया तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर अपने साथ एक नई एकदम अलग वाली सिचुएशन लेके आया। इसने क्या करा, देखो भैया ब्रिटिशर्स तो इन्वॉल्व थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। जब ब्रिटिशर्स फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़ रहे थे, मतलब वो लोग अपनी सेना भेज रहे थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, तो उसकी वजह से आपका डिफेंस एक्सपेंडिचर बढ़ गया काफ़ी ज़्यादा। अब भैया डिफेंस जो आपका डिफेंस एक्सपेंडिचर है, यानी जो आपका सेना पे खर्चा हो रहा है, उसको निकालना भी तो है ना। तो उसको निकालने के लिए ब्रिटिशर्स जिन कॉलोनीज़ पे रूल करते थे, जो उनकी कॉलोनीज़ थी, जैसे कि उसमें आपकी इंडिया है और भी कई सारे देश थे, उन्होंने वहाँ पे क्या करा, उन्होंने वहाँ पे टैक्स बढ़ा दिए। अब जब उन्होंने वहाँ पे टैक्स बढ़ा दिए, वहाँ पे कस्टम ड्यूटीज़ बढ़ गई, इनकम टैक्स बढ़ गया, तो अब जो होता है वो जो कुछ लोग थे जो मानते थे कि हाँ ऐसा होना चाहिए, भारत होना चाहिए, कोई एक देश होना चाहिए, वो लोगों की संख्या बढ़ने लगी। क्यों भैया? क्योंकि अब वहाँ पे जो होता है एक ज़बरदस्ती वाली सिचुएशन आ गई थी। ब्रिटिशर्स ने जो भारत के उस टाइम के गांव थे वहाँ से लोगों को बुलाने लगे, वहाँ से लोगों को बुलाने लगे, उनको कहने लगे भैया देखो हर जो होता है गांव से भारत के लोगों को बुलाया जाए, इंडियंस को बुलाया जाए और वहाँ पे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में लड़ने के लिए भेजा जाए। वो भी जो होता है ज़बरदस्ती, मतलब उनकी कोई मर्जी नहीं थी इंडियंस की कि हाँ भैया हम जाएं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में लड़ें, लेकिन तब भी ज़बरदस्ती उनको भेजा जाने लगा। उसकी वजह से जो वो ज़बरदस्ती भेजने की जो चलन चालू हुआ, उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा लोगों में गुस्सा आने लगा इन ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़। अब उसी टाइम पे, यानी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का टाइम था 1920 टू 1921, काफ़ी सारी क्रॉप फेल हो गई बहुत सारे पार्ट में इंडिया में। इंडिया में बहुत बड़े अमाउंट पे क्रॉप फेलियर हुआ, यानी कि जो फसल थी वो बर्बाद हो गई।
अब उसकी वजह से भैया ये अभी की बात नहीं हो रही है, ये आज से पचास साल पहले की बात हो रही है। तो जब उस टाइम क्रॉप फेल हुई, उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा भुखमरी फैलने लगी, काफ़ी ज़्यादा लोगों को जो होता है खाने वाने की दिक्कत भी होने लगी। और यही सारी चीज़ें साथ साथ में एक और आफत आ गई, वो थी इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक। जैसे कि आपका अभी कोरोना पेंडेमिक है, पेंडेमिक यानी ये पूरी दुनिया में फैला हुआ है, उस टाइम इन्फ्लुएंजा आया। इन्फ्लुएंजा ने भी मतलब एक ऐसा कहो कि ज-, जले पे नमक छिड़क दिया, क्योंकि लोगों को खाना तो मिल नहीं रहा था और जो ब्रिटिशर्स थे वो भी उनके ऊपर दबाव डाल लेते कि भैया चलो लड़ने चलो, फौज में आओ हमारी। और साथ साथ में ये इन्फ्लुएंजा, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो आपका सेंसस हुआ था 1921 का, 1920, 1921 में आपका सेंसस हुआ था, उसके अकॉर्डिंग 13 मिलियन पीपल मारे गए थे इस इन्फ्लुएंजा की वजह से, क्योंकि लोगों के पास खाना था नहीं, लोगों की इम्यूनिटी वीक थी, तो और ज़्यादा लोग मारे गए। और साथ साथ में ये आपका वॉर, इसमें भी जो आपकी ये जो ते-, 13 मिलियन पीपल या आपके जो नंबर है, ये वॉर को इंक्लूड करके है। और इसी टाइम, इसी एक्सट्रीम हार्श कंडीशन, इसी बहुत बुरी हालत में पीपल्स ने ये डिस्कवर करना चालू करा, हाँ भैया कुछ ऐसा, कुछ ऐसे लोगों का गुट है जो ये चाहते हैं कि भारत देश हो, जो लोग ये चाहते हैं कि हाँ भारत एक अपना अलग ही राज्य हो, इन जो होता है ये गोरों का जो राज्य है हमारे ऊपर ये ख़त्म हो। तो उसकी वजह से लोगों ने एक नए लीडर को डिस्कवर करना चालू करा और Mahatma Gandhi as a leader सामने आए। और Mahatma Gandhi as a leader और इसलिए उभरे क्योंकि इनका जो प्रोटेस्ट यानी इनका जो आंदोलन करने का तरीका था वो बड़ा ही अलग था। इन्होंने एक नया तरीका निकाला था। वो कौन सा तरीका था? वो था आपका सत्याग्रह। जैसा कि आप जानते हो कि महात्मा गांधी जनवरी 1915 में इंडिया में वापस आए थे साउथ अफ्रीका से। साउथ अफ्रीका में इन्होंने आपकी रेसिस्ट रिजीम यानी कि काला गोरा, काला गोरा के ऊपर जो आपके वहाँ पे एक बहुत ही बड़ा था कि हाँ तुम काले हो तो तुम नीची जात के हो, तुम गोरे हो तुम ऊंची जात के हो, इनके खिलाफ उन्होंने वहाँ पे बहुत ज़्यादा लड़ाई लड़ी थी। और लड़ाई लड़ने से मतलब कि वहाँ पे मार काट वार काट कुछ नहीं करी थी, इन्होंने एक नया ही मेथड निकाल के वहाँ पे लड़ाई करी थी, मतलब प्रोटेस्ट करा था। लड़ाई का मतलब वही, अ, लात घूसे मत समझ लेना, प्रोटेस्ट करा था। तो जो प्रोटेस्ट करा था वो एक नॉवल मेथड से करा था जिसको हम कहते हैं सत्याग्रह। अगर मैं सत्याग्रह की बात करूं तो सत्याग्रह, बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं। सत्याग्रह का अगर मैं अर्थ निकाल दूं, शाब्दिक अर्थ निकाल दूं, यानी इसका वर्ड मीनिंग कर दूं, तो इसका वर्ड का मीनिंग होता है सत्य के लिए आग्रह।
यानी कि इसमें जो लोग हैं वो सत्य के लिए लड़ते नहीं हैं, बल्कि जो आपका सच है उसको स्वीकार करने के लिए कहते हैं भैया ये सच है यार, तुम इसको मान लो, तो उसी को हम सत्याग्रह कहते हैं। अब आपकी अगर हम बुक के हिसाब से जाएं तो बुक में इसकी बड़ी ही अतरंगी टाइप डेफिनेशन लिख रखी है, तो उससे काफ़ी सारा बच्चे जो होता है कंफ्यूज हो जाते हैं। तो हम लोगों ने ये सिंपल सी डेफिनेशन आपको इसका बता दिया, इसको कुछ नहीं करा है हमने, इसको संधि विच्छेद करा है। आपने एट्थ नाइन्थ क्लास में पढ़ी होगी संधि विच्छेद, तो हमने उसका वही कर दिया, सत्य के लिए आग्रह, ये आपका सत्याग्रह है और यही महात्मा गांधी का पूरा आइडिया था। अब अगर आप अपनी बुक के हिसाब से जाओगे तो फिर बुक एक बड़ा ही अतरंगी टाइप डेफिनेशन आपको बताएगी। Satyagraha forces the power of truth and the need to search for truth is suggested that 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 dash. वो पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जो हमने बताया इसी को आप अपनी इंग्लिश में कन्वर्ट करके आप अपने पेपर में लिख के आ सकते हो। अब जो महात्मा गांधी थे, इन्होंने वहाँ साउथ अफ्रीका में तो इनको बहुत ज़्यादा लोग मानते थे, पर जब इंडिया में ये आए तो इन्होंने इंडिया में भी यही सेम टाइप के सत्याग्रह करना चालू करे। 1916 में गांधी जो होता है वो चंपारण बिहार में ट्रैवल करे और इन्होंने वहाँ पे जो आपके पीजेंट्स थे, यानी जो वहाँ पे आपके वर्कर्स थे, जो वहाँ पे आपके गुलाम थे, उनको इन्होंने इंस्पायर करा। वो किस किस मतलब किस बेसिस पे उनको इंस्पायर करा? उनको इस बेसिस पे इन्होंने इंस्पायर करा क्योंकि वहाँ पे एक प्लांटेशन सिस्टम था। प्लांटेशन सिस्टम क्या था? प्लांटेशन सिस्टम था यानी तुम अपनी मर्जी के क्रॉप नहीं उगा सकते हो, ठीक है। तुम्हें जो होता है जहाँ तुम्हारी खेत है उसी के अंदर तुम रहोगे, कहीं आ, आसपास कहीं बाहर तुम जा नहीं सकते हो, और जो तुम्हारी फसल उगेगी उसका भी तुम्हें कर चुकाना होगा ब्रिटिश सरकार को। तो ये था प्लांटेशन सिस्टम। इसके खिलाफ महात्मा गांधी ने वहाँ के जो गुलाम थे उनको इंस्पायर करा और वहाँ पे उन्होंने सत्याग्रह करा। 1916 के बाद में 1917 ग्रह, 1917 में, 1917 ग्रह नहीं कह रहा हूँ मैं, 1917 में महात्मा गांधी ने सत्याग्रह ऑर्गेनाइज करा खेड़ा डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात में। यहाँ पे भी इन्होंने जो होता है गुलाम जो आपके उस टाइम के वर्कर्स थे, जो उस टाइम के आपके मजदूर थे, उनको जो होता है सपोर्ट करा। 1917 के बाद में धड़ाधड़ महात्मा गांधी सत्याग्रह कर रहे थे। 1918 महात्मा गांधी अहमदाबाद गए, वहाँ पे इन्होंने कॉटन मिल वर्कर्स यानी जो होता है आपके रुई के जो आपके कारखाने होते हैं उनमें जो लोग काम कर रहे थे उनके साथ मिलकर सत्याग्रह करा। वहाँ पे क्यों करा भैया सत्याग्रह? वहाँ पे इन्होंने इसलिए सत्याग्रह करा क्योंकि जो आपके कॉटन मिल वर्कर्स थे उनसे ओवर आवर्स का एग्जाम काम कराया जा रहा था, यानी कि आप जितने घंटे काम नहीं करना चाहते हो दिन में, दिन में मतलब उस टाइम पे उन वर्कर्स से दिन में 16-16 घंटे काम कराया जा रहा था। तो इसके खिलाफ उन्होंने सत्याग्रह करा। अब जैसे जैसे ये सत्याग्रह होना चालू हुए तो भैया गवर्नमेंट को तो सीधी बात है ये पता चलना था।
तो जब ये सत्याग्रह धीरे धीरे बढ़ने लगे, लोगों में ये चीज़ आने लगी कि हाँ भैया ऐसा भी है कुछ, हमें ऐसा करना चाहिए। अब हम जो होता है इतनी लंबे टाइम से हम 300 साल से गुलामी करते आ रहे हैं, हमें अब ये गुलामी ख़त्म करनी होगी। अब जैसे जैसे लोगों में ये बात पहुंची तो सही बात है कुछ चुगलखोर लोग होते हैं, गवर्नमेंट तक ही भी ये बात हो गई, पहुंच गई। तो गवर्नमेंट ने रॉलेट एक्ट निकाल दिया। रॉलेट एक्ट 1919 में आपके इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल द्वारा पास किया गया था, इंडियन मेंबर्स के अपोजिशन में, जाहिर सी बात है। तो रॉलेट एक्ट क्या कर, मतलब ये जो आपका ये कानून आया था ये क्या कहता था? ये आपकी जो उस टाइम की कॉलोनियल गवर्नमेंट थी, कॉलोनियल मैं वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ आपकी अंग्रेज़ों की सरकार के लिए, यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए मैं कॉलोनियल वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो कॉलोनियल का यही मतलब होता है, ठीक है। तो आपकी जो उस टाइम की गवर्नमेंट थी, ये रॉलेट एक्ट उस टाइम की गवर्नमेंट को बहुत ही ज़्यादा पावर्स दे देता था। किस टाइप की पावर्स, मतलब किस आपकी किस फील्ड की पावर्स? ये कहता था कि जो उस टाइम की गवर्नमेंट है वो जितनी भी आपकी राजनीतिक गतिविधियां हो रही हैं उनको बंद करा सकती है, और जो आपके राजनीतिक लोग हैं जैसे महात्मा गांधी थे उस टाइम, जितने भी और नेता उभर रहे थे उनको जेल में डाल सकती है दो साल के लिए, और उनकी कोई भी कोर्ट में पेशी नहीं होगी, ठीक है। ये आपका रॉलेट एक्ट कहता था। अब जब रॉलेट एक्ट आया तो महात्मा गांधी का मतलब वो एक तरीके से विचार था कि इसको भी अपोज करा जाए, पर कैसे, इधर भी थप्पड़ मार लो उधर भी थप्पड़ मार लो, वो वाली मजबूरी से इसको अपोज किया जाए, यानी सत्याग्रह से इसको अपोज किया जाए। पर एक बात है, मुझे आप लोगों से कमेंट सेक्शन में पूछना है, या आपकी और मेरी बात है कि महात्मा गांधी मजबूर थे या मजबूत थे? आपको मुझे बताना है in the comment section, comment section में ज़रूर टाइप करिएगा। तो मैं ऐसा क्यों पूछ रहा हूँ, क्योंकि अभी आप आगे चल के पढ़ोगे कि महात्मा गांधी ने बहुत सारी गलतियां करी, वहाँ पे भी मैं सेम क्वेश्चन आपसे पूछूंगा, तो आपको इन दी कमेंट सेक्शन उसका आंसर देना है। सबसे पहले तो ये मैं क्वेश्चन इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि महात्मा गांधी की ये पॉलिसी थी, इधर भी थप्पड़ मार लो उधर भी थप्पड़ मार लो, जब कोई एक गाल पे थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल भी उसके आगे बढ़ा दो, तो ये सत्याग्रह की पॉलिसी थी। चलिए वो खैर मैं एक बात नहीं करूँगा, अब वो कमेंट सेक्शन की बात है, आपकी और मेरे बीच की बात है, आपको कमेंट सेक्शन में आना है और बताना है, मैं भी आऊँगा आपके कमेंट्स देखूँगा। तो गांधी जी ने भी इस रॉलेट एक्ट को आपके सत्याग्रह से ही अपोज करना चाहा, और महात्मा गांधी चाहते थे यार कि मतलब लड़ाई झगड़ा ना हो, ठीक है, और ये जो लॉ है इसको हम सिविल डिसोबीडियंस से अपोज करते हैं। सिविल डिसोबीडियंस क्या होता है, मतलब अगर जैसे मैं अभी रिसेंट का एग्जाम्पल लूँ सिविल डिसोबीडियंस का, तो बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है आपका किसान आंदोलन। किसान आंदोलन एक तरह से सिविल डिसोबीडियंस है। सिविल डिसोबीडियंस यानी कि जन विद्रोह।
तो किसान आंदोलन में आपके जो कृषि कानून आए थे उनके खिलाफ जन विद्रोह हुआ था। ये उस टाइम रॉलेट एक्ट के खिलाफ जन आपका विद्रोह हुआ था। तो ये जो आपका जन विद्रोह था ये 6 अप्रैल 1919 को चालू हो गया। इसमें रैलीज ऑर्गेनाइज होने लगी अलग-अलग आपकी सिटीज़ में। जो आपके वर्कर्स थे वो स्ट्राइक पे चले गए, रेलवे की जो आपकी शॉप्स थी वो बंद कर दी गई। अब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ये सब देख लिया, इस जो एकदम ये एकदम जंगल की आग की तरह ऐसे चुटकियों में फैल गया था पूरे इलाके में। तो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन ने ये डिसाइड करा, भैया अब हम लोग जो होता है सहन नहीं करेंगे, क्योंकि अगर अब हमने इनको आज़ादी दे दी और करने की, तो जो होता है ये हमें लोग, हम लोगों को जो होता है फेंक देंगे। तो इसके लिए इन्होंने डिसाइड करा कि अब इनको जो होता है क्लैम्प डाउन करना चालू करो, अब इनको जो होता है पकड़ा पकड़ा धकड़ी चालू करो। अमृतसर से काफ़ी सारे लोकल लीडर्स को, जो वहाँ के लोकल नेता थे, उनको उठा लिया गया। गांधी को गांधी को आपको बैन कर दिया गया। गांधी अब आपके दिल्ली में एंटर नहीं कर सकते थे, पुलिस इनको एंटर नहीं करने देती। गांधी को बैन कर दिया गया दिल्ली में एंटर करने से। और अब ये सब जब हो रहा था तो 10 अप्रैल, 10 अप्रैल 1919, if I am right, yes I am right, so 10 April 1919 को पुलिस ने आपकी, मतलब कॉलोनियल पुलिस ने अमृतसर में एक पीसफुल प्रोसेशन हो रहा था, यानी कि आपके धरना प्रदर्शन प्रोसेशन, ठीक है, तो उसके अपॉन फायर कर दिया, जिसमें जो होता है काफ़ी ज़्यादा लोग मारे भी गए थे। आपकी फ़िलहाल एनसीईआरटी में डिटेल नहीं है तो मैं उसके ऊपर ज़्यादा जाऊंगा नहीं, काफ़ी ज़्यादा लोग मारे भी गए थे। अब उससे हुआ क्या, क्योंकि वो लोग आराम से शांति से धरना प्रदर्शन कर रहे थे, तो अब उनको मारा तो उससे काफ़ी ज़्यादा जो होता है एकदम लोग आग बबूला हो गए। और उसके पश्चात क्या हुआ, उसके पश्चात जो होता है आपके बैंक, पोस्ट ऑफिस हो, रेलवे स्टेशन हो, इन सब पे अटैक होना चालू हो गए। अब ये जो चीज़ थी इसको देखते हुए आपका मार्शल लॉ इम्पोज कर दिया गया और जनरल डायर ने कमांड ले ली। जनरल डायर, यहां से चालू होता है आपका the Jallianwala Bagh massacre, black day of Indian history. Jallianwala Bagh massacre 13 April 1919, ये वो दिन था, भारतीय इतिहास का काला दिन। इस दिन आपका जलियांवाला बाग अमृतसर पंजाब, एक बहुत बड़ा सा ग्राउंड है, I was personally gone there. So वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग इकट्ठा थे। एनक्लोज ग्राउंड है, मतलब पूरा जो होता है आपका चारों तरफ से घिरा हुआ है दीवारों से। तो अब बात क्या है ना कि वहाँ पे कुछ लोग अपना एनुअल बैसाखी फेयर वहाँ पे मनाने आए थे। Baisakhi, as you all know, भैया बैसाखी कौन नहीं जानता यार।
और जो कुछ वहाँ के लोग थे ना, जो गाँवों के थे, मतलब, मतलब आउटसाइड द सिटी, बिल्कुल गाँवों के लोग थे जिनको बाहर की दुनिया से कोई मतलब नहीं था, उनको ये पता ही नहीं था कि मार्शल लॉ आ चुका है, मार्शल लॉ इम्पोज कर दिया गया है। और बाकी वहाँ पे कुछ लोग ऐसे थे जो हाँ इस गवर्नमेंट के नए नए जो कॉलोनियल गवर्नमेंट थी उसके नए नए मेजर्स के ऊपर बात करने आए थे। अब हुआ क्या, डायर एंटर करा एरिया में और उसने एक दो एग्जिट थी, दोनों को ब्लॉक का मारा और वहाँ पे उसने फायर करना चालू करा, बिल्कुल ही ओपन फायर था क्राउड के ऊपर। अब यहाँ पे बात आती है कि जो संख्या है मरने वालों की, वो मैं आपको इंडियन हिस्ट्री के हिसाब से बताऊँ या आपको वर्ल्ड हिस्ट्री के हिसाब से बताऊँ। अगर इंडियन हिस्ट्री की बात करते हैं तो इंडियन हिस्ट्री हमसे कहती है कि कुछ सौ लोग मारे गए थे इंडियन हिस्ट्री के अकॉर्डिंग। लेकिन अगर वही मैं इसको कंपेयर मारूं वर्ल्ड हिस्ट्री से, तो वर्ल्ड हिस्ट्री में जो आपके एंशियंट हिस्टोरियंस हैं उनका मानना है कि हज़ारों लोग थे वहाँ पे मौजूद, हज़ारों मारे गए थे। यहाँ पे आपकी एनसीईआरटी में भी एक बात है, एनसीईआरटी में जो इमेज है उसको ज़रा ध्यान से देखना, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग दिख रहे हैं। तो एनसीईआरटी भी इसको दबी ज़ुबान में कहती है लेकिन बताती नहीं है। ये हमारी एक दुर्भाग्य है हमारी भारतीय इतिहास का कि पूरी सही संख्या नहीं लिखी हुई है। और इन ये जो जलियांवाला बाग हत्याकांड था, इसके बाद जनरल डायर ने ये कहा कि भैया ये हमारे दिमाग पे असर डालने के लिए, हम इंडियंस के दिमाग पे असर डालने के लिए किया गया था कि हम लोग डरे इन लोगों से। सत्याग्रही जो उस टाइम के जो मतलब आंदोलनकारी थे उनके दिमाग पे असर डालने के लिए करा गया था। अब जैसे ही ये न्यूज़ स्प्रेड हुई, जो आपके नॉर्दर्न इंडियन टाउन्स हैं, पंजाब के हैं, दिल्ली है और आपका उस टाइम का अवध यानी कि अब आज का यूपी, और उस टाइम के काफ़ी सारे एरियाज में जैसे ही जो होता है ये न्यूज़ स्प्रेड हुई, पीपल जो अंदर घरों में भी बैठे थे वो भी सब बाहर निकल आए। वहाँ पे जो होता है काफ़ी ज़्यादा एकदम क्राउड आ गया और जो होता है पुलिस के साथ में क्लैशेस होने लगे और गवर्नमेंट बिल्डिंग्स पे अटैक होने लगे। पर इन सबको से गवर्नमेंट चुप नहीं बैठी, गवर्नमेंट ने और ब्रूचुअल बुरी तरीके से इस पर रिस्पॉन्ड करा, जिसको हम अगर आपकी एनसीईआरटी की भाषा में जाएं तो ब्रूचुअल रिप्रेशन कहा गया है। ब्रूचुअल रिप्रेशन, ये वर्ड बहुत ही भारी वर्ड है, बहुत ही ग्रेविटाइज्ड वर्ड है। इसका मतलब होता है बिल्कुल ही निर्दयी तरीके से इनको मारना पीटना लोगों को। उस टाइम के जो सत्याग्रही थे बिल्कुल निर्दयी तरीके से।
अब उस टाइम जो होता है, जब ये गवर्नमेंट ने इसमें रिस्पॉन्ड करा, बहुत बुरी तरीके से, बहुत ही गंदी तरीके से मारा लोगों को, उससे लोगों के बीच में डर, उनका मेन मकसद था कि हाँ जो होता है गवर्नमेंट का कि लोगों के बीच में डर बैठे, जो लोग हैं वो टेरराइज हो जाए, वो बिल्कुल ही उनकी अंदर से आत्मा झंझुड़ जाए, ह्यूमिलेट हो जाए। और जब उन्होंने मारा पीटा, जो सत्याग्रही थे उनको उनकी नाक रगड़वाई जाती थी जो होता है ग्राउंड से, यानी कि ज़मीन से। और जब जो होता है साहिब निकलते थे, साहिब का मतलब है कि आपके उस टाइम के आ, आपके तहसीलदार हो गए, बड़े-बड़े अधिकारी हो गए, तो वो लोग निकलते थे तो उनको सलाम करा जाए, ये उनसे कहा गया। और उस टाइम लोगों ने करा भी, क्योंकि बहुत बुरी तरीके से उस टाइम गवर्नमेंट जो होता है इस पे रिस्पॉन्ड करी थी। और साथ-साथ में काफ़ी सारे जो होता है विलेजेस को भी गवर्नमेंट ने उड़ा दिया था बम लगा के, काफ़ी ज़्यादा जो होता है इसमें नुकसान हुआ। तो अब जो ये सब आपके जब ये सब हो रहा था तो महात्मा गांधी तक ये बात पहुंची। महात्मा गांधी ने आपका जब रॉलेट एक्ट आया था तो आपका उस टाइम पे एक मूवमेंट चालू करा था, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, उसकी बात वहाँ पे नहीं की गई है। तो जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट आपका 6 अप्रैल 1919 को चालू किया गया था, पहला वाला, उसको महात्मा गांधी ने वापस ले लिया। अब जो महात्मा गांधी ने ये सोचा, क्योंकि अब जो होता है लोगों के बीच में गुस्सा था, जो आपका फर्स्ट सबसे पहला नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था वो ज़्यादा मतलब लोगों तक पहुंचा नहीं था, उसका उतना ज़्यादा इम्पैक्ट था नहीं, तो महात्मा गांधी ने उसको वापस ले लिया। अब महात्मा गांधी ने सोचा कि कुछ ऐसा करा जाए जो मतलब ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, यानी कि कुछ ऐसी कुछ ऐसी दुखती हुई नस पकड़ो जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वो चीज़ महसूस हो। तो उन्होंने सोचा कि कुछ ऐसा मोर बेसिक मूवमेंट लाया जाए, मोर ब्रॉड मूवमेंट लाया जाए, बहुत ही बड़ा। तो अब उन्होंने ये पर एक इसमें जो होता है, मैं कहूँगा इसमें महात्मा गांधी के दिमाग में आया कि इसमें एक, एक ही दिक्कत है, एक दिक्कत है, वो आज भी है, वो आज भी हो रही है कि हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम साथ नहीं है, यूनाइट नहीं है। उन्होंने सोचा कि अब इसको किया कैसे जाए। तो महात्मा गांधी के दिमाग में आया कि एक तरीका है, उस टाइम खिलाफत इशू था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद में, ओटोमन जो आपका ओटोमन एम्पायर था टर्की में, तो वहाँ पे एक ट्रीटी लाई गई थी जिसका नाम था हार्श पीस ट्रीटी। तो वहाँ पे वो जो ट्रीटी थी वो आपके इस्लामिक वर्ल्ड के स्पिरिचुअल हेड जिसको खलीफा कहते हैं उसकी टेम्पोरल पावर्स को डिफेंड नहीं कर रही थी, उसको जो होता है हटा रही थी खलीफा को। पर यह बात जो होता है मुसलमान नहीं मानते, वो लोग उनके खिलाफ थे कि हाँ वो हार्श पीस ट्रीटी हटाओ। तो महात्मा गांधी उसी दुखती हुई नस को पकड़ लिया, कहा कि अब मैं इसके बलबूते हिंदू और मुस्लिम को साथ में लेके आऊंगा।
तो अब इन्होंने चालू करा। अब इन्होंने क्या सोचा कि अगर मैं मूवमेंट चालू कर रहा हूं तो मैं दो तरीके से मूवमेंट चालू करूंगा कि सबसे पहले तो कि वो आपके इस्लामिक वर्ल्ड के स्पिरिचुअल हेड जो खलीफा हैं उनकी पावर्स, जो उनकी टेम्पोरल पावर्स हैं उनको डिफेंड करे और साथ साथ में हमारे स्वराज में भी मदद करे। स्वराज मतलब हमारी इंडिपेंडेंस में भी मदद करे। तो महात्मा गांधी ने यह सोचा कि इसके लिए कुछ मुस्लिम लीडर्स भी चाहिए। तो इन्होंने 1919 मार्च मार्च 1919 में मुस्लिम लीडर्स को, जैसे कि आपके मोहम्मद अली, शौकत अली हो गए, इनको अपने साथ लेके आए और इस बारे में डिस्कस करने लगे आ, कि हाँ भैया इस मूवमेंट का क्या फ़र्क पड़ सकता है। तो गांधी, ये सारे डिस्कशन होने के बाद गांधी को पता चल गया हाँ भैया बहुत बड़ा इम्पैक्ट है इस मूवमेंट का। तो अब इन्होंने कलकत्ता सेशन ऑफ कांग्रेस, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, याद रख लेना इस बात को। कलकत्ता सेशन ऑफ कांग्रेस सितंबर 1920, इन्होंने आपके सारे लीडर्स को कन्विंस करा। अब की बार जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट हुआ उस वो खाली नॉन कॉपरेशन मूवमेंट नहीं था, वो था आपका नॉन कॉपरेशन खिलाफत मूवमेंट, जो दो लोगों की सपोर्ट करता था, आपकी खिलाफत इशू की और स्वराज की। सितंबर 1920 इन्होंने इस मूवमेंट को चालू करा। अब जब ये मूवमेंट चालू हुआ तो इसमें काफी हद तक लोगों ने पार्टिसिपेट करा, बहुत ज्यादा लोग आए ना। आपके जनवरी 1921 में आपका ये मूवमेंट चालू हुआ, दिसंबर में कलकत्ता सेशन में गांधी ने इस मूवमेंट के बारे में जिक्र करा सितंबर 1920। अब जनवरी 1921 में नॉन कॉपरेशन खिलाफत मूवमेंट चालू हो गया। इसमें वेरियस सोशल ग्रुप ने पार्टिसिपेट करा, क्योंकि ये एक दुखती हुई नस को पकड़ता था जो आपकी खिलाफत इशू थी और आपका स्वराज था, और उस टाइम जलियांवाला बाग में इसके हो रखा था, तो उसको ये बहुत बढ़िया तरीके से पकड़ता था। इसमें बहुत ही वास्ट वैरायटी में आपके लोग आए, वेरियस सोशल ग्रुप्स आए और उन्होंने इस मूवमेंट को ज्वाइन करा। मतलब हर किसी की अपनी अलग अलग एस्पिरेशन थी, कोई खिलाफत इशू की वजह से इसको ज्वाइन कर रहा था, कोई जो होता है वो स्वराज की वजह से इसको ज्वाइन कर रहा था। ये मूवमेंट स्टार्ट तो हुआ था मिडिल क्लास से, लेकिन ये फैलता गया बहुत ही लोअर मिडिल क्लास तक, सारे लोग इसमें आ गए। अब जो आपके जो होता है मिडिल क्लास का पार्टिसिपेशन था, जो इसमें जो आपके शहर के बच्चे थे, इन्होंने जो होता है स्कूल जाना छोड़ दिया, टीचर्स थे इन्होंने अपनी गवर्नमेंट की गवर्नमेंट जो स्कूल थे उस टाइम के उनको छोड़ दिया, जो आपके वकील थे उन्होंने अपने कोर्ट जाना छोड़ दिया। जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था वो आपके ब्रिटिश एम्पायर के लिए इकोनॉमिक फ्रंट पे, यानी कि उनके लिए पैसे के फ्रंट पे बहुत महंगा पड़ा, बहुत महंगा पड़ा। क्योंकि जो होता है इसमें एक चीज़ गांधी ने कही थी कि भैया जो होता है हम अपना कपड़ा अपना अपनी रोटी अपना कपड़ा अपना मकान में रहेंगे, हम लोग जो होता है बाहर की कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे, ब्रिटिशर्स की कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे। आज भी इसका इस्तेमाल हो रहा है, सुने नहीं हो है रामलाल, आत्मनिर्भर भारत, ये वही है, ठीक है, उससे इसको रिलेट कर लेना। तो अब इसका इम्पैक्ट ब्रिटिशर्स के लिए इकोनॉमिक फ्रंट पे बहुत बड़ा था और इकोनॉमिक फ्रंट पे काफ़ी ज़्यादा ड्रामेटिक भी हुआ ये मूवमेंट कि जो होता है पीपल्स ने खादी पहनना चालू कर दी और इंडियन जो आपकी टेक्सटाइल मिल्स थी, हैंडलूम्स थी, वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर गई। मतलब उनमें एक तरह से एक ऐसे कहो कि एस कर्व आ गया, वो एकदम सटाके के साथ ऊपर गई, बहुत तेज़ी से उनमें जो होता है ग्रोथ हुई। पर non cooperation movement slow down हो गया। क्यों क्यों हो गया? जब इतना हाई लेवल पे ये मूवमेंट चला था, क्यों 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 स्लो डाउन हुआ? बहुत सारे रीजंस थे जिसकी वजह से जो होता है ये मूवमेंट ग्रेजुअली, यानी ऐसे नहीं एकदम से नहीं, हल्के हल्के बंद हुआ। कि भैया देखो खादी जो होता है काफ़ी ज़्यादा महंगी थी और ये आज की बात नहीं हो रही, आज से जो होता है पचहत्तर जो अस्सी साल पहले की बात है, ठीक है। तो उस टाइम जो होता है जो पुअर पीपल थे वो इसको अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे और लोगों ने स्कूल, बच्चों बच्चों ने स्कूल जाना छोड़ दिया था। पर इसके लिए कोई भी अल्टरनेटिव इंस्टीट्यूशन, कोई भी अल्टरनेटिव स्कूल्स नहीं आपके सेटअप किए गए, ठीक है। तो अब जब फाइनली जब कड़की आने लगी लोगों के बीच में, तो आपके जो टीचर्स थे, स्टूडेंट्स थे, उन्होंने अपनी सारा स्कूल स्कूल जाना सब चालू कर दिया। टीचर्स ने जॉब अपना करना चालू कर दिया गवर्नमेंट स्कूल में। लॉयर्स यानी वकील्स ने अपना जो होता है कोर्ट को दोबारा ज्वाइन कर लिया। तो इसकी वजह से ये non cooperation movement slow down हो गया। लेकिन जब ये सब चल रहा था तो आपकी कंट्री साइड यानी कि जो होता है बिल्कुल ही अपने पिछड़े वर्ग की बात हो रही है यहाँ पे, जो बिल्कुल ही जो गांव बिल्कुल ही आपके आ, उस टाइम के जो ब्रिटिशर्स की मेन सिटीज़ होती थी उनसे बिल्कुल अलग, कतई कोने पे, जैसे यहाँ पे कंट्री साइड वर्ड इसलिए इस्तेमाल किया गया है कि मतलब एक देश के कोने पे की बात हो रही है, ठीक है। तो वहाँ पे तो वहाँ पे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बड़ा ही बढ़िया तरीके से स्प्रेड हुआ। अवध में जो आपके पीजेंट्स थे, जो आपके वर्कर्स थे, जो आपके गुलाम थे, वो भी अपनी एक अलग तरीके से उन्होंने अपना प्रोटेस्ट चालू कर दिया। लीडरशिप थी आपकी बाबा रामचंद्र की। पीजेंट ने जो होता है आपका किस वजह से ये मूवमेंट चालू करा, उनकी दो मेन जो होता है चीज़ें थी कि भैया देखो सबसे पहले तो आप हमारा रेवेन्यू डिडक्ट करो, हमारा जो होता है जो हमसे कर वसूल कर रहे हो वो डिडक्ट करो। और दूसरा सबसे बड़ा इशू था इसमें बेगार। बेगार क्या होता है, यानी आपसे काम करा लेंगे, आपको पैसा नहीं देंगे, ठीक है। तो ये होता है आपका बेगार, यानी वर्क विदाउट पेमेंट। और जो आपके लैंडलॉर्ड्स थे, जो आपके जो होता है उस टाइम के ज़मींदार लोग थे, उनके खिलाफ ये सारा मूवमेंट आपकी कंट्री साइड में चालू हो गया। यानी यहाँ पे स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूँ तो अवध की बात हो रही है।
अब जो आपके ट्राइबल पीजेंट्स थे उन्होंने स्वराज को यानी जो आपकी इंडिपेंडेंस है उसको एक अलग तरीके से लिया। उन्होंने सोचा कि अब गांधी ने कह दिया है कि स्वराज के लिए हम लोग लड़ रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि गांधी ने जब ये कहा है कि स्वराज के लिए हम लोग लड़ रहे हैं तो इसका मतलब है, इसका मतलब है कि अब हमें कोई टैक्स नहीं पे करना है और जो हमारा जो ज़मीन है वो भी हम लोगों के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर दी जाएगी। इसमें बात आती है आपके गोदाम हिल्स ऑफ आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के गोदाम हिल्स की यहाँ पे बात आ रही है। वहाँ पे गोरिल्ला मूवमेंट चालू हो गया। किसके लीडरशिप में? अल्लूरी सीताराम राजू, वहाँ पे एक था लड़का सा था, तो उसकी लीडरशिप में ये गोरिल्ला वॉरफेयर चालू हो गया। वो अल्लूरी सीताराम राजू जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट से, और महात्मा गांधी से भी वो भी काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर था। वो हमेशा उनके बारे में बात करता था और लोगों से कहता था कि भैया देखो खादी पहनो और जो होता है पीना पीना छोड़ दो, दारू वारू मत पियो और गांधी के विचारधारा को अपनाओ। तो वहाँ पे ये बहुत ज़्यादा इंस्पायर था इससे। इसने चालू करा जो होता है गोरिल्ला वॉरफेयर। गोरिल्ला वॉरफेयर क्या होता है कि भैया छोटी छोटी टुकड़ियाँ बनाओ, ब्रिटिशर्स यानी कॉलोनियल की छोटी छोटी टुकड़ियों पे हमला करो, उनका सामान लूटो, उनमें लूटपाट करो और जो होता है वहाँ से अपना काम करो और उनको धीरे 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 करके ख़त्म करना चालू करो। ये होता है आपका गोरिल्ला वॉरफेयर। इसको शिवाजी महाराज भी बहुत इस्तेमाल करते थे। जो आपके छत्रपति शिवाजी महाराज थे, चाणक्य एक नीति की वजह से उन्होंने इसको बहुत ज़्यादा, चाणक्य की मैं कहाँ बात आ गया, चाणक्य की एक नीति में भी इसका जिक्र हुआ है। हाँ, छत्रपति शिवाजी महाराज भी इसको इस्तेमाल करते थे और चाणक्य की एक नीति में भी इसका बहुत ज़्यादा जिक्र हुआ है। अगर आपने सुना होगा कि चाणक्य की एक नीति है कि अगर गरम दाली, गरम थाली में से तुमको दाल चावल खाने हैं तो बीच में से मत खाओ, साइडों से खाओ। यानी कि अगर तुम्हें किसी इलाके पे कब्जा करना है तो पहले उसके छोटे-छोटे इलाकों पे कब्जा करो, फिर बीच में जाके कब्जा करो। तो ये वही है गोरिल्ला वॉरफेयर। तो गोरिल्ला वॉरफेयर जब जो होता है राजू ने चालू करा और आपका धीरे-धीरे राजू को जो होता है वो ब्रिटिशर्स ने समझना चालू करा कि हाँ भैया ये तो जो होता है हमारे लिए खतरा बनता जा रहा है, और राजू को 1924 में कैप्चर कर लिया गया और ठाए मार दिया गया। पर ये जो चीज़ थी ये मतलब एक तरह से राजू की जो कहानी थी, अल्लूरी सीताराम राजू की, वो एक तरीके से जो होता है मुँह जुबानी यानी कि सुनाई जाने वाली कहानी बन गई, यानी कि फॉल्क स्टोरी बन गई। तो राजू धीरे धीरे फॉल्क हीरो के रूप में सामने आ गया। अब जो आपके प्लांटेशन वर्कर्स की यहाँ पे बात हुई है, तो जो प्लांटेशन वर्कर्स थे यानी कि जो होता है जिनको कैप्चर कर रखा था प्लांटेशन वर्कर्स, अब मेनली यहाँ पे मैं ये बार बार बोल रहा हूँ प्लांटेशन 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 क्या है, क्या है प्लांटेशन? प्लांटेशन मतलब कि एक पूरा पैच ऑफ लैंड, वहाँ पे जो होता है आपकी क्रॉप एक ही तरीके की उगाई जाती है। हम्म, तो प्लांटेशन वर्कर्स जो थे आसाम में, उनके लिए स्वराज का क्या मतलब था, ये हम, हम बात करने वाले हैं।
उनके लिए स्वराज का ये मतलब था कि वो अपने जो आपका लैंड है, उनके जो खेत है उससे आ, अंदर बाहर जा आ सकें आराम से। और जो उन उस टाइम पे इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट आया था आपका, उससे वो लोग मुक्त हो जाएं। तो इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट क्या था? इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट था कि वो जो आपके प्लांटेशन वर्कर्स हैं वो उसी आपके खेत में रहेंगे, वो कहीं आर पार बाहर वार नहीं जा सकते, उसी खेत में रहेंगे, उसी खेत में काम करेंगे और अपनी मर्जी की कोई क्रॉप नहीं उगा सकते। मैंने पहले भी अभी थोड़ी देर पहले इस वीडियो में इसका डिस्कशन करा है। तो यही था आपका इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट कि आप अपनी मर्ज़ी की क्रॉप नहीं उगा सकते, आप अपनी मर्ज़ी से आ, खेत से बाहर नहीं आ जा सकते। जब इन्होंने सुना कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चालू हुआ है, इन्होंने महात्मा गांधी से इंस्पायर होके वो प्लांटेशन छोड़ दिए और अपने घर की तरफ आ गए। घर की तरफ मतलब चल दिए, पर कभी घर पहुंच नहीं पाए। इनको जो होता है पुलिस ने पकड़ लिया और बहुत ही बुरी तरीके से मारा। अब जब ये जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था ये स्लो डाउन हो गया, तो अब बात आती है कि अब क्या करा जाए। तो महात्मा गांधी ने काफ़ी मतलब एक अलग ही मूवमेंट की तरफ ये लोग बढ़ने लगे, उसकी अब हम बात करते हैं। तो अब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट तो बिल्कुल ही स्लो डाउन हो ही गया था, लेकिन साथ साथ में एक और चीज़ हुई जिसने सभी लोगों को बहुत बुरी तरीके से हिला फेंका, चौरी चौरा इंसिडेंट। चौरी चौरा एक छोटी सी डिस्ट्रिक्ट है आपकी गोरखपुर की, मतलब यूनाइटेड प्रोविजन जो उस टाइम था उसकी एक छोटी सी डिस्ट्रिक्ट थी, आज तो ये उत्तर प्रदेश की डिस्ट्रिक्ट है। तो चौरी चौरा में एक मतलब आंदोलन हो रहा था, बहुत ही पीसफुल था, कोई वहाँ पे मतलब कोई भी दंगा फसाद नहीं था। पर वहाँ की अगर पूरी कहानी मैं आपको बताऊँ तो वहाँ पे जो आपके पुलिसमैन थे उसमें जो होता है आपके इंडियंस भी थे, और वहाँ पे अप्रॉक्स 22-23 पुलिसमैन थे, उसमें से 10-15 जो आपके इंडियन पुलिसमैन थे, बाकी आपके ब्रिटिशर्स थे। तो वहाँ पे जब ये पीसफुल प्रोटेस्ट हो रहा था तो वहाँ पे जो आपका सूबेदार था, वहाँ का जो आपका थाना इंचार्ज था, उसने कहा आके कि तुम यहाँ पे प्रोटेस्ट नहीं कर सकते हो। पर इन लोगों ने कहा मैं तो आप, मैं तो हम लोग तो कुछ नहीं कर रहे हैं, हम लोग तो पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हाँ, तो उसने कहा नहीं कर सकते। पर ये जो आपकी बात थी ये थोड़ी सी आगे बढ़ी और अल्टीमेटली क्या हुआ, उस सूबेदार ने प्रोटेस्टर्स की, जो प्रोटेस्टर्स थे उनमें से 2-3 को गोली मार दी और मौके पे ही उनकी वहीं पे डेथ हो गई। तो अब जब 2-3 आपके प्रोटेस्टर्स को, 2-3 सत्याग्रही को गोली मार दी, तो ये जो आपका ये पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन था बाज़ार में, ये एकदम वायलेंट क्लैश में टर्न हो गया विद द पुलिस. और ये जो वायलेंट क्लैश था, इसमें जो आपके प्रोटेस्टर्स थे, इन लोगों ने उन्हीं 22 से 23 पुलिसमैन्स को जो होता है अंदर पुलिस स्टेशन के बंद कर दिया और आप पुलिस स्टेशन को आग लगा दी। अब जब पुलिस स्टेशन को आग लगाई तो उसमें 22 से 23 पुलिसमैन्स को सब जल के मर गए और जो वो, वो था आपका थाना इंचार्ज था, उसने दो तीन, तीन आपके जो सत्याग्रही थे उनको भी गोली मार दी थी। अब ये बात जब महात्मा गांधी तक पहुंची तो महात्मा गांधी ने फिर वही, महात्मा गांधी मजबूत थे या मजबूर थे, आपकी मेरी बात है, इन दी कमेंट सेक्शन आके बताना। तो महात्मा गांधी ने कहा अरे यार मैं कह रहा हूँ कि मैं जो होता है बिना लड़े भिड़े बिना किसी को मारे काटे मैं आज़ादी दिला दूंगा, फिर भी तुम लोगों नहीं माने। महात्मा गांधी ने पूरी बात नहीं सुनी, यार ट्रुथ है, बिल्कुल ट्रुथ है, महात्मा गांधी ने पूरी बात नहीं सुनी। उन्होंने इसको देखते हुए 9 फरवरी 1922 में आपका नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस ले लिया। अगर महात्मा गांधी ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट वापस नहीं लेते तो शायद हमें आज़ादी जल्दी मिल गई होती, इतनी सी बात है। अब जब ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट वापस हुआ तो उसके बाद में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 आया। इसके आने की वजह से आपके जो कांग्रेस थी उसमें डिफरेंट व्यूज आ गए। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 क्या कहता है, ये ब्रिटिशर्स की तरफ से जो होता है कुछ एक्ट आया था, इसमें कहना था कि हम लोग आपको कुछ जो होता है पद दे देंगे, कुछ जो होता है पोस्ट दे देंगे। तो इन एक तरीके से ये लोग डोमिनेंट स्टेटस की बात कर रहे हैं। आगे आने वाले अभी मैं 2-3 मिनट बाद बताऊंगा आपको डोमिनेंट स्टेटस के बारे में। तो इसके आने की वजह से जो आपकी कांग्रेस पार्टी है वो दो अलग-अलग विचारधाराओं में बदल गई। तो एक उनमें से जो वो लोग थे जो चाहते थे कि भैया हम लोग इलेक्शन में भाग लें और जो होता है हम लोग अपने जो आपके सांसद का पद है या जो होता है आपके जो अलग-अलग पोस्ट हैं जो हमें जो होता है आपकी ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑफर कर रही है, हम उस पर चले जाएं। और दूसरे लोग थे कि नहीं, हमें ये छोटी-छोटी चीज़ें नहीं चाहिए, हमको तो चाहिए पूरी आज़ादी, हमें स्वराज के लिए लड़ना है। जो लोग आपके, अगर मैं बात करूं, जो लोग आपके इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहते थे उनमें से थे आपके सी आर दास, मोतीलाल नेहरू और, और आपके जो, अ, मतलब पूरी इंडिपेंडेंस यानी कि स्वराज के लिए फाइट करना चाहते थे उनमें से थे आपके जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस। ये लोग आपके पूरी इंडिपेंडेंस के लिए फाइट करना चाहते थे। अब इसी टाइम जब ये सारी जो कांग्रेस पार्टी में ये सारी चीज़ें चल रही थी, तब जो होता है आपका साइमन कमीशन फॉर्म हुआ।
साइमन कमीशन। तो जो साइमन कमीशन था वो क्यों फॉर्म हुआ था, सबसे पहली बात तो ये समझो, एनसीईआरटी में नहीं है। <coughs> साइमन कमीशन इसलिए फॉर्म हुआ था कि जो आपके इंडिया में जो ये अपसर्ज हो रही है, ये जो जो होता है आपकी इंडिपेंडेंस आज़ादी के लिए अपसर्ज हो रही है, जो मूवमेंट्स हो रहे हैं, इनको देखते हुए नई नई पॉलिसीज़ आपको सजेस्ट करना कॉलोनियल गवर्नमेंट के लिए, यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए, जिससे ये जो जितने भी प्रोसेसेस, जितने भी प्रोटेस्ट हो रहे हैं ये बंद हो जाए। इसको फॉर्म किया गया under the Lord John Simon. Lord उस टाइम थे ये लोग <laughs> लॉर्ड इनको कहा जाता था, जॉन साइमन। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? इसका मेन ऑब्जेक्टिव था कि आपके कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम को रिव्यू करे और जो आपके मूवमेंट हो रहे हैं उनके लिए चेंजेस को सजेस्ट करे। जब साइमन कमीशन इंडिया में आया 1928 में, इसको ग्रीट किया गया, बहुत बढ़िया तरीके से इसका स्वागत किया गया with the slogans Simon go back, Simon go back slogans. इसमें सारी पार्टिसिपेट, जितनी भी आपकी जो होता है पॉलिटिकल पार्टीज थी उस टाइम की, सबने जो होता है पार्टिसिपेट करा, सबने। तो ये जो डेमोन्स्ट्रेशन था ये बहुत बड़ा हुआ और अल्टीमेटली साइमन को वापस जाना पड़ा। अब वही बात आ गई फिर से कि जो पूर्ण स्वराज की बात होने लगी। अब बात आती है डोमिनेंट स्टेटस की। अक्टूबर 1929 लॉर्ड इरविन ने एक सर्टेन ऑफर दिया इंडिया के लिए। उन्होंने कहा कि आप डोमिनेंट स्टेटस ले लो। अब डोमिनेंट स्टेटस का क्या मतलब होता है? डोमिनेंट स्टेटस का मतलब होता है कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो इंडिया छोड़ के चले जाएंगे और इंडिया इंडिया के लोगों की होगी, इंडिया की सरकार इंडिया के लोगों की होगी, इंडिया में इंडिया की सरकार चलेगी, यहाँ पे इंडिया में इंडिया की सरकार चलेगी। अब आप सोचोगे अरे भैया ये तो बढ़िया बात थी, 1929 में ये ले लेना चाहिए था, हमको तो आज़ादी मिल जाती। पर नहीं, बहुत ही मतलब बहुत ही माइंड गेम था ब्रिटिशर्स का ये। होता क्या कि इंडिया पे इंडिया के लोगों का तो राज चलता, पर जितनी भी इंडिया में पॉलिसीज बनती वो आपकी ब्रिटिश पार्लियामेंट बनाता। इंडिया अपनी आर्मी पे, अपने व्यापार पे कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता था। इंडिया बिना ब्रिटिश पार्लियामेंट के कोई भी ट्रेड नहीं कर सकता था। ये थी आपकी डोमिनेंट स्टेटस। हमारे महात्मा गांधी ने तो इसको स्वीकार भी कर लिया था। वो दूसरी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए चले भी गए थे। कहां? जहां पे दूसरी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई वहां पे महात्मा गांधी चले भी गए थे। क्या भैया हमारी जो होता है कुछ मांगे हैं जिनको अगर आप स्वीकार कर लो तो हम डोमिनेंट स्टेटस ले लेंगे। पर जब दिसंबर 1929 में जवाहरलाल नेहरू ने यह बात कांग्रेस के सामने रखी तो कांग्रेस के बहुत सारे नेताओं ने पूर्ण स्वराज की बात उनके सामने रख दी और कहा हमें ये नहीं चाहिए है और हम जो होता है पूर्ण स्वराज के लिए ही काम करेंगे।
दिसंबर 1929 में लाहौर में जो सेशन हुआ था उसमें ये बात रखी गई थी। तो लाहौर में ये डिसाइड हुआ कि जब भी इंडिया आज़ाद होगा तो 26 जनवरी को हमारा गणतंत्र दिवस मनाया जाएगा और अब हम लोग ये छोटी मोटी चीज़ें नहीं, हम डोमिनेंट स्टेटस स्टेटस के लिए नहीं काम करेंगे, हम लोग पूर्ण स्वराज के लिए काम करेंगे। अब यहीं से चालू होता है आपका the salt march and the civil disobedience movement. Disobedience नहीं है, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, ये यहां से चालू होता है आपका। चलिए उसकी बात करते हैं। तो अब जो होता है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट तो ओवर हो चुका था, तो हमारे महात्मा गांधी को ये समझ में आ गया था कि कुछ ऐसा चाहिए है जो पूरे देश को एक साथ ले आए। तो उसमें से एक क्या था कि ब्रिटिशर्स ने नमक पे कर बढ़ा रखा था। कर क्या होता है? कर, व्हाट इज कर? टैक्स, टैक्स, टैक्स को हम कर कहते हैं। तो ब्रिटिशर्स ने नमक पे कर बढ़ा रखा था, बहुत ज्यादा बढ़ा रखा था, 2000% बढ़ा रखा था, 200%, हाँ 2000% कर बढ़ा रखा था उस पर। तो महात्मा गांधी को तो ये समझ में आ गया कि नमक एक ऐसी ताकतवर चीज है जो पूरे देश को एक साथ ला सकती है। उन्होंने इरविन को एक खत लिखकर अपनी डिमांड उसके सामने रख दी। क्या डिमांड रखी? कुछ डिमांड्स थी, वो खत के बारे में आपका डिस्कशन नहीं हुई है तो मैं उसकी डिस्कशन नहीं करूंगा कि अगर हमारी ये डिमांड 11 मार्च तक नहीं पूरी करी गई तो हम सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट शुरू कर देंगे। खत जो आपका लॉर्ड इरविन को भेजा गया था वो 31 जनवरी 1930 को लिखा गया था, पर इरविन ने यह बात नहीं मानी और गांधी ने सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट चालू करने की सोच ली। जिसको ये सिविल डिसओबीडियंस का मतलब नहीं समझ में आ रहा है, इसका सिंपल सा मीनिंग है आपका जन विद्रोह, ये है आपका सिविल डिसओबीडियंस। तो अब इसको चालू कहाँ करना है, तो महात्मा गांधी ने एक बहुत ही बढ़िया प्लान बनाया। महात्मा गांधी ने अपने चाहने वालों के साथ में, इनके 78 फॉलोअर्स के साथ में साबरमती आश्रम से 12 मार्च 1930 को डांडी की तरफ चल दिए, जो कि एक आपका तटीय क्षेत्र है आपका गुजरात का। तो ये 78 फॉलोअर्स के साथ में अपने चले और 6 अप्रैल 1915 को गांधी डांडी पहुंच गए, वो भी 78 फॉलोअर्स के साथ नहीं, मोर देन 70,000 फॉलोअर्स के साथ में लोग जुड़ते गए और वहां पे पहुंचे। इन्होंने नमक कानून तोड़ दिया। नमक कानून तोड़ने से क्या मतलब है? नमक कानून तोड़ने से यह मतलब है कि अब हम अपना नमक बनाएंगे, हम अपना नमक बनाएंगे, अपना ही नमक खाएंगे, हम तुम्हें अब इसके बाद उसका नमक का टैक्स नहीं देंगे। अब इन्होंने जब नमक कानून तोड़ा तो वहां से इन्होंने चालू कर दिया सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, यानी कि जन विद्रोह।
जैसे ही ये मूवमेंट चालू हुआ, ये मूवमेंट फैलना चालू हुआ, लोगों ने जो आपके, फिर से वही बात, लोगों ने जो आपके फॉरेन क्लॉथ्स थे उनको बाइकआउट कर दिया। जो आपकी लिक्विड शॉप्स थी, यानी कि जो आपकी दारू की दुकानें थी, उनको बाइकआउट करा। जो आपके किसान थे, जो आपके काम करने वाले थे, उन्होंने जो होता है कर भरने से मना कर दिया, चौकीदारी भरने से मना कर दी। विलेज के जो ऑफिशियल्स थे, जो इंडियंस थे, जो आपके जो होता है आपके आ, मतलब पोस्ट्स पे थे, यानी कुछ पदों पे थे, उन्होंने अपना त्याग पत्र ब्रिटिश गवर्नमेंट को सौंप दिया। काफ़ी ज़्यादा एरियाज़ में लोगों ने जो आप फॉरेस्ट लॉस थे उस टाइम, यानी कि आप जंगल में नहीं जा सकते, जंगल की लकड़ी नहीं काट सकते, जंगल की चीज़ आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, इनको वायलेट करना चालू करा। अब जो होता है, जब ये मूवमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो इस मूवमेंट की वजह से लोगों, जो आपकी कॉलोनियल गवर्नमेंट थी उसने क्या करा, उसने कांग्रेस के लीडर्स को अरेस्ट करना चालू करा एक एक करके। जो आपकी कांग्रेस के लीडर्स थे इनको अरेस्ट करने से जो होता है काफ़ी ज़्यादा एरियाज में ये वायलेंट क्लैशेस होने लगे गवर्नमेंट के साथ में। आ, आपकी 1930, अप्रैल 1930, अब्दुल गफ़ार खान एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिसाइपल थे, एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आदमी थे, बहुत ही ज़्यादा मानने वाले थे महात्मा गांधी के, इनको अरेस्ट कर लिया गया। अब इनको जब अरेस्ट करा गया तो आपकी पेशावर की स्ट्रीट में काफ़ी ज़्यादा जो होता है भीड़ में गुस्सा बढ़ गया और बहुत सारी चीज़ें होने लगी। मंथ लेटर महात्मा गांधी को भी अरेस्ट कर लिया गया। इंडस्ट्रियल वर्कर्स आ, के जो आपके ये उनके साथ थे, इनको अरेस्ट कर लिया गया। अब आपके जब इनको अरेस्ट करा गया तो पुलिस बिल्डिंग्स हो गई, म्युनिसिपल बिल्डिंग्स हो गई, इन सब पे अटैक होना चालू हो गए। जो आपकी गवर्नमेंट थी वो इस टाइम डर चुकी थी काफ़ी ज़्यादा। गवर्नमेंट डरी हुई, उसने बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से इस पर रिस्पॉन्ड करा। इन्होंने जो होता है सत्याग्रही को अटैक करना चालू करा, वुमेन एंड चिल्ड्रन को मारना चालू करा। एक लाख पीपल को जो होता है, करीबन एक लाख की बात कर रहा हूँ मैं, एक लाख को इन्होंने अरेस्ट कर लिया। ये सारी सिचुएशन देखते हुए महात्मा गांधी ने डिसाइड करा कि आपका सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट अब हम लोग वापस ले रहे हैं, और इन्होंने गांधी इरविन पैक्ट साइन कर दिया, एंटर इनटू द पैक्ट, यानी गांधी इरविन पैक्ट इन्होंने साइन कर दिया मार्च फिफ्टी, मार्च फिफ्टी नहीं, मार्च फाइव नाइनटीन थर्टी वन। इन्होंने गांधी इरविन पैक्ट साइन करा और डिसाइड करा कि हम लोग सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करेंगे। महात्मा गांधी गए लंदन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, बट जो वहाँ पे डिस्कशन हुआ उसका कोई मतलब नहीं निकला, रिटर्न वापस आ गए।
और इन्होंने वहाँ पे जो होता है, ये जब वापस आए सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से, तो इन्होंने क्या देखा, इन्होंने देखा गवर्नमेंट ने एक नए ही जो होता है आपका मेथड निकाल लिया है। इन्होंने कांग्रेस को इलीगल जो होता है डिक्लेयर कर दिया है। अब्दुल गफ्फार खान, जवाहरलाल नेहरू दोनों जेल में हैं। तो महात्मा गांधी ने दोबारा से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को लॉन्च करा। पर वही बात है, महात्मा गांधी मजबूर थे या मजबूत थे, आपकी और मेरी बात है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस बार मूवमेंट नहीं चला। एक ही साल के अंदर बाय द ईयर 1934 ये मूवमेंट ने अपना मोमेंटम लूज कर दिया। यहाँ पे आपका चैप्टर की मेन जो गाथा है वो होती है ख़त्म। अब बात आती है सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग की। जैसा कि आपने chapter number 1 the rise of nationalism in Europe में पढ़ा था कि भैया अगर किसी भी देश के लोगों को साथ में लाना है तो कोई ऐसा एक स्रोत होना चाहिए जो उनको एक धागे में बांध सके। तो वो एक स्रोत था कि भैया हमारी जो देश है उसको एक आपकी एलिगोरी के फॉर्म में रिप्रेजेंट करा। भारत माता नेशन जो आपका एक इमेज में इसको डिपिक्ट करा गया, भारत माता, भारत माता, भारत माता कह गया मैं, सॉरी, भारत माता। सबसे पहले इसको क्रिएट किया गया था बाय बांकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, बहुत ही बढ़िया नाम है, इन नाइन, इन 1870। इन्हों ये बांकिम चंद, बांकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ये वही हैं जिन्होंने वंदे मातरम लिखा है। तो ये आपकी एक इमेज है जिसको इन्होंने जो होता है क्रिएट किया और इससे एक कलेक्टिव बिलोंगिंग आई लोगों के बीच में कि हाँ भैया हम सब एक ही देश के नागरिक हैं। ये है आपकी कलेक्टिव बिलोंगिंग। स्वदेशी मूवमेंट के दौरान बहुत सारे हुए फोल्क सॉन्ग्स आए हमारे भारत माता के, भारत माता के ऊपर बहुत सारे सॉन्ग्स बने, वंदे मातरम आ गया और बहुत सारी चीज़ें हुई। स्वदेशी मूवमेंट के दौरान एक हाँ ट्राई कलर फ्लैग भी तो डिज़ाइन किया गया था जिसमें 8 लोटसेस थे जो कि 8 प्रोविजंस ऑफ ब्रिटिश इंडिया को डिपिक्ट करते थे और एक क्रिसेंट मून था जो कि हिंदू और मुस्लिम्स की यूनिटी को डिपिक्ट करता था। तो ये मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज, ये जो टर्म है इसको सुनते ही सबसे पहले दिमाग में एक चीज़ क्लिक करती है कि ये मैन्युफैक्चरिंग क्या है। चलिए इसको समझते हैं। मैन्युफैक्चरिंग, आपकी मम्मी घर में आटे से रोटी बनाती है, वो मैन्युफैक्चरिंग है, पर हम उसके लिए मैन्युफैक्चरिंग टर्म इस्तेमाल नहीं करते हैं। मैन्युफैक्चरिंग टर्म हम उस आटे से रोटी बनाने के लिए तब इस्तेमाल करेंगे जब आपकी मम्मी लाखों लोगों के लिए रोटी बनाए। तो बड़ी आसान सी इसकी डेफिनेशन है मैन्युफैक्चरिंग की कि अगर किसी भी चीज़ का प्रोडक्शन हो रहा है किसी भी रॉ मटेरियल से, फॉर एग्जांपल आटे से रोटी बन रही है, बहुत ही लार्ज लेवल पे, बहुत ही बड़े लेवल पे, तो वो मैन्युफैक्चरिंग है। अब जाहिर सी बात है, अगर आप किसी चीज़ का प्रोडक्शन कर रहे हो बहुत बड़े लेवल पे, तो वो कोई भी चीज़ हो सकती है। आपके घर में लगे हुए एसी हो सकते हैं, आपके घर में लगा हुआ पंखा हो सकता है, आपके इन पानी गर्म करने वाला ग्रीज़र हो सकता है, आपके घर में लगा हुआ मिरर हो सकता है, आपके जो आप मोबाइल देख रहे हो ये है, आपकी टैबलेट है, आपका लैपटॉप है, आपका पीसी है, आपके घर में लगने वाले पाइप्स हैं, स्टील पाइप्स, सारी चीज़ों की मैन्युफैक्चरिंग होती है। तो जब इन इतनी बड़ी लेवल पे मैन्युफैक्चरिंग हम लोग करते हैं, इतनी बड़ी लेवल पे किसी भी चीज़ को प्रोड्यूस करते हैं, तो हम अकेले तो कर नहीं लेंगे, हम सुपरमैन तो है नहीं। है रामलाल, तुम सुपरमैन हो? नहीं सर, हम सुपरमैन नहीं, हम बकलोल हैं। हाँ, तो इन सारी चीज़ों का जब प्रोडक्शन होता है तो उनमें वर्कर्स भी तो लगते हैं ना, वर्कर्स भी तो लगते हैं। यानी आप अगर मैं कह रहा हूं कि अगर आपकी मम्मी लाखों लोगों के लिए रोटी बनाने लगे, आपके घर में से रोटी का बिजनेस चल जाए, तो जाहिर सी बात है कि आप लोगों को जॉब प्रोवाइड करोगे। आपकी मम्मी अकेले तो बना नहीं लेंगी, आप भी अकेले नहीं बना लोगे, हैं? अभी जैसे मैंने कहा आप सुपरमैन तो हो नहीं। तो जब आप किसी भी चीज़ की मैन्युफैक्चरिंग करते हो उसमें वर्कर्स लगते हैं। फॉर एग्जाम्पल स्टील फैक्ट्री हो गई, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री हो गई, दारू पौवा है, पौवे बनाने में भी तो जो होता है वर्कर्स का काम लगता है, ब्रेवरीज हो गई, टेक्सटाइल हो गए, बेकरीज हो गई, पार्ले जी एग्जाम्पल। तो जब इनमें आप वर्कर्स को बुलाते हो, यानी आप जॉब प्रोवाइड करते हो, तो ये सारी चीज़ें सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में आती हैं, प्राइमरी नहीं है ये, ये सेकेंडरी सेक्टर है। तो जो ये मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज चैप्टर है, इसमें आप मेनली पढ़ोगे मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज के बारे में, जो कि आपकी सेकेंडरी सेक्टर में आती हैं। चलो चालू करें। हाँ सर, मुहूर्त का इंतजार थोड़ी ना करेंगे, चालू करते हैं। मैन्युफैक्चरिंग की इंपॉर्टेंस क्या है? देखो, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज, जो मैन्युफैक्चरिंग है ये किसी भी कंट्री के लिए उसकी डेवलपमेंट की रीढ़ की हड्डी है। नहीं समझ में आई? मतलब backbone of development of a country manufacturing sector को कंसीडर किया जाता है। क्यों कंसीडर किया जाता है? कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से इसको कंसीडर किया जाता है। जैसे सबसे पहली बात, अगर आप कोई भी जो होता है इंडस्ट्री स्टैब्लिश करते हो किसी भी एक कंट्री में, तो उतने एरिया के लोगों को सबसे पहली बात तो जॉब मिल जाएगी। सेकेंडरी सेक्टर एक्टिविटीज है ना। तो जब आप किसी भी एक एरिया में इंडस्ट्री बनाओगे, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं सेकेंडरी की ना बात करूं, मैं टर्शरी सेक्टर की बात कर लूं, टेलीकॉम सर्विसेज, उसकी भी तो इंडस्ट्री है। तो अगर आप जो होता है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री या कोई भी इंडस्ट्री किसी भी एक एरिया में स्टैब्लिश करते हो, then you are going to provide a job for hundred और फॉर थाउजेंड्स ऑफ पीपल। तो उससे किसी भी कंट्री का डेवलपमेंट में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलती है और आप उस कंट्री को कहीं ना कहीं मॉडर्नाइज भी कर रहे हो। अब जब आप उस कंट्री में लोगों को जॉब प्रोवाइड कर रहे हो, लोगों को सोर्स ऑफ इनकम दे रहे हो, तो जाहिर सी बात है उस कंट्री की इकोनॉमी भी बढ़ेगी, उसकी इकोनॉमी में बूस्ट भी मिलेगा। जब आप जॉब दे रहे हो किसी भी एक इलाके में, एक कंट्री में, एक इलाके में आप जॉब दे रहे हो by establishing the industry, then you are also helping in removing the unemployment and poverty of that area. आप वहां पे अनएम्प्लॉयड लोगों की संख्या को कम करोगे, आप वहां पे पॉवर्टी की संख्या को कम करोगे। You are going to pay them, you are providing them a source of income, you are providing them a job, then unemployment की जो समस्या है वो सारी चीजें आपकी हल हो जाएंगी। अब जब ये सारी चीजें होंगी then you are absolutely you are going to export that product to the another countries. It is right ना कि भैया अगर तुम किसी भी चीज का प्रोडक्शन कर रहे हो then you are going to export that to another countries. Then when you are exporting that product, it is also expanding the trade and commerce between two countries and also bring the foreign exchange. भैया इधर उधर की चीजें भी एक्सचेंज होना है। तो ये सारी कुछ फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बैकबोन समझा जाता है डेवलपमेंट का। चलो बैकबोन तो समझा जाता है, पर इसका कंट्रीब्यूशन क्या है सर? इसका कंट्रीब्यूशन पढ़ते हैं। Contribution of industry to the national economy आपका टॉपिक है। चलो इसके ऊपर डिस्कशन करते हैं, इसके ऊपर वार्तालाप करते हैं आपसे। अगर मैं बात करूं last over the last ten decades, ten decades की क्यों बात कर रहा हूं मैं, एक डिकेड की बात करता हूं। Over the last one decade, one decade की बात करते हैं। डिकेड जिसकी नहीं समझ में आ रहा है, अबे बकलोल, डिकेड का मतलब होता है दस साल। दस साल में हमारी इंडिया की इकोनॉमी में इस इंडस्ट्री का कंट्रीब्यूशन जो रहा है वो सेवन परसेंट पर एनम का रहा है ग्रोथ रेट में स्पेसिफिकली अगर बात करूं। लेकिन हमारे जो कोविड भैया हैं, व्हेन दी कोरोना और the Covid virus spread all over the world, then हमारी जो इंडिया की ग्रोथ है वो 0.92% ऐसी अप्रॉक्स 4% के आसपास रही है। ओवरऑल जीडीपी की बात करें या हम लोग मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज की बात करें, तो अगर मैं कहूं कि हाँ ग्रोथ तो हमारी मतलब ना ज्यादा बढ़िया थी लास्ट टेन डिकेड्स में, seven percent per annum average growth रही है हमारी इस इंडस्ट्री की, लेकिन सार्स की कोविड की वजह से काफ़ी ज़्यादा इस पर असर पड़ा है। चलो ये तो बात हो गई इसकी कंट्रीब्यूशन की। अब अगर भैया अगर तुमको एक इंडस्ट्री स्टैब्लिश करनी है किसी भी पर्टिकुलर एरिया में, देन तुम्हें कोई ना कोई फैक्टर्स की, तुम्हें कुछ फैक्टर्स ऐसे होंगे जिसकी तुम्हें ध्यान रखना पड़ेगा। अब ऐसा थोड़ी ना है रामलाल कि तुम कहीं भी मुंह उठा के वहां पे जाके तुम इंडस्ट्री स्टैब्लिश कर दो, फिर कहोगे सर जी करोड़ों का नुकसान होगा। ठीक है, तो कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिनका तुम्हें ध्यान रखना पड़ेगा। देन चलो भाई उसकी डिस्कशन कर लेते हैं। Let's go. Industrial location. हाँ भाई तुम चले भाई अब बिजनेसमैन बनने। अरे सर क्या बात कर दी, रामलाल को बिजनेसमैन। हाँ रामलाल ज़्यादा उछलो मती, तुम बिजनेसमैन हो, अब तुम्हें एक इंडस्ट्री स्टैब्लिश करनी है, किस किस लोकेशन पे स्टैब्लिश करोगे, किस किस बातों का तुम्हें ध्यान रखना पड़ेगा, किस किस बातों का तुम्हें ध्यान रखना पड़ेगा कि हाँ भैया हम ये एक इंडस्ट्री स्टैब्लिश करें और हमें नुकसान ना हो, हमें हर चीज़ में फायदा हो।
तो इंडस्ट्रियल लोकेशंस काफ़ी ज़्यादा चीज़ों से इन्फ्लुएंस होती हैं। अब मैं कहूँ किस किस चीज़ों से, उसकी बात करता हूँ। सबसे पहली बात, रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी। अबे तुम ऐसी जगह थोड़ी ना इंडस्ट्री स्टैब्लिश करोगे, माला के जंगल में, अमेज़न के जंगल में तुम इंडस्ट्री थोड़ी ना लगाओगे जहां पे तुमको कोई चीज़ मिले ही ना। फॉर एग्जांपल आटे की इंडस्ट्री लगा रहे हो लेकिन आटा ही नहीं है तो इंडस्ट्री काय की? रॉ मटेरियल होना चाहिए। अगर you are going to establish a industry of the coal, coal products like that of, आप जो होता है कोई भी एक फ्यूल निकाल रहे हो कोल का, कोल के प्रोडक्ट्स बना रहे हो, ब्यूटी प्रोडक्ट्स बना रहे हो, कॉस्मेटिक्स बना रहे हो, अगर कोयला ही नहीं है तो बनाओगे कैसे? काला कोयला हो जाएगा फिर। देन रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब तुम अकेले तो सुपरमैन हो नहीं, तुम बकलोल हो, रामलाल हो, तो तुम्हें लेबर की भी ज़रूरत होगी। हाँ सर लेबर की ज़रूरत होगी, क्या बात कर दी। सो लेबर की अवेलेबिलिटी होनी चाहिए। अब इंडस्ट्री जब आप एस्टैब्लिश करोगे, when you are going to establish an industry, then you are also requiring some of the advanced machinery और some of the advanced mechanical tools. For example, अगर मैं एक सिंपल सी आटे की चक्की स्टैब्लिश करूं, अगर मैं एक आटे की चक्की लगाऊं तो मुझे वो चक्की तो लानी पड़ेगी ना, मुझे जनरेटर चाहिए, तो एक कैपिटल भी तो होनी चाहिए आसपास में। हाँ सर कैपिटल भी होनी चाहिए। या अरे जिसकी समझ में नहीं आ रहा है कैपिटल मतलब आसपास एक शहर होना चाहिए जहां से तुम्हारे सारे इंस्ट्रूमेंट्स आ सकें। अब अगर ये सारी चीज़ें मेरे पास में हैं तब मैं क्या इंडस्ट्री उठा के तालिबान या अफगानिस्तान में जाके लगा दूंगा तालिबानियों के बीच में? वहां पे तो कोई पॉलिसी नहीं है, अगले दिन आके कोई मुझको ठोक देगा, ठे खत्म, bye bye tata see you, गया। तो गवर्नमेंट पॉलिसीज का भी होना जरूरी है। और अब तुमने इंडस्ट्री बना ली, एट सर जी तो पैसा ही पैसा आएगा। अब पैसा ही पैसा आएगा तब आएगा ना रामलाल जब तुम उसको बेच पाओगे। देन मार्केट की अवेलेबिलिटी ज़रूरी है। अच्छा और क्या बचा? हाँ इंडस्ट्री तुमने बना ली, उसकी मशीनरी को चलाओगे कैसे? सोलर पैनल तो तुम इतने खरीद नहीं सकते शुरू शुरू में। Then you are also requiring power. So शुरू शुरू की क्या, बहुत बाद में भी सोलर पैनल से तो सारा काम हो नहीं सकता, बहुत एडवांस मशीनरी है जिनको पावर की ज़रूरत होगी। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपके इस टाइम स्क्रीन पे हैं, ये सारी चीज़ें इन्फ्लुएंस करती हैं किसी भी इंडस्ट्रियल लोकेशन को। Raw material, labour, capital, government policies, market, power. अगर ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं then you are going to rock in industrial market. अगर ये सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं है तो भैया राधे राधे करो, घर पे बैठो जाके। अब बात करते हैं कि अगर ये सारी चीज़ें आपके आसपास क्यों अवेलेबल होनी चाहिए, क्या इनका फर्क क्या पड़ता है। अगर ये सारी चीज़ें आपके आसपास अवेलेबल होंगी तो आप क्या कर सकोगे, आप जो होता है चीज़ों को लो कॉस्ट पे मंगा सकोगे। फॉर एग्जाम्पल एक जो होता है चार्ट दिखाता हूं मैं, इंडस्ट्री मार्केट लिंकेज चार्ट इसको कहते हैं।
आपने कोई भी रॉ मटेरियल इंपुट कराया, ठीक है, आपको पता है वहां पे रॉ मटेरियल है, आपने उसको ट्रांसपोर्ट कराया, अपनी फैक्ट्री में लाया, अपनी फैक्ट्री में उसको कूटा पीटा माछा मांझा और उसको जो होता है एक प्रोडक्ट में कन्वर्ट कराया। अब उस प्रोडक्ट को आपने ट्रांसपोर्ट कराया, उसको मार्केट भेजा, वहां से पैसा पैसा आया और पैसे से फिर आपने रॉ मटेरियल मंगाया। अब ओवरऑल ये एक चार्ट है। अब अगर मैं कहूं कि आपने जब ये मटेरियल को इनपुट कराया था तो अगर आपको लो कॉस्ट में ये मटेरियल पड़ जाता, यानी जो होता है अगर मैं कहूं कि ये मटेरियल चलो लो कॉस्ट में नहीं पड़ा, तो तुम अगर इसको 500 किलोमीटर दूर तुम्हारी इंडस्ट्री है, तुम्हारा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट 500 किलोमीटर है, तो ट्रक वाला तुमसे करीबन पचास हजार रुपये लेगा, तो ट्रांसपोर्ट कॉस्ट तुम्हारी कम होगी। अगर तुम्हारी इंडस्ट्री ऐसी जगह पे इस्टेब्लिश है जहां पे रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी है, यानी मान लो तुम्हारी इंडस्ट्री से पाँच किलोमीटर ही दूर है, तो तुम्हारा वो बहुत ज़्यादा किराया बचा, यहाँ पे लो कॉस्ट आई, फैक्ट्री में लाया तुमने, उसको तुमने प्रोडक्ट में कन्वर्ट किया, प्रोडक्ट को फिर तुम्हें ट्रांसपोर्ट करना है मार्केट में, उसकी लो कॉस्ट हो गई, मार्केट तुम्हारे पास में अवेलेबल है पास में। अब जब मार्केट में तुमने उसको बेचा, अच्छे दामों में बिक गया, फिर तुम्हें रॉ रॉ मटेरियल मिल गया लो कॉस्ट में। तो अगर ये सारी चीजें आपके पास में, आपकी इंडस्ट्री एक अच्छी इंडस्ट्रियल लोकेशन पे स्टैब्लिश है, तो आपको उसमें काफी ज्यादा प्रॉफिट होने के चांसेस होते हैं। लो कॉस्ट में आपकी चीजें मिल रही होंगी आपको और आप उनको हाई कॉस्ट पे बेच रहे होगे। अब ये तो सारी चीजें हो गई भैया कि इंडस्ट्री कहाँ पे हमको स्टैब्लिश करनी चाहिए, कहाँ पे नहीं स्टैब्लिश करनी चाहिए। चलो अब इंडस्ट्री की भी तो बात कर लें। इंडस्ट्री का क्लासिफिकेशन क्या है? सबसे पहला classification agro based industry. Agro based क्या समझ में आ रहा है? एग्रो बेस्ड है सर, एग्रो बेस्ड, अबे रामलाल एग्रो यानी agriculture, agriculture based industries. Example के तौर पे cotton industry, jute industry, silk industry, woollen textile industry, sugar industry हो गई, खाने के तेल की इंडस्ट्री हो गई, all are based on the agriculture raw materials. Cotton industry based on the cotton, jute industry based on jute, silk industry, सारी चीजें तो भैया एग्रीकल्चर से आ रही है ना, तो ये सारी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज हैं। चलो इनके बारे में पढ़ते हैं एक एक करके, लेट्स गो। सबसे पहले आती है इनमें टेक्सटाइल इंडस्ट्री। टेक्सटाइल यानी आप जो रोटी कपड़ा मकान कपड़ा, कपड़े की इंडस्ट्री। दो तीन फैक्ट है इनके बारे में, इससे ज्यादा बाहर कुछ नहीं जाएगा। आइंस्टीन बच्चे कमेंट में मत लिखना कि आपने पूरा ही बात नहीं बताई। एनसीईआरटी को निचोड़ मारा है बहुत, पाँच छह दिन की मेहनत लगा के, ध्यान से पूरी पाँच छह दिन की मेहनत लगाई है, सारे पाँच छह साल के पेपर देख डाले मैंने, इससे बाहर तुम्हारा पेपर नहीं जाएगा। टेक्सटाइल इंडस्ट्री, दो फैक्ट बताऊंगा। सबसे पहला फैक्ट, ये अकेली इंडस्ट्री है इंडिया में जो कि सेल्फ रिलायंट है, यानी ये जो होता है मैक्सिमम जो इसमें इंडस्ट्रीज आती हैं वो कहीं भी एक्सटर्नली फंड नहीं की जाती, अपने आप को कंप्लीट करती है वैल्यू चेन में, अपनी पूरी जो वैल्यू है उसकी जो चेन बनती है वो पूरी इसकी कंप्लीट करती है।
दूसरा पॉइंट, ये इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन और फॉरेन एक्सचेंज में भी कंट्रीब्यूट बढ़िया तरीके से करती है। आपका जो इसका प्रोडक्शन रहता है वो भी अच्छे लेवल पर रहता है, ये अच्छा खासा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है, अच्छे खासा फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग्स भी जनरेट करती है। अब कुछ हमारे रामलाल होंगे जिनकी ये नहीं समझ में आएगा, भैया ये फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग क्या है, हमको ये नहीं समझ में आया। रामलाल, अगर तुमने यहाँ से जो होता है इंडिया से कोई प्रोडक्ट अमेरिका में भेजा तो जाहिर सी बात है यहाँ से तुमने उसको कम कॉस्ट पे बनाया और अमेरिका में वो ज़्यादा कॉस्ट पे बिका, तो ये इससे जो तुम्हें अर्निंग हुई वो कहलाती है फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग। इसका कुछ परसेंट सरकार को भी जाएगा जीडीपी की फॉर्म में, टैक्स की फॉर्म में। तो ये थी आपकी टेक्सटाइल इंडस्ट्री। नेक्स्ट की बात करें, हाँ सर बात करते हैं cotton textile industry. Cotton textile आपकी रुई की इंडस्ट्री। ये इंडस्ट्री सबसे पहला तो इसका पॉइंट है कि ये एग्रीकल्चर के साथ में बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई है। क्यों? क्योंकि भैया एग्रीकल्चर में ही कॉटन उगती है, वही फार्मर्स उनको उगाते हैं कॉटन को, तो बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई है ये इंडस्ट्री। ज़्यादा से ज़्यादा फार्मर्स को ये लिविंग प्रोवाइड करती है, उनके जीने के लिए उनको पैसा प्रोवाइड करती है। और हाँ, दूसरा पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कॉटन टेक्सटाइल में कि ये जो इंडस्ट्री है कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री, ये अपने साथ साथ में केमिकल इंडस्ट्री, डाइस की इंडस्ट्री और इंजीनियरिंग इंडस्ट्री को, यानी आपकी मैकेनिकल इंडस्ट्री को सपोर्ट करती है। कैसे भैया कैसे? अबे तुम कपड़ा पहनते हो, क्या सफ़ेद रंग का होता है सिर्फ? नहीं सर, हमें तो शौक है हमारे रंगीन रंगीन, हम गुलाबी पहनते हैं, हम जो होता है नीला पहनते हैं, हमारा पहनते हैं। हाँ रा-, रामलाल पता है, हाँ सखाराम पता है तुम क्या क्या पहनते हो। तो ये जो कलर होता है ये डाइज ही तो होती हैं, तो इन ये केमिकल इंडस्ट्रीज बनाती हैं इनको। अब कॉटन को बुनने के लिए तुम्हारी जो एकदम गुची की शर्ट, आहा सर जी अमीर, गुची की शर्ट जो तुम पहनते हो उसको बनाने के लिए कोई ना कोई इंजीनियरिंग की तो ज़रूरत होगी, कोई ना कोई मशीनरी की तो ज़रूरत होगी, तो ये उसको भी सपोर्ट करती है। ये इंडस्ट्री सा-, अपने साथ साथ दो इंडस्ट्रीज को सपोर्ट करती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट, जूट टेक्सटाइल इंडस्ट्री। आहा सर जी मजा आ गया। Jute textile, golden fibre of India, सबसे पहला पॉइंट अपने दिमाग में बिठा लो, golden fibre of India, jute, सबसे पहला पॉइंट अपने दिमाग में बिठाओ। इंडिया जूट के मामले में, इंडिया जूट के मामले में लार्जेस्ट प्रोडक्टर है। लार्जेस्ट प्रोडक्टर कह लो, प्रोड्यूसर कह लो, कुछ भी कह लो, इंडिया जूट का रॉ मटेरियल या जूट का फाइनेस्ट प्रोडक्ट का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। ध्यान से, ध्यान से, दोनों raw material as well as jute goods, यानी एज वेल एज जूट के फाइनेस्ट प्रोडक्ट्स का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है।
इनकी जो जूट टेक्सटाइल की ज़्यादा से ज़्यादा मिल्स जो हैं, जो ज़्यादा से ज़्यादा इनकी इंडस्ट्रीज़ हैं, वो वेस्ट बंगाल में लोकेटेड हैं। स्पेशली अगर मैं बात करूं along the banks of the Hooghly river. अब कुछ हमारे क्रिएटिव बच्चे होंगे जो कि रटना नहीं जानते हैं, जो कि रटाफिकेशन पे ध्यान नहीं देते हैं, वो सवाल करेंगे, सर जी ये हुगली रिवर के पास में ही क्यों है? हाँ सर बताओ मेरे को, ये हुगली रिवर के पास में क्यों बनी हुई है? बताते हैं रामलाल, सब्र करो। हुगली रिवर के पास में ये इंडस्ट्रीज इसलिए हैं, अभी हमने ऊपर बात करी इंडस्ट्रियल लोकेशन की, ऐसी जगह पे होनी चाहिए जहां पे तुम्हारी रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी बढ़िया हो। अबे तो वही तो है, हुगली रिवर के पास में टेम्परेचर बढ़िया है, सॉइल बढ़िया है, अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर बढ़िया है, और वो एक ऑप्टिमम कंडीशन है जूट के उगने के लिए, तो इसलिए वहां पे जूट की अवेलेबिलिटी बहुत बढ़िया है, इसलिए वहां पे ज्यादा से ज्यादा इंडस्ट्रीज जूट की लोकेटेड है। याद रख लेना इन पॉइंट को, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। चलो नेक्स्ट, शुगर इंडस्ट्री। आहा सर जी चीनी चीनी की बात कर रहे हैं, अरे रामलाल ज्यादा खुश मत हो। शुगर इंडस्ट्री, दो पॉइंट हैं, दिमाग में बिठा लेना, मैं बार बार कह रहा हूं, एनसीईआरटी का निचोड़ है ये पूरा जो तुमको ये मिल रहा है, जो बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगाई हुई है, इसलिए इस वीडियो को लाइक भी कर देना भैया इसी बात पे। अरे यार इतनी तो जो होता है सर जी कि इतनी मेहनत का तुम रिस्पेक्ट तो कर सकते हो सर, लाइक वाइक भी कर सकते हो। जो भी लोग नए आए हैं सब्सक्राइब का बटन ठोको यार, अभी सारे और चैप्टर्स आने बाकी हैं। दो पॉइंट हैं, India large second largest world का प्रोड्यूसर है शुगर का, और बट सेकंड लार्जेस्ट शुगर का, अरे शुगर शुगर फाइनेस्ट प्रोडक्ट है sugar, India second largest producer है शुगर का आपका, बट पहली प्लेस ऑक्यूपाई करता है गुड़ के प्रोडक्शन में और खांदसारी के प्रोडक्शन में। खांदसारी सर जी ये क्या है? खांदसारी है आपकी ब्राउन शुगर, ठीक है। सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है आपका शुगर का, मतलब फाइनेस्ट प्रोडक्ट जो शुगर, चीनी, चाय वाली चीनी, बट फर्स्ट आता है आपकी गुड़ के प्रोडक्शन में और खांदसारी के प्रोडक्शन में। ये इंडस्ट्री जो है शुगर इंडस्ट्री आपकी सीजनल है। अबे गुड़ तुम्हारा जाड़ों में ही तो बनता है। हाँ सर जाड़ों में ही। अबे जो तुम लोगों में, तुम लोगों में से कुछ हो गए गाँव के, उनको पता होगा कि गुड़ की इंडस्ट्री, गुड़ की जो मिल होती है वो जाड़ों में ही चलती है, सीजनल होती है ये इंडस्ट्री। तो दूसरा ये पॉइंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री की। मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री, ये इंडस्ट्रीज जो वो इंडस्ट्रीज हैं ये जो कि मिनरल्स और मेटल्स को as a raw material use करती हैं। फॉर एग्जांपल कोल इंडस्ट्री हो गई आपकी, जो होता है आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री हो गई, एल्यूमिनियम इंडस्ट्री हो गई, ये सारी मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज है। चलो इनके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले डिस्कस करने वाले आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री की। Iron and steel industry basic industry है, सबसे पहला पॉइंट सारी इंडस्ट्रीज के लिए। क्यों सारी इंडस्ट्रीज, कौन कौन सी इंडस्ट्रीज होती हैं? हैवी हो गई, मीडियम हो गई, लाइट हो गई। लाइट एग्जाम्पल आपकी जो होता है कॉटन हैंडलूम हो गई, हैवी आपकी जो होता है स्टील प्रोडक्शन प्लांट्स हो गए, और जो होता है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री हो गई, आपकी हैवी इंडस्ट्रीज में आती हैं।
तो कैसे, कैसे आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री? अबे यार एक बात सुनो, जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं बिना इंस्ट्रूमेंट के, बिना मशीनरी के कौन सी इंडस्ट्री चल जाएगी? हाँ सर नहीं चलेगी। तो जब मशीनरी कैसे बनती है रामलाल? अरे सर मशीनरी तो आयरन से बनती है, स्टील से बनती है। तो सही बात है, बेसिक इंडस्ट्री है सारी इंडस्ट्रीज के लिए, मशीनरी उनको प्रोवाइड करती है। अब हैवी इंडस्ट्री, हैवी इंडस्ट्री में आती है ये, क्योंकि इसमें जितने भी रॉ मटेरियल्स इस्तेमाल होते हैं, जो रॉ मटेरियल्स हो गए, फिनिश गुड हो गए, यानी फाइनल प्रोडक्ट, वो सारे हैवी होते हैं, भारी होते हैं, बल्कि होते हैं। इंडिया आपका एक important iron and steel producing industry है आपकी वर्ल्ड में, कंट्री इंडस्ट्री कह गया सॉरी, कंट्री वर्ल्ड में, ठीक है, इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन हम अभी भी, हम अभी भी अपनी फुल पोटेंशियल पे परफॉर्म नहीं कर पाते हैं इस इंडस्ट्री के मामले में। We are not able to perform to our full potential. हमारे पास जितनी कैपेबिलिटी है, we are not able to perform that. Why? Why? कुछ के दिमाग में आएगा पॉलिटिकल, नहीं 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 रामलाल, हाई कॉस्ट है यहाँ पे। जो हमारे पास में कोल की अवेलेबिलिटी बहुत कम है। कोल की क्या जरूरत है, अबे बिना पिघलाए आयरन का कुछ कर लेगा? नहीं सर, कुछ नहीं कर पाएंगे। कोल की अवेलेबिलिटी बहुत कम है हमारे पास में, और हाई कॉस्ट है हर चीज़ की। हमारे पास में जो लेबर है वो अनस्किल्ड लेबर है, उसकी प्रोडक्टिविटी बहुत कम है। हमारे पास जो एनर्जी की सप्लाई, हमारे पास लाइट की सप्लाई, हमारे पास पावर की सप्लाई बहुत कम है। हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, तो हम इसमें फुल पोटेंशियल से परफॉर्म नहीं कर पाते। नेक्स्ट इंडस्ट्री इसमें आती है आपकी aluminium smelting. Aluminium smelting second most important metallurgical industry है आपकी इंडिया में। एल्युमिनियम किस वजह से है भैया? आपने सुना ही होगा, जब से कच्चे बनियान पहन के जाते थे स्कूल, एयरक्राफ्ट, एयरप्लेन्स, आपके घर में इस्तेमाल होने वाले यूटेंसिल्स से लेके सारी चीज़ें, मैक्सिमम चीज़ें एल्युमिनियम से बनती हैं। एल्युमिनियम स्मेल्टिंग ने काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन कर ली है। सब्स्टिट्यूट में स्टील इंडस्ट्री हो गई, कॉपर इंडस्ट्री हो गई, जिंक इंडस्ट्री हो गई, इनके सब्स्टिट्यूट में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन कर ली है। क्यों, क्यों ऐसा क्यों सर जी? अरे तो रामलाल क्यों, क्यों बताओ क्यों? एल्युमिनियम का तुम बर्तन इस्तेमाल करते तो लाइट होते हैं, पहली बात तो आपकी जल्दी उन पर जंक नहीं लगती, आयरन की चीज़ों पर जंक लग जाती है। हीट के बहुत अच्छे कंडक्टर होते हैं, देखो गैस पर रखो धड़ाक से गर्म हो जाते हैं, मैलीबल होते हैं। कैसी भी एल्युमिनियम के चमचे आते हैं, चम, चमचियाँ आती हैं एल्युमिनियम की, जो होता है पूरे पूरे भगोने आते हैं, पूरे पूरी हंडियाँ आती हैं, बहुत सारी, पूरा पूरा जहाज आता है एल्युमिनियम का। खाना चाहोगे? नहीं सर, नहीं खाना चाहेंगे। अब यार बकलोल। तो ये मैलीबल है, मैलीबल यानी आप इसको ठोक पीट के एक शीट में कन्वर्ट कर सकते हो, ये अपनी फॉर्म बदल सकता है और ये और भी ज़्यादा स्ट्रांग बन जाता है। भाई खुद तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, बाहुबली से भी ज़्यादा, कटप्पा की बात मत करना, बाहुबली से ज़्यादा स्ट्रांग है, ठीक है। बिकम्स स्ट्रांग व्हेन अगर आप इसको और ज़्यादा अदर मेटल्स के साथ में मिक्स कर दोगे। नेक्स्ट बात आती है आपकी केमिकल इंडस्ट्री की।
केमिकल इंडस्ट्री अगर मैं कहूं तो लार्ज और स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज का कॉम्बिनेशन है। क्यों सर जी? लार्ज स्केल पे भी इसकी मैन्युफैक्चरिंग होती है, स्मॉल स्केल पे भी इसकी मैन्युफैक्चरिंग होती है। हम रिसेंट ईयर्स में हमने बहुत ज़्यादा अच्छी ग्रोथ इसमें रिकॉर्ड की है इसकी इनऑर्गेनिक या ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज़ में। अब भैया ये इनऑर्गेनिक केमिकल इंडस्ट्रीज़ में क्या आता है? अरे यार इनऑर्गेनिक में आते हैं आपके सल्फ्यूरिक एसिड, जो ऐसी इंडस्ट्रीज़ जो आपकी ऐसी मटेरियल जो आपके लैब में बनाए जाते हैं वो इनऑर्गेनिक आते हैं, जैसे कि आपका सल्फ्यूरिक एसिड हो गया, ना, नाइट्रिक एसिड हो गया, एल्कलाइज हो गई और कास्टिक सोडा हो गया, डिटर्जेंट का प्रोडक्शन, ये सारी आपकी इनऑर्गेनिक केमिकल्स में आते हैं। ऑर्गेनिक में आ गए आपके जैसे कि पेट्रोकेमिकल्स हो गए, रबर हो गई सिंथेटिक, आपकी सिंथेटिक फाइबर हो गया, आपने रेयॉन सुना है, बहुत सारे ऐसे सिंथेटिक फाइबर्स आते हैं, डाई हो गई आपकी, ड्रग्स हो गए, फार्मास्यूटिकल्स हो गए, दवाइयाँ हो गई, अरे बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ों में केमिकल इंडस्ट्रीज़ का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। इसलिए रिसेंट ईयर्स में अभी कोरोना काल में भी केमिकल इंडस्ट्री में बहुत ज़बरदस्त रैपिड ग्रोथ आपकी रिकॉर्ड की गई है। Next, fertiliser industry. Fertiliser industry सबसे पहली बात तो ये काफ़ी ज़्यादा लिंक इंडस्ट्री है आपकी एग्रीकल्चर इंडस्ट्री के साथ में, इसका बहुत अच्छी लिंक है। क्यों? क्योंकि भैया देखो एग्रीकल्चर सेक्टर, भैया देखो एग्रीकल्चर सेक्टर में जो आपके पेड़ होते हैं उनके प्रोडक्शन के लिए फर्टिलाइजर्स की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो ये जो इंडस्ट्रीज़ हैं ये मेनली सेंटर्ड हैं आपकी फर्टिलाइजर्स के प्रोडक्शन के ऊपर। फॉर एग्जाम्पल यूरिया, यूरिया सबसे ज़्यादा मेनली यूरिया प्रोडक्शन, प्रोडक्शन होता है यूरिया का, नाइट्रोजीनियस फर्टिलाइजर्स की कैटेगरी में आता है यूरिया। तो इसका मेनली जो फर्टिलाइजर इंडस्ट्री है इसका प्रोडक्शन यूरिया ही होता है, नाइट्रोजीनियस फर्टिलाइजर, जिससे कि पेड़ों की पैदावार बहुत बढ़िया हो, फसल की पैदावार अच्छी हो, फसल का प्रोडक्शन बढ़िया हो। ये इंडस्ट्रीज आपकी गुजरात, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, पंजाब, केरला, ये एरिया की जो फर्टिलाइजर इंडस्ट्री है वो हाफ, हाफ से ज़्यादा, more than 50% of the fertiliser industry को ये लोग कंट्रीब्यूट करते हैं। चलिए आगे बढ़ें। हाँ सर बढ़ते हैं आगे। Cement industry, oh my god, cement काफ़ी ज़्यादा एसेंशियल इंडस्ट्री है आपकी। सीमेंट देखो बहुत ज़्यादा, तुम्हें खुद को ही पता होगा सीमेंट के बिना कोई चीज़ है ही नहीं, सारी चीज़ें तो आपकी सीमेंट से बनी है। आपकी जो होता है बिल्डिंग हो गई, हाउसेज हो गए, फैक्ट्रीज हो गई, ब्रिजेस हो गए, रोड हो गए, एयरपोर्ट हो गए, डैम्स हो गए, सारी चीज़ें, हर मॉन्यूमेंट आपका, हर इंफ्रास्ट्रक्चर आपका सीमेंट से बना है। ये जो आपकी इंडस्ट्री है सीमेंट इंडस्ट्री, ये आपकी बल्कि इंडस्ट्री में आती है, यानी हैवी इंडस्ट्री में आती है। इसमें आपको रॉ मटेरियल्स चाहिए होते हैं, जैसे कि लाइमस्टोन हो गया, सिलिका हो गया, जिप्सम हो गया, ये सारी चीज़ें आपको इसमें चाहिए होती हैं। तो ये आपके दो पॉइंट है सीमेंट इंडस्ट्री से related. Next, automobile industry. Automobile industry, Tata group, आहा ऑटोमोबाइल, टाटा का नाम आ गया सबसे पहले।
तो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, ये इंडस्ट्री आपके मेनली ट्रांसपोर्ट सेक्टर को काफ़ी ज़्यादा जो होता है ये सपोर्ट करती है। ये जो इंडस्ट्री है मेनली ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री आपकी डील करती है आपकी सारी जो आपकी मूविंग व्हीकल्स हो गए, जैसे ट्रक हो गया, बसेस हो गई, मोटरसाइकिल हो गई, कार्स हो गई, स्कूटर्स हो गई, थ्री व्हीलर से लेके मल्टी यूटिलिटी व्हीकल्स तक सारी चीज़ों का प्रोडक्शन ये लोग करते हैं। ये इंडस्ट्री है कहाँ पे भैया लोकेटेड? ये इंडस्ट्री मेनली लोकेटेड है आपकी दिल्ली हो गया, मुंबई हो गई, पुणे हो गई, चेन्नई हो गई, कोलकाता हो गया और गुरुग्राम हो गया, हैदराबाद हो गया, बेंगलुरु हो गया, जमशेदपुर हो गया, लखनऊ हो गया। ये सारी चीज़ें तुमको याद करनी है कहाँ कहाँ पे हैं। हमको तो यार तैयारी करते करते याद हो गया, ठीक। तो ये आपके ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है, इससे ज़्यादा इनमें कुछ नहीं पूछा जाएगा। ये कहाँ कहाँ पे लोकेटेड हैं और किस चीज़ को ये सपोर्ट करती हैं। ट्रांसपोर्ट सेक्टर को बहुत ज़्यादा ये इंडस्ट्री सपोर्ट करती हैं। Information technology and electronics industry, ये इंडस्ट्री काफ़ी ज़्यादा वैरायटी में है यार। ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री है रामलाल, ये काफ़ी ज़्यादा वैरायटी में फैली हुई है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स को बनाती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल के तौर पे आपके टेलीविज़न के ट्रांजिस्टर सेट से लेके आपके टेलीकॉम और आपके टेलीफोन्स हो गए, आपके रेडार्स हो गए, आपके कंप्यूटर्स हो गए, आपका मोबाइल हो गया, सारी चीज़ें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में आती हैं आपकी। ये जो इंडस्ट्री है ये काफ़ी वास्ट में आपके इंडिया में इसने एम्प्लॉयमेंट को जनरेट किया है। और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात, कौन सी ऐसी आपकी एरिया है जिसको इलेक्ट्रॉनिक कैपिटल ऑफ इंडिया माना जाता है? बेंगलुरु। हाँ क्या बोल गया मैं, खुद रामलाल बन गया। Bengaluru, Bengaluru is known as the electronic capital of India. सही है सर? हाँ सर, एकदम बढ़िया। चलो नेक्स्ट की बात करें, industrial pollution and environmental degradation. इतनी बार इतनी देर तुमने इंडस्ट्रीज की तारीफ सुन ली, अब उनके थोड़े बैड साइड इफेक्ट्स के बारे में भी सुन लो। इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन, देखो भैया जो आपकी इंडस्ट्रीज होती हैं ये काफ़ी ज़्यादा तरीके से हमारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट करती हैं। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात ये जो इंडस्ट्रीज़ हैं आपकी एयर पॉल्यूशन करती हैं। एयर पॉल्यूशन बहुत ही लार्ज अमाउंट पे ये लोग एयर पॉल्यूशन करते हैं। क्यों? क्योंकि ये high proportion of undesirable gases release करते हैं आपके एनवायरनमेंट में। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल के तौर पे आपकी सल्फर डाइऑक्साइड हो गई, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गई, ये सारी चीज़ें ये इंडस्ट्रीज़ द्वारा इमिट की जाती है। अब जब ये जो स्मोक, चलो कोई बात नहीं है यार, इमिट करो लेकिन उसको ट्रीट कर दो, लेकिन हमारे इंडिया में ये भी नहीं होता है। मैक्सिमम ये चीज़ अनट्रीटेड इनमें से इनके फ्यूम्स निकाल दिए जाते हैं। स्मोक जो होता है इनका मेनली आता है जो केमिकल्स इसमें इस्तेमाल होते हैं और जो इसमें कोल इस्तेमाल होता है, ठीक है, जो आपकी ह्यूमन हेल्थ को बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट, बहुत ही ज़्यादा डाइवर्सली अफेक्ट करता है। फॉर एग्जांपल आपके जो होता है कई तरीक़ों से आपके पास में इस ये जो एयर पॉल्यूशन है इसका इफेक्ट आता है। फॉर एग्जांपल इसका इफेक्ट डायरेक्ट पड़ता है प्लांट्स के ऊपर। प्लांट्स यानी सब्जी, सब्जी यानी खाना, खाना यानी तुम खाओगे, तुम खाओगे तुम्हारे अंदर भी बायोमैग्निफिकेशन की प्रोसेस से इसका इफेक्ट तुम्हारे अंदर भी देखने को मिलेगा। पूरे एटमॉस्फेयर में रहता है तो डायरेक्ट बात है तुम्हारे लंग्स भी इफेक्ट होंगे, तुम्हारा डाइजेस्टिव सिस्टम भी इफेक्ट होगा इससे। तो काफ़ी वास्ट, काफ़ी जो होता है डिफरेंट वेज में ये इंडस्ट्री का एयर पॉल्यूशन हमारी ह्यूमन हेल्थ को अफेक्ट करता है। वाटर पॉल्यूशन की बात करते हैं, वाटर पॉल्यूशन का ऐसे होता है सर जी? वाटर पॉल्यूशन, हाँ, वाटर पॉल्यूशन मेनली आपके जो इनके इफ्लुएंट्स निकलते हैं, इफ्लुएंट्स यानी इनका मल, इनका जो होता है इनका कचरा इंडस्ट्रीज़ का, ये जो इफ्लुएंट्स निकलते हैं जो कि आपके डायरेक्टली बिना ट्रीट करे, हाँ आजकल जो होता है काफ़ी ज़्यादा इस पर मेजर्स लिए जा रहे हैं। For example Ganga action plan हो गया, यमुना एक्शन प्लान हो गया, ये सारे मेजर्स लिए गए हैं, लेकिन वो भी अभी पॉइंट जीरो वन परसेंट है of the total impact. Water pollution क्यों होता है? क्योंकि ये इंडस्ट्री मेनली जो होता है आपकी पेपर पल्प हो गया, केमिकल हो गया, टेक्सटाइल में आपकी डाइंग हो गई, ठीक है, पेट्रोलियम इंडस्ट्री में पेट्रोलियम की रिफाइनरीज में आपकी टैनरीज हो गई, इलेक्ट्रोप्लेटिंग इंडस्ट्री, ये सारी इलेक्ट्रोज निकालती हैं। तो बहुत सारी ऐसी अनडिज़ायरेबल चीज़ें हैं जो कि आपके वाटर में निकाली जाती हैं, ठीक है। उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से आपका वाटर का थर्मल पॉल्यूशन होता है। थर्मल पॉल्यूशन यानी कि फॉर एग्जांपल ये जो जितनी भी चीज़ें निकलती हैं ये इंडस्ट्री में से निकलती हैं, इंडस्ट्री में से निकलती हैं, इनका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होता है, उसकी वजह से आपकी जो रिवर है, जो पॉन्ड है, उनका थर्मल पॉल्यूशन हो जाता है, उनका टेम्परेचर बिगड़ जाता है, उसकी वजह से उनमें रहने वाली एक्वेटिक लाइफ भी इससे इफेक्ट होती है। अब ये तो सारी चीज़ें हो गई, आपकी एयर वाटर हो गई, वाटर पॉल्यूशन हो गया, पर इसमें एक और चीज़ आती है आपकी noise pollution. Noise pollution sir ji, noise pollution काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट डालता है आपका इन इंडस्ट्रीज़ का जो नॉइज़ पॉल्यूशन है, आपकी ह्यूमन लाइफ हो गई या एनिमल लाइफ हो गई, काफ़ी ज़्यादा इसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आती हैं नॉइज़ पॉल्यूशन में, जैसे कि आपको इरिटेशन होने लगेगी, आपको गुस्सा ज़्यादा आने लगेगा, आपकी हियरिंग में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी, हार्ट रेट आपका बढ़ सकता है, ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। तो ये सारी चीज़ें आपकी इंडस्ट्रीज़ नॉइज़ पॉल्यूशन भी प्रोड्यूस करती हैं। जैसे कि आपकी जो होता है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री हो गई, आपकी जो होता है प्रोडक्शन इंडस्ट्री हो गई, ये काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ पॉल्यूशन भी आपका प्रोड्यूस करती हैं, उससे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती हैं। नेक्स्ट है आपका control of the environmental degradation. आप इस जो इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन है इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हो? जो सबसे पहली बात तो जो वाटर इंडस्ट्री से निकल रहा है उसको जो होता है आप ट्रीट करो, उसको जो होता है आप ए, सबसे पहली बात तो ट्रीट करो, फिर उसको आप कम से कम इसका इस्तेमाल करो, मिनिमाइज़ करो उसको, उसको अच्छी जगह इस्तेमाल करो, आप डायरेक्ट रिवर में मत रिलीज़ करो उसको। आप जो होता है जैसे रेन वाटर की रिक्वायरमेंट्स हो गई आपकी एग्रीकल्चर सेक्टर में उसकी काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो गई, उसको मैं आप भेज दो। और जो हॉट वाटर जो आपका थर्मल पोल्यूशन करता है उसको अच्छी तरीके से कोल्ड कोल्ड करो, उसको नॉर्मल टेम्परेचर पे लाओ। और उसमें जो होता है आपकी जो एयर पॉल्यूशन की अगर मैं बात करूँ तो एयर पॉल्यूशन में आप जो होता है जो एयर निकल रही है उसको ट्रीट करो, उसमें जो आपकी हार्मफुल गैसेज हैं अगर उनकी मात्रा कम होगी तो वो कम नुकसान देगी। मशीनरी को नई तरीके से आप डिज़ाइन कर सकते हो जिससे कि वो ज़्यादा एनर्जी ना ले और उसकी प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा हाई हो। नॉइस पोल्यूशन के लिए आप उसको इस तरीके से डिज़ाइन करो कि वो कम से कम नॉइस को प्रोड्यूस करे। और जनाब यहाँ पे होता है आपका चैप्टर खत्म, चालू होता है आपका बार्टर सिस्टम। बार्टर सिस्टम क्या है? बार्टर सिस्टम पुराने ज़माने में चलने वाली करेंसी को हम लोग कहते हैं। भैया पुराने ज़माने में कौन सी करेंसी चलती थी? क्या नोट चलते थे, क्या सिक्के चलते थे, क्या चलता था? पुराने ज़माने में ना नोट थे ना सिक्के थे। मैं राजा महाराजाओं के भी टाइम से पहले की बात कर रहा हूँ, एंशियंट सिविलाइजेशंस की बात कर रहा हूँ। एंशियंट सिविलाइजेशंस में बार्टर सिस्टम चलता था। बार्टर सिस्टम का बड़ा ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट था कि जो आपकी वस्तुएं हैं वही आपकी मनी का काम करेंगे, वही आपके पैसे का काम करेंगी। ये एक दूसरे की आवश्यकता पे डिपेंड करता था, ये जो होता है एक दूसरे की नीड पे डिपेंड करता था। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे बड़ा ही सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं। मेरे पास में पार्ले जी है और आपके पास में भिंडी है। भिंडी समझते हो? हाँ सर समझते हैं। तो मुझे भिंडी चाहिए है और आपको पार्ले जी चाहिए है, तो मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा आप पार्ले जी ले लो और आप मेरे को भिंडी दे दो। तो आप कहोगे हाँ सर बहुत बढ़िया है, मैं ले ले रहा हूँ, तो आप ले लोगे। ये बार्टर सिस्टम है, यानी कि एक चीज़ से दूसरी चीज़ को बदल लेना, ये बार्टर सिस्टम है। तो पुराने ज़माने में एंशियंट सिविलाइजेशंस में ये सिस्टम चलता था। तो इसमें अगर मैं कहूँ कि मैंने आपसे भिंडी ली और मैंने आपको पार्ले जी दिया, पैसा तो आया ही नहीं कहीं। पैसे का काम किसने करा सर? चीज़ नहीं कर दिया पैसे का काम, यानी कि मेरी तरफ से पार्ले जी ने काम करा, आपकी तरफ से भिंडी ने काम करा। तो ये है बार्टर सिस्टम। अब बार्टर सिस्टम की कुछ अपनी दिक्कतें थी। मेरे पास में पार्ले जी है, आपके पास में भिंडी है, पर ज़रूरी थोड़ी ना है कि आपको भी पार्ले जी खाना है। आपको तो हो सकता है कुछ और चाहिए, आपको थम्सअप की बोतल चाहिए, तो मेरे पास में तो वो है नहीं। तो ये दिक्कत थी, यानी कि एक ऐसे इंसान को ढूंढना जिसको वही चीज़ चाहिए है जो आपके पास में है, ये बहुत बड़ी दिक्कत थी बार्टर सिस्टम की। एग्जाम्पल के तौर पे आपकी जो स्क्रीन पे इमेजेस डिस्प्ले हो रही हैं, इसमें एक आदमी को फिश चाहिए है, दूसरे आदमी को चिकन चाहिए है, पर ज़रूरी थोड़ी ना है कि जो एक आदमी है जिसको फिश चाहिए है, तो जिसके पास में फिश है उसको चिकन ही चाहिए है, उसको और कुछ भी चाहिए है। तो ये थी बार्टर सिस्टम की दिक्कत। जैसे कि मैंने अपना एग्जाम्पल लिया, मेरे पास में पार्ले जी है, आपके पास में भिंडी है, तो ज़रूरी थोड़ी ना है कि हम दोनों की नीड, हम दोनों की आवश्यकता डिपेंड करे, हम दोनों की आवश्यकता मैच करे, ये बहुत मुश्किल हो जाता था। तो ये थी दिक्कत बार्टर सिस्टम की। अब बार्टर सिस्टम जब खत्म हुआ, उसके बाद आई money as a medium of exchange.
अब जब मनी आई, जब पैसा आया, तो पैसे ने एक ब्रोकर का काम करा, एक ब्रोकर एक इंटरमीडिएट का काम करा, ब्रोकर यानी दलाल का काम करा बदलने के प्रोसेस में। इसको हमने कहा मीडियम ऑफ एक्सचेंज। अगर कोई इंसान है जिसके पास में पैसा है तो वो उस पैसे को दे के अपनी मन मुताबिक की कोई भी चीज खरीद सकता है, वो थी मनी। यानी कि अगर मेरे पास में रामलाल है, उसके पास में पैसा है, तो वो उस पैसे को दे के किसी से भी फल फ्रूट खरीद सकता है और कुछ भी खरीद सकता है, फल की जगह और कुछ भी खरीद सकता है। ये हमारे सकाराम है, ये फल बेच रहे हैं, हमारे रामलाल आए, हमारे जो होता है रामलाल आए, बोले लो भैया पैसे ले लो, हमको फल दे दो, तो ये दे देगा। तो मनी ने ये काम करा, मनी ने एक मीडियम बना दिया एक्सचेंज का, जिससे कि आप किसी भी चीज के बदले में पैसा दे सकते हो, वो चीज आप ले सकते हो। अब ये तो थी मनी, पर मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी क्या है? पहले के जमाने में मैं एक कहानी सुनाता हूं आपको, अर्ली एजेस की बात कर रहा हूं। जो आपके चंद्रगुप्त मौर्य थे, उनसे एक रोमानी राजा मिलने आए थे। उस रोमानी राजा को उसने गिफ्ट में हाथी दिए थे, 300 हाथी दिए थे। तो पुराने जमाने में जो इंडियंस थे वो हाथियों को और जो होता है चावलों को और जो होता है धानों को, बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिनको वो एज अ मनी इस्तेमाल करते थे कि अगर आप मुझे कोई चीज़ चाहिए है, मैं आपको उसके बदले जो होता है चावल दे दूंगा, मैं आपको उसके बदले अनाज दे दूंगा, आप मेरे को वो चीज़ दे दो। तो ये थी पुरानी इंडियन की बात, पुरानी इंडियन सभ्यता की बात। अब उसके बाद में जब मुगल्स आए तो उसके साथ साथ में कॉइन्स आ गए। कॉइन्स की कुछ वैल्यू हुआ करती थी, गोल्ड के कॉइन्स आए, आपके कॉपर के कॉइन्स आए। तो ये कॉइन्स जब आए, इनकी कुछ वैल्यू थी, इनके बदले आप चीज़ों को खरीद और बेच सकते थे। अब जब ये कॉइन्स भी चले गए तो अब हमारे पास में आई मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी, जिसमें कि आपके पेपर के नोट्स हैं और जो होता है कॉइन्स हैं। ये थी आपकी मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी। तो कहाँ से चालू हुआ था? आप जो होता है पहले हाथियों को, बकरियों को और भेड़ों को, इनको बदला करते थे चीज़ों के लिए, चावलों को बदला करते थे आप चीज़ों के लिए। उसके बाद में कॉइन्स आई, जब मुगल आए, जब जो होता है मंगोलियन आए। मुगल असल में जो होता है वो ईरानी नहीं थे, अरेबियन नहीं थे, अरेबिक नहीं थे, वो मंगोलियन थे। कभी बताऊंगा टाइम मिलेगा तो। तो जब ये लोग आए, इनके साथ में जो होता है गोल्ड कॉइन्स आ गई, कॉइन्स आ गई, यानी कि जो होता है करेंसी डेवलप हो गई, करेंसी आ गई, उनकी कुछ वैल्यू थी, उसके बदले आप चीज़ें खरीद सकते थे। अब मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी में जो होता है वो आपके पेपर के नोट्स आ गए और जो होता है कॉइन्स आ गई। अब ये जो करेंसी है इसको कौन इशू करता है, ये आती कहाँ से है? तो अगर हम इंडिया की बात करें तो हमारी आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इन करेंसी के नोट्स को, इन करेंसी के कॉइन्स को इशू करती है on the behalf of the central government. और किसी भी और ऑर्गेनाइजेशन को, किसी भी और इंडिविजुअल को ये राइट नहीं मिला है कि वो इन पैसों को छाप सके। और ज़्यादातर जो होता है हमारे इंडिया में रुपी को एक्सेप्ट किया जाता है as a medium of exchange. अब जब 500 के नोट तो बैन हो गए, हमारे मोदी साहब ने बैन करा दिए, अब तो नए नए 2000 के नोट्स आए वो भी अब छपना बंद हो गए। तो ये थी करेंसी। करेंसी को किसी भी देश की सरकार इशू करती है, उसी की वैल्यू होती है। पर हाँ, बहुत सारे अनफेयर मीन्स से करेंसी को छापा जाता है, पर उसकी पकड़ाई भी हो जाती है। अब करेंसी एक तो ये है पेपर के नोट्स हो गए। अब अगर आपको पैसा होल्ड करना है, आप इन, या तो इनके पेपर के नोट्स की फॉर्म में होल्ड कर सकते हो, गड्डियों की फॉर्म में होल्ड, होल्ड कर सकते हो, अपने घर पे रख सकते हो। दूसरा, आप जो होता है उस पैसे को डिपॉजिट कर सकते हो बैंक में। जो ये बैंक के डिपॉजिट्स हैं ये दूसरी फॉर्म है कि अगर आपको एक इंसान है उसको कोई मनी होल्ड करना है तो वो उनको बैंक में डिपॉजिट कर सकता है। तो बैंक में आप कोई इस्तेमाल वाली मनी नहीं डिपो-, डिपॉजिट करते हो, आप जो होता है अपना एक्स्ट्रा कैश डिपॉजिट करते हो अपने बैंक अकाउंट में। बैंक अकाउंट आपके बैंक में होता है, आपके नाम से होता है, आप जो होता है उसमें अपनी करेंसी को डिपॉजिट करते हो। और जब आप उस पे अपनी करेंसी को बैंक को बैंक में डिपॉजिट करते हो तो बैंक आपको उसमें इंटरेस्ट भी देता है आपके डिपॉजिट में। अब जब आपको, मैं मान रहा हूं कि अभी आपको उस पैसे की ज़रूरत नहीं है, पर आने वाले टाइम में जो होता है आपको उस पैसे की ज़रूरत होगी तो बैंक आपको वो चीज़ जो होता है तुरंत निकाल के आपको वो पैसा देगा। और जो पैसा आप अपनी डिमांड पे निकालते हो, यानी आपको ज़रूरत हुई, आपको डिमांड हुई, उसको हम लोग डिमांड डिपॉजिट कहते हैं। आप इस पेमेंट को कैसे भी कर सकते हो, आप चेक के ज़रिए कर सकते हो, आप कैश के ज़रिए भी कर सकते हो। तो अब जो होता है, अब कुछ बच्चे पूछेंगे भैया ये चेक क्या होता है? चेक यानी चेक एक पेपर होता है। आपने अपने पापा को, अपनी मम्मी को चेक फाड़ते हुए देखा होगा। चेक होता क्या है? चेक एक पेपर होता है जिसमें ये इंस्ट्रक्शन लिखे होते हैं जो कि बैंक द्वारा ही इशू किया जाता है। उसमें ये इंस्ट्रक्शन होता है बैंक के लिए कि भैया इस फला फला आदमी को फला फला अमाउंट आपको इशू करना है, आपको जो होता है देना है, इस आदमी को आपको ये अमाउंट देना है, उस पे आपका साइन होता है, तो वो चेक होता है। तो या तो आप करेंसी को एज आ नोट की फॉर्म में, एज आ कॉइन की फॉर्म में अपने पास में स्टोर कर सकते हो, या तो आप उसको डिपॉजिट कर सकते हो बैंक में। जब आप बैंक में डिपॉजिट करते हो तो आपको उस पर कुछ इंटरेस्ट भी मिलता है। अब ज़रूरी थोड़ी ना है कि आप, हाँ, आपका मान लो जो होता है पचास करोड़ रुपया बैंक में है, तो ज़रूरी थोड़ी ना कि आप को उस 50 करोड़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हो सकता है पड़ जाए, आप कहीं इन्वेस्ट करो। तो आप जिस पैसे को तुरंत की तुरंत अपनी डिमांड पे निकाल सकते हो वो आपका डिमांड डिपॉजिट होता है। या तो आप उसको एफडी में कराओगे या तो जो होता है आप उसको कहीं शेयर्स में लगा दोगे, तो वो डिमांड डिपॉजिट नहीं है, उसको आप अपनी मर्जी पे नहीं निकाल सकते। जिस पैसे को आप अपनी मर्जी पे निकाल सकते हो उसको हम डिमांड डिपॉजिट कहते हैं। हमने ये वर्ड ही क्यों बनाया डिमांड डिपॉजिट, काफ़ी सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं, इसमें मैं इसलिए ज़्यादा जोर दे रहा हूँ। डिमांड डिपॉजिट यानी कि वो चीज़ है, वो पैसा है जो बैंक के पास में रखा हुआ है, जब आप चाहो जब उसको निकाल सकते हो। अब या तो आप जो होता है डिमांड डिपॉजिट करके रखोगे, या तो जो होता है आप शेयर्स में लगा दोगे, आप एफडी में लगा दोगे, तो एफडी का पैसा नहीं निकलता है जब तक उसका टाइम नहीं पूरा हो जाता। अब कुछ बच्चों को ये चीज़ नहीं समझ में आती है, यार भैया एक बात बताओ, बैंक हमारा पैसा लेती है, हाँ लेती है, और हम जब चाहें हम तब उस पैसे को निकाल सकते हैं, हाँ निकाल सकते हैं, तो बैंक की कमाई कैसे होती है भैया? अब बैंक कमाती कैसे है, चलो उसकी बात करते हैं। लोन एक्टिविटीज ऑफ बैंक। अब बैंक पैसा कैसे कमाती है? बैंक में आप गए, आपने अपना पैसा डिपॉजिट करा, तो बैंक क्या वो सारा पैसा अपने पास रखती है आपकी डिमांड के लिए? नहीं, आपकी डिमांड के लिए बैंक जो होता है वो सिर्फ उसका 15%, आज आजकल आपकी एनसीईआरटी में 10% भी हो सकता है लिखा हुआ, लेकिन जो आपका करंट डेटा है वो 15% का है। आपका पैसे का वो 15% अपने पास रखती है, बाकी जो होता है वो आपका पैसे का लोन दे देती है किसी इंसान को। अब फॉर एग्जाम्पल आपने 1 लाख रुपए जमा करे तो 1 लाख में से वो जो होता है 15,000 अपने पास रखेगी, बाकी जो होता है वो किसी इंसान को लोन पे दे देगी पैसा। ठीक है, ये इंसान आ गया, इसने जो होता है पैसे से लोन ले लिया। अब बैंक क्या करेगी, बैंक ने इस जिस इंसान को लोन दिया है उनसे जो होता है इंटरेस्ट चार्ज करेगी लोन पे। मान लो 10% का इंटरेस्ट उसने चार्ज करा। अब आपको भी आपके पैसे पे इंटरेस्ट मिलेगा, हाँ मिलेगा भैया, तो आपको उसने इंटरेस्ट दिया 5% का। आ हा हा हा, लोन वाले से उसने इंटरेस्ट लिया, लोन वाले से उसने इंटरेस्ट लिया आपका 10% का, आपको उसने इंटरेस्ट दिया 5% का, तो बचा हुआ जो 5% है वो बैंक का प्रॉफिट है। तो इस तरीके से बैंक जो होता है वो आपका प्रॉफिट कमाती है, आपका मनी कमाती है। फिर से एक बार देख लें, हाँ सर कैसी बात कर दी सर, देख लेते हैं एक बार फिर से, जिससे कि आपको एकदम क्लियरेंस हो जाए। आप गए, आपने अपना पैसा जमा करा, कहाँ भैया जमा करा, आपने बैंक में जमा करा। बैंक उस पैसे का 15% अपने पास रखेगी, क्या कि आप जब आओ आपको जो होता है निकाल के वो दे दे।
बाकी का जो होता है वो लोन में दे देगी किसी इंसान को, उस इंसान को जिस पे और बैंक ने लोन दिया है, जिसको बैंक ने लोन दिया है, उस इंसान से वो इंटरेस्ट चार्ज करेगी। मान लो मैंने कहा दस परसेंट का इंटरेस्ट, ये वेरी भी कर सकता है, पाँच परसेंट का हो सकता है, सात परसेंट का हो सकता है। मैंने कहा दस परसेंट का, मैं जो होता है राउंड ऑफ नंबर्स ले रहा हूं जिससे कि आपका दिमाग में बैठे। अब आपने बैंक, आपको भी तो बैंक पे इंटरेस्ट मिलेगा ना, आपने जो पैसा जमा करा उस पर भी तो इंटरेस्ट मिलेगा। अब उस दस परसेंट में से पाँच परसेंट इंटरेस्ट आपको दे दिया उसने, पाँच परसेंट जो बचा वो आपका बैंक का प्रॉफिट है। अब ये लोन लेने वाले की ज़रा बात करते हैं, तो हम बात करने वाले हैं आपकी क्रेडिट सिचुएशंस की। क्रेडिट क्या होता है भैया? क्रेडिट क्या होता है यानी कि लोन वाली सिचुएशंस। तो लोन यानी कि क्रेडिट आपका फायदेमंद भी हो सकता है और आपके लिए बर्बाद भी कर सकता है आपको, उसकी बात करते हैं ज़रा। तो क्रेडिट यानी कि लोन एक ऐसा मतलब कि एग्रीमेंट होता है, अगर मान लो आप बैंक से लोन लेते हो तो आप बैंक को ये प्रॉमिस करते हो कि हाँ भैया मैं आपसे भी पैसा ले रहा हूँ, मैं आपको जो होता है आने वाले टाइम में यानी कि फ्यूचर में आपको ये पैसा कुछ इंटरेस्ट के साथ में, कुछ मतलब एक्स्ट्रा पैसे के साथ में मैं लौटा दूंगा। अब लोन जो होता है वो किसी चीज़ का भी हो सकता है, जैसे कि आप जो होता है कोई उधार लेते नहीं हो, आप दुकान पे जाते हो, ऐ सर, ऐ रामलाल दुकान पे जाते हो, अरे भैया एक किलो चीनी दे दो, पैसे परसों ले लियो, ठीक है। अब दुकानदार तुम्हारे एक रैपटा मारता है खींच के, अब मैं तूने जो होता है पिछले साल का उधार तो चुकाया नहीं है, फिर आ गया अब जो होता है बेशरम उधार लेने, तो वो भी हो सकता है, वो भी लोन कहलाता है। आप जो होता है गुड्स ले सकते हो, आप मनी ले सकते हो। तो यहाँ मेनली मनी की बात करते हैं। यहाँ पे मैं दो एग्जाम्पल लेता हूँ। एक तो होता है कि भैया अगर आपने लोन लिया आप उसको चुका दो, या तो आप जो होता है डेप्ट ट्रैप में फंस जाओगे, उसकी बात करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल हमारे ये साहब हैं, ये साहब हैं, इनकी खेती है, इन्होंने खेती के लिए लोन लिया, इनकी जो होता है सनफ्लावर की खेती है, इन्होंने उसके लिए लोन लिया। अब इनकी फसल बहुत बढ़िया हुई, इन्होंने मान लो एक लाख रुपए का लोन लिया तो इनकी फसल दो लाख रुपए की हो गई। अब इन्हें जो होता है बैंक को लोन लौटाना है, इन्होंने जो होता है तुरंत के तुरंत ही जैसी इनकी फसल हुई इन्होंने लोन लौटा दिया, तो ये तो फायदे में रहे, इनको जो होता है लोन लेने से फायदा हो गया। अब हमारे ये जो होता है रामलाल है, इन्होंने लोन लिया लेकिन इनकी फसल हुई नहीं, इनकी फसल जो होता है बर्बाद हो गई। तो अब इन्होंने एक लाख रुपए जो का लोन लिया था ये उसमें फंस गए, ये जो होता है ये कर्जे में फंस गए, उस एक लाख रुपए के कर्जे में फंस गए, उसको हम लोग कहते हैं डेप्ट ट्रैप, यानी कि कर्जे में फंस जाना। जैसे कि आपकी जो होता है विजय माल्या की कंपनी फंस गई थी, नीरव मोदी की फंस गई थी, काफी ज्यादा इन्होंने कर्जा ले लिया था और टे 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 भाग गए, देश से भाग गए। तो ये होती हैं दो क्रेडिट सिचुएशन। लोन आपके लिए फायदेमंद भी हो सकता है और आपको फंसा भी सकता है। किसमें किसमें सर फंसा सकता है? डेप्ट ट्रैप में, यानी कि जो होता है कर्जे में आपको ये लोन फंसा सकता है।
अब भैया ये लोन लेने की कुछ टर्म्स भी तो होंगी। हाँ, कुछ टर्म्स होती हैं लोन लेने की, तो उसकी बात करते हैं भैया। सबसे पहली टर्म क्या है? सबसे पहली टर्म है कोलेटरल। कोलेटरल क्या होती है? कोलेटरल यानी कि तुम एग्रीमेंट तो कर रहे हो, एग्रीमेंट तो तुम कर रहे हो, ठीक है, कि हाँ भैया मैं इतना इतना इंटरेस्ट दूंगा इस लोन पे, जो आपका मतलब कि बैंक है या जो आपका लेंडर है वो आपसे कहेगा कि भैया मैं आपसे इतना इंटरेस्ट लूंगा, ठीक है, उसको तो आपको देना ही देना है, लेकिन वो आपको लोन दे रहा है, उसकी क्या प्रॉमिस है कि अगर आप उसका लोन वापस ना दे पाओ, मैंने अगर एक लाख रुपए का लोन लिया है किसी बैंक से, मैं उसको वापस ना दे पाऊं तो वो बैंक तो मेरा कुछ नहीं उखाड़ पाएगी, अब मैं तो निकल लूंगा। तो उसके लिए बैंक आपसे कोलेटरल मांगती है। कोलेटरल यानी आपकी कोई प्रॉपर्टी हो गई, कोई ऐसी चीज़ हो गई जिसकी वैल्यू हो, जिसकी वैल्यू हो, जिसकी वैल्यू आपके लोन से मैच करती हो। यानी एक लाख रुपए का अगर लोन लिया तो एक लाख रुपए की कोई चीज़ हो, वो बैंक अपने पास रख लेगी। बैंक जो होता है कोलेटरल को एज अ सिक्योरिटी इस्तेमाल करती है कि अगर जो होता है, अगर जो होता है जो ओनर है जिसने लोन लिया है, अगर वो हमारा लोन वापस करने में समक्ष नहीं हो पाता है, हमारे पास वो लोन वापस नहीं कर पाता है, तो हम उसकी जो होता है कोलेटरल को बेच के हम अपना जो होता है पेमेंट ऑब्टेन कर लें। तो कोलेटरल एक ऐसी सिक्योरिटी है, एक ऐसी चीज़ है जो बोरोअर यानी जिसने लोन लिया है वो उसको ओन करता है, वो उसका ओनर है। जैसे कि लैंड हो गया आपका, व्हीकल हो गया, कोई गाड़ी हो गई, कोई लाइफ स्टॉक हो गया, कोई बिल्डिंग हो गई। अब अगर जो होता है मेरे, मैंने एक, अरे बड़ा ही सिंपल वे में समझाता हूँ, कुछ ज़्यादा ही टेक्निकल हो गया। मैंने एक लाख रुपए का लोन लिया बैंक से, तो बैंक कहेगा अबे मैं क्या जो होता है रामलाल हूँ, मैं क्या सखाराम हूँ, मैं तुम्हें जो होता है लोन ऐसी दे दूँ, तुम तो मेरा लोन लेकर भाग जाओ, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। तो बैंक क्या कहेगा, बैंक कहेगा मुझे एक लाख रुपए की चीज़ दू ला के दे। एक लाख रुपए की चीज़ वो मुझसे लेगा और अपने पास रख लेगा। अब मुझे एक साल बाद लोन वापस करना है। अब बैंक एक साल बाद लोन वापस करने के लिए मेरे को नोटिस भेजेगा। अब अगर मैं नहीं करूं वापस तो वो क्या करेगा, वो जो मुझसे उसने एक लाख रुपए की चीज़ अपने पास रखवाई थी वो उसको उठा के बेच देगा। तो उससे क्या होगा, उससे उसको उसका पैसा मिल जाएगा। वही होता है आपका कोलेटरल, ठीक है। अब जो होता है आपका जो कोलेटरल है वो आपका एक मतलब एक आपके लिए अच्छा भी बेनिफिट हो सकता है उसका, और एक ख़राब भी बेनिफिट हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे अगर अच्छा बेनिफिट कब होगा और ख़राब बेनिफिट कब होगा। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे बड़ा ही सिंपल सा एग्जाम्पल लेता हूँ। मैंने कोलेटरल के तौर पे कोई अपने शेयर्स रख दिए बैंक के पास में। मैंने बैंक से पचास लाख रुपए का लोन लिया और मैंने कहा, मैंने कहा ये शेयर्स तुम रख लो। बैंक से कहा, मैंने कहा ये शेयर्स तुम रख लो।
उस शेयर्स की कीमत उस टाइम पचास लाख रुपए थी। बैंक ने कहा ठीक है मैं रख ले रहा हूँ। अब एक साल बाद, एक साल बाद जो मैंने पचास लाख रुपए का लोन लिया था मैं उसको वापस नहीं करूंगा। अब जब मैं वापस नहीं करूंगा तो बैंक जाएगा मेरे कोलेटरल के पास में। तो कोलेटरल के पास में अगर वो गया और उसने देखा कि जो शेयर्स हैं उनकी कीमत तो अब जो होता है पच्चीस लाख रुपए रह गई है, बैंक अब मेरा कुछ नहीं कर सकता। तो ये बैंक के लिए कोलेटरल एक नुकसानदायक साबित हुआ। अब बैंक के लिए कोलेटरल फायदेमंद कब साबित होगा? मान लो शेयर्स की कीमत सौ एक करोड़ हो गई तो ये बैंक के लिए फायदा हो गया। तो कोलेटरल बैंक के लिए भी जो होता है दो तरीके से प्ले, रोल प्ले करता है, एक तो नुकसान का, एक फायदे का। अब ये जो आपका ये सारी चीज़ें हो गई, ये आपकी जैसे इंटरेस्ट रेट हो गया, आपका कोलेटरल हो गया, आपके डॉक्यूमेंट हो गए, और ये सारी चीज़ें कि आप लोन को कैसे वापस करोगे, आप किश्तों में वापस करोगे, कैसे वापस करोगे, ये सारी आपस में मिला के सारी चीज़ें कहलाती हैं टर्म्स ऑफ क्रेडिट, यानी कि भैया क्रेडिट के कुछ ऐसे नियम कानून जिनको आपको फॉलो करना पड़ेगा। अब मैं इतनी देर से क्रेडिट क्रेडिट चिल्ला रहा हूँ, तो क्रेडिट के कितने सोर्सेस हैं इंडिया में? सबसे पहला सोर्स है आपका formal source of credit in India. Formal source में कौन आता है भैया? ये आ गए हमारे बैंक। तो फॉर्मल सेक्टर जो लोन्स होते हैं वो आपके बैंक से दिए जाते हैं, या तो आप किसी कॉर्पोरेटिव से ले सकते हो। अब अगर आप बैंक से लोगे लोन तो जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो इनको सुपरवाइज करता है। आपको अगर लोन लेना है तो आप फॉर्मल सेक्टर के ही पास जाओ, क्योंकि वहां पे आपका इंटरेस्ट रेट जो होता है वो कम होता है और जो होता है आपका रिटर्निंग टाइम जो होता है वो ज़्यादा होता है, तो उससे आपका जो लोन है उससे आपको फ़ायदा होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। क्यों इनका इंटरेस्ट क्यों कम होता है? क्योंकि इनको reserve bank of India supervise कर रहा होता है। बैंक को जो भी आप लोन बैंक देता है, जिसको भी लोन देता है, उसके सारे डॉक्यूमेंट बैंक को आरबीआई के पास में सबमिट करने होते हैं और बताना होता है कि वो किसको लोन दे रहे हैं, कितना इंटरेस्ट ले रहे हैं और जो होता है कितने टाइम के लिए वो दे रहे हैं। तो फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट है इंडिया में आपके बैंक और आपके कॉर्पोरेटिव्स। कॉर्पोरेटिव से ये भी अगर आप लोन लोगे उनको भी आरबीआई जो होता है मॉनिटर करता है। दूसरा अगर मैं बात करूं, दूसरे हैं आपके इनफॉर्मल इनफॉर्मल दूसरे हैं आपके, मैं भी रामलाल बन जाता हूं यार कभी कभार, सॉरी फॉर दैट। दूसरे हैं आपके इनफॉर्मल सेक्टर लोन। इनफॉर्मल में आते हैं आपके मनी लेंडर्स। मनी लेंडर्स यानी कि भाई आपके ज़मींदार हो गए, वो क्या करते हैं, वो अगर आपको लोन देते हैं तो उन पे कोई भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन का जोर नहीं है, जैसे कि आरबीआई है हो गई, कोई भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन का जोर नहीं है जो उन पे दबाव डाल सके कि आप इंटरेस्ट रेट कम रखो, आप जो होता है आ, ज़्यादा टाइम के लिए लोन दो, आप जो होता है लोन का पीरियड बढ़ा दो, आप जो होता है ज़्यादा इंटरेस्ट मत रखो, ये उनके ऊपर कोई भी नहीं है।
तो अगर आप जो होता है लोन को वापस करने में असमक्ष होते हो, आप वापस नहीं कर पाते हो, तो वो किसी भी अनफेयर मीन से आपसे लोन, अपना पैसा वो वापस कर सकते हैं। तो अगर मैं बात करूँ फॉर्मल और इनफॉर्मल क्रेडिट में, तो जो फॉर्मल सेक्टर है वो काफ़ी कम है इंडिया में, हाफ आप about half of the total credits है इंडिया में, और जो आपका बाकी का आधा है वो आपका इनफॉर्मल सोर्सेज से आता है। क्रेडिट, अबे जिसको क्रेडिट नहीं समझ में आ रहा, क्रेडिट यानी लोन, ठीक है। तो इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा सुधारने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर जो होता है, जो पुअर है, जो काफ़ी ज़्यादा गरीब लोग हैं, अगर वो लोन लेते हैं तो उनको लोन चीपर पड़ना चाहिए, लोन पे उनको ज़्यादा इंटरेस्ट रेट नहीं पड़ना चाहिए। तो अगर ये सारी चीज़ें उनको चाहिए हैं तो उनको फार्मल सोर्स से ही क्रेडिट लेना चाहिए, फार्मल सोर्स से ही उनको लोन लेना चाहिए। अब जो होता है आपके, अगर ये जो बैंक है, ये अगर मैं बात करूँ इंडिया में, इंडिया में बैंक जो होता है बहुत कम इलाकों में मौजूद है, बहुत ही गाँवों में तो मान लो बैंक है ही नहीं, बहुत सारे ऐसे गांव हैं जहाँ पे बैंक है ही नहीं। तो वहाँ पे लोग क्या करते हैं, वहाँ पे लोग बनाते हैं self help groups, S H G. S H D. Self help group क्या होते हैं भैया? सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं कि देखो भैया, जो आपके गरीब लोग हैं, जो बहुत ही ज़्यादा पिछड़े गाँवों में रहते हैं, वो मेनली डिपेंड होते हैं आपके इनफॉर्मल सोर्सेज ऑफ क्रेडिट पे, क्योंकि भैया वहाँ पे जो होता है बैंक मौजूद नहीं है, और जो होता है वहाँ पे बैंक अगर हैं भी तो काफ़ी ज़्यादा मतलब ये कागजी कार्रवाई हो गई और कोलेटरल हो गया। अब वो लोग गरीब लोग हैं, उनके पास कोलेटरल है ही नहीं, तो उन्हें तो बैंक से लोन मिलेगा ही नहीं। तो इन सारी डिफ़िकल्टीज़ को अगर इनको उभर इन सारी डिफ़िकल्टीज़ को इनको हटाना है तो इन लोगों ने सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को क्रिएट करना चालू करा। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स क्या है, ये मतलब कुछ पंद्रह से बीस मेंबरों का एक ग्रुप होता है गांव में, मेनली इसको औरतें ही चलाती हैं। ये लोग क्या करते हैं, ये लोग आपस में जुड़ते हैं, आपस में बैठते हुए हैं और अपनी सेविंग्स करना चालू करते हैं। सेविंग्स यानी अपना जो कमाई है उसका कुछ परसेंट ये लोग जो होता है, हर इंसान, जैसे मैं मान लो जो होता है मैं एक सेल्फ हेल्प ग्रुप का हिस्सा हूँ, तो मैं मैं जो होता है पचास हज़ार रुपये कमाता हूँ महीने में, तो मैं पचास हज़ार में से जो होता है पाँच हज़ार रुपये सेल्फ हेल्प ग्रुप के डोनेशन एरिया में मैं जो होता है अपनी सेविंग सेव कर दूँगा। तो वहाँ पे अगर मुझे ज़रूरत पड़ती है तो मैं वहाँ से अपने पैसे ले सकता हूँ और मुझे और लोगों के भी पैसे मिल जाएंगे, और मुझे ये प्रॉमिस करना होगा कि हाँ मैं ये पैसे वापस करूँगा। तो ऐसे करके सेल्फ हेल्प ग्रुप्स अपनी खुद की मदद करते हैं, अपनी खुद की, ये सेल्फ हेल्प है अपनी खुद की, क्योंकि वो लोग किसी भी मनी लेंडर के पास नहीं जाते हैं। पंद्रह से बीस औरतें इकट्ठा होकर अपनी जो होता है पैसे में से थोड़ी थोड़ी सेविंग करती हैं, और अगर किसी को ज़रूरत होती है उसको वो पैसा दे दिया जाता है, काम होने के बाद में उसको वो पैसा सेल्फ हेल्प ग्रुप के डोनेशन एरिया में वापस करना होता है।
इनकी क्या एडवांटेजेस है सेल्फ हेल्प ग्रुप की? देखो भैया, सबसे पहले तो जो इनमें बोरोवर्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा जो अगर क-, गरीब एरिया से आ रहे हैं उनके पास पहली बात तो कोलेटरल है नहीं, तो वो बैंक से लोन नहीं ले सकते। इस प्रॉब्लम को सबसे पहले ये सॉल्व कर सकता है। और आप लोन ले सकते हो काफ़ी ज़्यादा अलग अलग पर्पसेस के लिए। मान लो मेरे बेटे की तबीयत ख़राब है, मेरे घर में कोई प्रॉब्लम है, मुझे घर सही करवाना है, मुझे जो होता है खेती चेक करनी है, मुझे ये करना है, मुझे बिजनेस करना है, और काफ़ी ज़्यादा कम इंटरेस्ट रेट में वहाँ से आपको लोन मिल जाएगा। और जैसे कि आपकी जो रूरल हैं वो काफ़ी ज़्यादा विलेज एरिया में है, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, आपकी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इनमें आपकी वुमेंस ही होती हैं मेनली। आपके जो होता है वुमेंस होती हैं, तो वुमेंस भी एक तरीके से आपकी सेल्फ रिलायंट हो रही हैं फाइनेंशियली। और इन जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं इनमें रेगुलर मीटिंग्स होती हैं, रेगुलर मीटिंग्स, बिल्कुल रेगुलर मीटिंग्स होती हैं इनकी। क्या भैया अब इतने जो होता है हमारे पास में डोनेशन आ गया, अब जो होता है हमारे हेल्प जो हमारा ग्रुप है इसका टोटल अमाउंट पचास हज़ार हो गया, इसका टोटल अमाउंट एक लाख रुपए हो गया। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब जब ये रो-, जो होता है रेगुलर मीटिंग्स होती हैं, आपस में लोग बैठते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा सोशल इश्यूज़ की भी बात हो जाती है। जैसे कि अगर किसी के घर वाले परेशान कर रहे हैं तो जो होता है उस पे भी दूसरे लोग उसकी मदद कर सकते हैं, हेल्थ पे बात होती है, खान पान पे बात होती है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इनके एडवांटेजेस हैं। ये जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं ये मेनली रूरल एरियाज में ही बनते हैं, इनको याद रख लेना। और हाँ, ये लोग अगर एक लाख से ऊपर, या अभी मुझे सही याद नहीं आ रहा है, एक लाख यानी दो लाख का कुछ है, अगर ये उस मार्क को क्रॉस कर लेते हैं तो फिर इनको बैंक से भी अप्रूवमेंट मिल जाता है, फिर इनको बैंक से भी हेल्प मिलने लगती है। उसका भी कुछ रूल है, वो आप जो होता है एनसीईआरटी में देख सकते हो, मुझे सही में याद नहीं आ रहा है, एक लाख यानी दो लाख ऐसी कुछ है, उस मार्क को इनको क्रॉस करना होता है, उसके बाद में इनको बैंक से भी मदद मिलने लगती है। तो जनाब यहाँ पे होता है आपका चैप्टर खत्म। उम्मीद कर life lines of national economy. सबसे पहले तो रामलाल, अब इस जो चैप्टर की सोल है वो इसकी हेडिंग में छुपी हुई है, इसके टाइटल में छुपी हुई है। वो टाइटल को समझते हैं, उसको एनालाइज करते हैं। Life lines of national economy, national economy की लाइफ लाइन। नहीं, मैं तुम्हारी लाइफ लाइन की बात नहीं कर रहा हूं जो तुम जिसके पीछे लट्टू रहते हो, मैं नेशनल इकोनॉमी की लाइफ लाइन की बात कर रहा हूं। नेशनल इकोनॉमी की लाइफ लाइन, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में जो कि आपकी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज थी उसमें भी हमने ये पढ़ा था कि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज हमारी इकोनॉमी की रीढ़ की हड्डी है, हमारी इकोनॉमी की जो मजबूती है वो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज से होती है। ऐसे ही इस चैप्टर में हमारी ट्रांसपोर्ट सेक्टर के बारे में बात की गई है, ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन के बारे में बात की गई है। तो भैया हम तो नेशनल इकोनॉमी की बात कर रहे हैं तो उसमें ट्रांसपोर्ट सेक्टर कहां से आया? जैसे कि नेशनल इकोनॉमी में मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, ऐसे ही नेशनल इकोनॉमी में ट्रांसपोर्ट सेक्टर का भी बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन है। इसमें मेनली आपकी वाटरवेज आती हैं, आपकी एयरवेज आती हैं, आपकी रेलवेज आती हैं और आपकी रोडवेज आते हैं। तो ये जो आपके चार सेक्टर्स हैं ये मेनली मिलके बहुत ही बड़ा आपका अमाउंट को कंट्रीब्यूट करते हैं किसी भी देश की। मैं स्पेसिफिकली इंडिया की बात नहीं कर रहा हूं, मैं किसी भी देश की नेशनल इकोनॉमी की बात कर रहा हूं। तो ये चार चीजें मिलकर आपकी इंडिया की या आपकी वर्ल्ड की नेशनल इकोनॉमी की बहुत ही बड़ी कंट्रीब्यूशन करते हैं, बहुत ही बड़ा उसको सपोर्ट देते हैं, बहुत ही बड़ी उसकी एक लाइफलाइन है। तो हमने अभी बात करी ट्रांसपोर्ट सेक्टर की, तो इंट्रोडक्शन करते हैं अपने चैप्टर का। सबसे पहले बात करते हैं ट्रांसपोर्ट की। ट्रांसपोर्ट क्या होता है? What is transport Ramlal, what is transport Sakharam? चलो सुनो ध्यान से, बहुत ही हंड्रेड परसेंट कॉन्सेंट्रेशन चाहिए, बिल्कुल इधर उधर नहीं देखना। चलो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कॉन्सेंट्रेशन। ट्रांसपोर्ट क्या होता है? वो जो अमेज़न वाला इंसान आपके घर पे पार्सल लेके आता है, वो जो फ्लिपकार्ट वाला इंसान आपके घर पे पार्सल लेके आता है, वो जो जोमेटो वाला इंसान आपके घर पे पार्सल लेके आता है, वो ट्रांसपोर्ट है। अब वो ट्रांसपोर्ट में आप कुछ भी मंगा सकते हो, वो पार्सल में कुछ भी हो सकता है, आपकी किताब हो सकती है, आपकी सब्जी हो सकती है। हाँ, हमें पता है आजकल तो महा आलसी इंसान हो गए, तुम अमेज़न से भी सब्जी ऑर्डर करने लगे हो। तो वो सारी चीज़ें आपकी ट्रांसपोर्ट में आती हैं। वो मूवमेंट ऑफ गुड्स, वो जो होता है एक जगह से दूसरी जगह तक सामान पहुंचाना, वो आपकी ट्रांसपोर्ट में आता है। ट्रांसपोर्ट में सिर्फ ये मूवमेंट नहीं आता है, मूवमेंट कराने वाले लोग वो आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। अमेजॉन एक सर्विस प्रोवाइडर है, जोमेटो एक सर्विस प्रोवाइडर है, फ्लिपकार्ट एक सर्विस प्रोवाइडर है। ये सारी चीज़ें आपकी मिलकर ट्रांसपोर्ट सेक्टर को बनाती हैं। ट्रांसपोर्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डोमेन है पूरी दुनिया के अंदर। तीन मेनली जो इंपॉर्टेंट डोमेन्स हैं उनमें से एक आता है आपका ट्रांसपोर्ट। इसको हम मेनली क्लासीफाई करते हैं, यानी कि आपके जो मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट हैं इनको हम मेनली क्लासीफाई करते हैं तीन में, जो कि है आपकी लैंड, वाटर एंड एयर। अब इन लैंड, वाटर एंड एयर को हम लोग इन डिटेल पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर। तो लैंड के अंदर हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे आपकी रोडवेज, फिर उसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे आपकी रेलवेज, फिर हम लोग पढ़ेंगे आपकी पाइपलाइंस। और वाटर के अंदर हम लोग आपकी इनलैंड वाटरवेज पढ़ेंगे और आपकी ओवरसीज वाटरवेज पढ़ेंगे। एयरलाइंस में हम लोग डोमेस्टिक एयरलाइंस और आपकी इंटरनेशनल एयरलाइंस के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए भाई अब बात चालू कर लेते हैं हमारी लैंड ट्रांसपोर्ट से, जिसमें सबसे पहले हमारा टॉपिक रहने वाला है रोडवेज। रोडवेज इंडिया आपका बहुत ही ज्यादा लार्जेस्ट कंट्री है आपकी रोड नेटवर्क में। अगर मैं बात करूं, इंडिया बहुत ही ज्यादा लार्ज है, अबाउट 54.7 लाख किलोमीटर की हमारे देश में रोड नेटवर्क है। और ये जो नो रोड नेटवर्क है इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है रेल नेटवर्क के ऊपर। इनका कंपटीशन एक तरीके से इनका जो कॉम्पिटिटर है वो रेल है। क्यों ऐसा, क्यों ऐसा, क्या चीजें हैं, कौन से इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से रोडवेज की इंपॉर्टेंस ज्यादा है रेलवेज के ऊपर? बात समझाओ सर। देखो सबसे पहली बात, तुम अपना भी दिमाग लगा सकते हो कि रोड में जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है वो काफी कम आती है। अब रेल में क्या होता है, रेल में पहले नीचे गिट्टियां बिछानी पड़ती, फिर उसके ऊपर सीमेंटेड स्लैब्स रखे जाते हैं, फिर उसके ऊपर जाके पटरी बिछती है, फिर उसके ऊपर मालगाड़ी या जो होता है ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी वाली ट्रेन दौड़ती है। अब रोड क्या है, रोड तो तुम जहां चाहो वहां बिछा लो। तो जो होता है काफी ज्यादा ज्योग्राफिकली आप हार्डर रीजन्स में भी तो बिछा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे ये माउंटेन ले लो, यहाँ पे भी तो आप रोड को बिछा सकते हो आसानी से। हिमालयन रीजन में हमारी, हमारा इंडिया वैसी बायोडाइवर्सिटी रिच कंट्री है, तो हिमालयन रीजन में जहां पे काफी ज्यादा ऊबड़ खाबड़ टेरेन है, कहीं पे स्लोप है, कहीं पे घाटी है, तो वहां पे भी आपका रोड नेटवर्क आसानी से बिछ सकता है। और यही बात है कि आपका जो रोड नेटवर्क है वो हायर ग्रेडियंट्स ऑफ स्लोप पे भी आप आसानी से उससे चढ़ सकते हो। अब मतलब क्या है भैया, ये हायर ग्रेडियंट ऑफ स्लोप्स क्या है, देखो ध्यान से सुनो। फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा फ्रिक्शन के बारे में, फ्रिक्शन कुछ नाम की चीज पढ़ी होगी रामलाल ने। तो फ्रिक्शन क्या कहता है कि आप रोड पे अगर आपके पास में पचास डिग्री तक का भी स्लोप है तो आप रोड से आराम से उसको क्लाइंब कर सकते हो, ठीक है, लेकिन रेल से नहीं कर सकते, रेल आपकी जो होता है पलट जाएगी तुरंत। तो रोड बेस का एक ये बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसका जो ट्रांसपोर्ट है वो काफी ज्यादा इकोनॉमिकल है, मतलब कि जो होता है टेक्निकल प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी आपको। और आपकी डोर टू डोर सर्विस है, आप क्या रेलगाड़ी तुम्हारे घर के सामने से निकलती है? अरे नहीं सर, क्या बात कर रहे हो, हमारे हमारे घर के पीछे से निकलती है। अबे रामलाल, चलो तो ये सारी आपकी जो इंपॉर्टेंस है, ये रोड की इंपॉर्टेंस है बहुत ही ज्यादा। इसकी यही सारे फैक्टर्स की वजह से आपकी रोड की इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा बढ़ गई है। और हाँ, जो आपकी रेलवेज हैं उन रेलवे स्टेशंस के बीच में भी ये रोड आपकी लिंक को बिठाता है, ठीक है। चलें सर, हाँ सर चलते हैं। तो इंडिया में आपकी जो होता है रोड को क्लासिफाई करा गया है सिक्स क्लासेस में अकॉर्डिंग टू their capacity. उनकी कैपेसिटी क्या है कैरिंग करने की, उस हिसाब से उनको क्लासिफाई करा है। नंबर वन है आपका गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवेज। ये जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवेज है ये इंडिया की चार टॉप मेट्रोपॉलिटन सिटीज को कनेक्ट करता है, जिसमें आपकी दिल्ली आती है, कोलकाता आता है, चेन्नई आती है, मुंबई आती है। ये जो हाईवेज है इनको मिली, बस तुम्हें इसमें दो ही बातें याद रखनी है कि इनको कौन कौन सी, ये जो हाईवे है आपका गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे, ये कौन कौन सी सिटीज को कनेक्ट करता है, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, मुंबई। इस हाईवे को कौन सी अथॉरिटी मैनेज करती है? N H A I, National Highway Authority of India. तुम जब जाते होगे रोड पे तुमने बोर्ड भी देखे होंगे, National Highway Authority of India के तुमने बोर्ड भी देख रखे होंगे। नंबर दो पे आते हैं आपके नेशनल हाईवेज। नेशनल हाईवेज आपके ट्रंक रोड्स होते हैं जिनको आपका C P W D, Central Public Works Department इनको संभालता है। ये आपके फॉर एग्जाम्पल के तौर पे इसमें जो आपको याद करना है वो है आपका नेशनल हाईवे नंबर वन, शेर शाह सूरी मार्ग जिसको कहते हैं। ये दिल्ली और अमृतसर के बीच में ये आपका लिंक करता है दिल्ली और अमृतसर को, तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेशनल हाईवेज में तुमको दो ही बातें याद रखनी है, इनको कौन मैनेज करता है? C P W D, Central Public Works Department, ठीक है। इसमें तुम्हें नेशनल हाईवे नंबर वन का नाम जरूर याद होना चाहिए, शेर शाह सूरी मार्ग। किस किस सिटीज को लिंक करता है? दिल्ली और अमृतसर को ही लिंक करता है। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवेज के बाद में तुम्हें क्या बात याद रखनी है रामलाल, इसके बारे में तुमको यह बात याद रखनी है कि जो होता है ये आपकी इंडिया की टॉप फोर मेट्रोपॉलिटन सिटीज को कनेक्ट करता है आपस में, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, मुंबई, ठीक है। इनको कौन मैनेज करता है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवेज को? N H यानी कि national highway authority of India. Next है आपका स्टेट हाईवेज। स्टेट हाईवेज यानी कि जो आपकी स्टेट कैपिटल्स को डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स के साथ में लिंक करता है, इनको आपका एसपीडब्ल्यूडी यानी कि स्टेट पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट संभालता है। इसको हम लोग जनरली पीडब्ल्यूडी भी कह देते हैं, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, लेकिन इसकी फुल फॉर्म है आपकी state public works department. Okay, इसमें कंफ्यूज मत होना कि हाँ इनको कौन संभालता है, पीडब्ल्यूडी या एसपीडब्ल्यूडी, बात दोनों एक ही है। एस हटा दो, एस को लात मार के फेंक दो, ठीक है, लेकिन बात वही है। स्टेट हाईवेज के बारे में तुमको बस इतना से याद रखना है कि कैपिटल जो आपकी स्टेट कैपिटल है उनको लिंक करते हैं डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स के साथ में। फॉर एग्जाम्पल तुम जहाँ रहते हो वहाँ पे कोई डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर होगा तो उसका एक हाईवे होगा। ओके, अब नेक्स्ट हमारे आते हैं हमारे बॉर्डर रोड्स। बॉर्डर रोड्स को सबसे जो अलग ऑर्गेनाइजेशन है इसके लिए, जिनको हम बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, ये इन रोड्स की जो होता है कंस्ट्रक्शन करती है और इनको मेंटेन करके रखती है। इनको जो आपकी बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन है इसको नाइनटीन सिक्सटी में इसको स्टैब्लिश किया गया था इन रोड्स की स्ट्रेटेजिक डेवलपमेंट के लिए, और आज भी आज के ज़माने में भी इन रोड्स की स्ट्रेटेजिक डेवलपमेंट चल रही है। बिल्कुल बढ़िया तरीके से रोड होते हैं ये, हैवी ड्यूटी व्हीकल्स को कैरी करने के लिए मेनली बनाए बनाए जाते हैं। अगर देखो बॉर्डर रोड्स की सिग्निफिकेंस क्या होती है, इनके लिए अलग ऑर्गेनाइजेशन क्यों बनाई गई, अगर ये सीबीएसई क्वेश्चन पूछती है तो एचओटीएस क्वेश्चन में आ सकता है, हॉट्स क्वेश्चन में क्या पूछेगी वो वो ये पूछेगी कि बॉर्डर रोड्स के लिए स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन क्यों बनाई गई। देखो बहुत ही सिंपल सा इसका आंसर है कि बॉर्डर रोड्स जो होता है वो हैवी ड्यूटी व्हीकल्स को कैरी करने के लिए बनाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आर्मी के टैंक्स हो गए, आर्मी की जो होता है आर्टिलरी हो गई, इन सबको कैरी करने के लिए बनाए जाते हैं और इनकी मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत ज़्यादा हाई आती है, तो इनको सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा बनाई गई बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन इनको मेंटेन करती है और इनका स्ट्रेटेजिक डेवलपमेंट भी होता है और आज के टाइम पे भी इनका स्ट्रेटेजिक डेवलपमेंट चल रहा है। अब हम बढ़ते हैं आपकी अदर रोड्स की तरफ। तो अदर रोड्स जो आपकी रूरल एरियाज में आती हैं, इनको जो आपकी इनका मेन काम होता है कि एक विलेज से दूसरी विलेज को जो होता है कनेक्ट करना। ओके, ये सारी चीज़ें हैं। तो इनको मेनली आपकी प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत इनको जो होता है बनाया जाता है। लेकिन आज हमारे जो आता है इस डिस्ट्रिक्ट रोड्स आते हैं तो ये आपके डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स को कनेक्ट करते हैं और ये इनको मेंटेनेंस कॉस्ट इनकी जो होता है जिला परिषद द्वारा मेंटेन इनको किया जाता है। तो ये आपका पूरा फ्लो चार्ट बन गया होगा आपकी स्क्रीन पे, एनिमेशन वालों तो सही से बना दिया करो यार, ठीक है। तो ये आपका पूरा फ्लो चार्ट आपको दिख रहा है आपकी स्क्रीन पे। इनमें हम लोग सबसे पहले हम लोगों ने बात कर रखी है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवेज के बारे में। तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवेज में तुमको दो ही बातें याद रखनी है। ये जो होता है आपकी इंडिया की चार मेट्रोपॉलिटन सिटीज को कनेक्ट करते हैं, जिनमें आपकी दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और मुंबई आती है। ये इन हाईवेज को यानी कि गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवेज को कौन सी अथॉरिटी मैनेज करती है? National highway authority of India. Number दो पे आते हैं आपके नेशनल हाईवेज। नेशनल हाईवे को सीपीडब्ल्यूडी यानी कि सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट इनको मैनेज करता है। नंबर वन आपका नेशनल हाईवे नंबर वन कौन सा है? शेर शाह सूरी मार्ग, ये आपकी दिल्ली और अमृतसर के बीच में है। नंबर तीन पे आते हैं आपके स्टेट हाईवेज। स्टेट हाईवेज जो रोड्स के स्टेट कैपिटल्स को डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स के साथ में कनेक्ट करते हैं। स्टेट कैपिटल कर रखी है आपकी बॉर्डर रोड्स की। बॉर्डर रोड्स को कौन मैनेज करता है भैया बताओ Ramlal, in the comment section बताओ जल्दी से। सर इतनी जोर से चिल्लाते हो, नहीं रामलाल जल्दी से कमेंट वमेंट भी कर दिया करो तुम लोग। अगर अगर तुम लोग हाँ पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना चैनल को, और वीडियो को लाइक भी कर देना अगर अच्छी लग रही है तो। बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है तुम लोगों के लिए। और हाँ कुछ बड़ा प्लान हो रहा है, जल्द ही अनाउंस करेंगे उसको। फिलहाल आते हैं आपके टॉपिक पे, बॉर्डर रोड्स। बॉर्डर रोड्स को बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन इनको कंस्ट्रक्ट करती है, इनको मेंटेन भी करती है। इस बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन को 1960 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। ओके, बस इससे ज़्यादा इसमें से कुछ नहीं पूछा जाएगा। और हाँ, जो आइंस्टीन बच्चे सोच रहे हैं कि सर जो होता है पूरी बात नहीं पढ़ा रहे, भैया मैं पूरी बात पढ़ा रहा हूँ, मैं कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ नहीं बता रहा हूँ, इसलिए तुमको लग सकता है कि सर ने आधी बात बताई नहीं। मैंने जो होता है दस साल के सीबीएसई के सैम्पल पेपर्स को पूरा एनालाइज कर रखा है, उसके बाद ये वीडियो बना रहे हैं, तो इसमें पूरी बात है, कोई भी इसमें बात छोड़ी नहीं गई है। अदर रोड्स की बात करते हैं, ये आपके रूरल रोड्स है, इनको प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत इनको स्टैब्लिश किया जाता है। फिर हम लोग आते हैं आपके डिस्ट्रिक्ट रोड्स पे, इनको जो होता है मेनली जिला परिषद मेंटेन करता है, और ये डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स को एक दूसरे के साथ में लिंक करते हैं। बड़ा ही लॉजिकल चीज है, इसमें कोई भी हाई हत्या वाली चीज नहीं है, कोई भी जो होता है ज्यादा परेशान होने वाली चीज नहीं है। मेरा यकीन करो इस चैप्टर से बहुत ही प्यारे प्यारे से बहुत ही बच्चे से क्वेश्चन इससे चैप्टर से पूछे जाएंगे, ज्यादा हाई लेवल के क्वेश्चन इससे नहीं आ सकते हैं। ओके चलो, रोड को अगर आप क्लासीफाई करना चाहो, एनसीईआरटी ने कर रखा है, हाँ एनसीईआरटी ने कर रखा है, मेटल रोड और अनमेटल रोड। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे ये अदर रोड्स वाला एग्जाम्पल देखो, अदर रोड्स पे जो फोटो पड़ी है ये आपका अनमेटल रोड है, यानी कि ये कच्चा रोड है, कच्चा रोड है। बाकी जितने हैं वो सब मेटल रोड है, ठीक है। मेटल रोड्स ये आपके सीमेंट से बनते हैं, कंक्रीट से बनते हैं, और इनमें कभी कभार विटामिन का भी इस्तेमाल किया जाता है। अनमेटल रोड्स आपके मेनली गाँवों में मिलेंगे आपको, खरंजा जिनको कहते हैं, जो गाँव से हो समझ गए होगे खरंजा, और कच्चे कच्चे रास्ते जिनको कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो होता है एनसीईआरटी का एक क्लासिफिकेशन है, फिलहाल इन पे कभी क्वेश्चन पूछा नहीं गया है। अगर हाँ पूछा गया तो what is definition of metal road. Metal roads यानी कि वो रोड जिनको आपके सीमेंट और कंक्रीट से बनाया जाता है। अनमेटल रोड, अनमेटल रोड्स यानी जिन पे जो होता है गवर्नमेंट का दया दृष्टि नहीं पड़ी, वो अनमेटल रोड्स हैं, ठीक है। ओके चलो, तो ये हमारा रोडवेज हुआ खत्म भैया, एकदम हाई लेवल पूरा फ्लो चार्ट के साथ में खत्म कर दिया है आपका रोडवेज। चलो भैया अब आते हैं हमारी रेलवेज के ऊपर। सर जी रेलवेज, हाँ सर बताओ। रेलवेज आपका प्रिंसिपल मोड है आपका ट्रांसपोर्टेशन के लिए, जिनमें आपके लॉन्ग गुड्स मतलब बल्कि गुड्स, बल्कि गुड्स बहुत ही भारी चीज़ों को ये ट्रांसपोर्ट करते हैं बहुत ही लंबे डिस्टेंस तक। फॉर तुम एग्जांपल करो, कश्मीर से कन्याकुमारी तक रेल चलती है। ओके, तो ये बहुत ही लार्ज डिस्टेंसेस के लिए बहुत ही हैवी लोड को ये ट्रांसपोर्ट करती हैं। अगर मैं ट्रांसपोर्ट मैं, मैं ट्रांसपोर्टेशन में हूँ, अरे तुम पैसेंजर में मत चले जाना, अरे सर बुलेट ट्रेन तो जो होता है वो हमको ट्रांसपोर्ट करती है, हाँ पता है तुम भी बहुत भारी हो, ठीक है। तो मैं ट्रांसपोर्ट सेक्टर की मेनली बात कर रहा हूँ, मैं मजाक से हटके मैं ट्रांसपोर्ट सेक्टर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ट्रांसपोर्ट सेक्टर में ये बल्कि गुड्स, बहुत भारी भारी, कोई बहुत बड़ी भारी मशीनें हैं, बहुत भारी भारी चीज़ें हैं, वो इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स हैं, तो उनको ये ट्रांसपोर्ट करती हैं बहुत ही लंबे डिस्टेंसेस तक, जैसे कि लखनऊ से लेके दिल्ली, दिल्ली से लेके मुंबई, मुंबई से लेके दिल्ली, दिल्ली से लेके बहुत आगे आगे तक, जैसे दिल्ली से गुजरात तक, गुजरात में जाती है मेनली आपकी ये ट्रांसपोर्ट होके, ओके। और रेलवे सेक्टर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी इंडियन इकॉनमी में, बहुत जीडीपी का अप्रॉक्स ट्वेल्व टू थर्टीन परसेंट रेलवे से आता है अगर मैं सही हूँ तो, ठीक है। और इनमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें भी हैं रेलवेज़ में, जैसे कि जो होता है आपकी ब्रिजेस की कंस्ट्रक्शन काफ़ी ज़्यादा महंगी पड़ती है, जो आपकी रिवर्स होती हैं उनके ऊपर ब्रिजेस जब कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं तो उनमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत भी आती है और काफ़ी ज़्यादा महंगी भी पड़ते हैं। और जो आपके हिली एरियाज़ हैं उनमें आपके रेलवे ट्रैक्स जल्द जल्दी पहली बात तो बिछाए नहीं जाते हैं, और अगर बिछाए जाते हैं तो उनमें काफ़ी ज़्यादा आपको टनल्स बनानी पड़ती हैं, उसमें बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आती है। और जो आपका हिमालयन माउंटेन रीजन है वो कि वो तो है ही अनफेवरेबल आपकी रेलवेज़ के लिए, तो वहाँ पे मेनली इनकी कंस्ट्रक्शन अगर होती नहीं है फ़िलहाल, तो अगर होती है तो काफ़ी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मतलब समझ रहे हो टेक्निकल इशू आता ही है। टेक्निकल इशू समझ गए होगे, अगर नहीं समझे हो तो तुम रामलाल हो, ठीक है, ओके। और आपका जो अगर जैसे मैं कहूँ आपका थार डेजर्ट है आपका राजस्थान में, तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इनको डिफिकल्ट होता है। अच्छा, अब कुछ बच्चे अगर क्यूरियस हो तो तुमको एक क्वेश्चन आ सकता है, भैया एक बात बताओ यार, हमने ये तो सुना कि माउंटेन में ए, मतलब पहाड़ में आप रेलवे को बिछा नहीं सकते, राजस्थान में तो एकदम फ्लैट रोड है, मतलब फ्लैट एरिया है, ठीक है, प्लेन है राजस्थान, तो वहाँ पे क्यों नहीं बिछा सकते? वो वहाँ पे कुछ नहीं है, रेत है उसके ऊपर आपकी अब नॉर्मल बिछा दो। देखो जो रेत होती है वो हवा चलने से मूव करती है, एक एरिया से दूसरे एरिया तक रेत मूव करती है। तो जब रेत मूव करती है होता क्या है कि रेलवे की पटरी के ऊपर भी रेत आ जाएगी, रेलवे की पटरी के ऊपर भी रेत आ जाएगी, और अगर उसके ऊपर रेल आई तो खत्म, टाटा बाय बाय गया, ये वाली स्थिति होती है। और इसलिए दुबई ने अपनी जो रेलवेज चलाई हैं उनमें उन्होंने नीचे जो होता है प्रेशर पंप्स लगा रखे हैं, जिससे कि दिन में अगर रेल एक बार गुजरे तो वो नीचे से सारी रेता को साफ करती हुई चले, ओके। तो ये आपका मेनली एक वजह है जिसकी वजह से आपकी डेजर्ट में रेलवेज को नहीं बिछाया जाता है। तो रेलवेज के बारे में आपको सिर्फ इतना ही बात याद करनी है कि ये मेनली जो आपकी अगर ट्रांसपोर्टेशन में बात करी जाए तो ये प्रिंसिपल मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है फॉर कैरिंग ह्यूज गुड्स, लॉन्ग डिस्टेंसेस के लिए। एंड इनमें कुछ दिक्कतें भी हैं, जैसे कि इनकी जो कंस्ट्रक्शन ऑफ ब्रिजेस है across the river that cost very high and in the hilly terrains of the peninsular region, अगर मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ, रेलवे ट्रैक्स को काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती है इनमें बिछाने में। And in the Himalayan mountain regions, अगर मैं हिमालयन माउंटेन रीजन्स की बात करूँ तो वहाँ पे तो फिलहाल इनकी सारी जो कंडीशंस है वो अनफेवरेबल हैं और काफ़ी ज़्यादा इसमें इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ भी लगती हैं, मतलब उनका काफ़ी ज़्यादा लैक होता है, उनमें बहुत ज़्यादा नुकसान भी होता है। देखो हिमालयन में अगर तुमको बिछाना है ना तो तुमको बहुत ज़्यादा टनल्स बनानी पड़ेंगी, तुमको बहुत ज़्यादा ब्रिजेस का कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा, बहुत सारे पहाड़ों के बीच को बीच में से तुमको रास्ता निकालना पड़ेगा, तो उसको बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। और आपके सैंडी प्लेन्स यानी कि थार डेजर्ट में भी इसको नहीं बिछाया जा सकता। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं आपकी पाइपलाइंस के बारे में। तो पाइपलाइंस, पाइपलाइंस क्या है भैया? पाइपलाइंस आपकी जो पाइपलाइन नेटवर्क है ये मेनली पाइप्स को इस्तेमाल करते हैं, यूजली अंडरग्राउंड होते हैं, कभी कभार आपको ऐसे भी ये बिछे हुए दिख जाएंगे। अब इनमें ट्रांसपोर्ट क्या होता है? इनमें ट्रांसपोर्ट होता है आपका फ्लूइड, फ्लूइड जैसे कि आपका वाटर हो गया, आपका पेट्रोलियम हो गया। मेनली, मेनली जो ये बिछाए जाते हैं मेनली आपके पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के लिए ही ये इनका बिछाव किया जाता है, इनको बिछाया जाता है। अब इसमें जो होता है हम लोग मेनली बात करेंगे, मेनली बात करेंगे तीन इंपॉर्टेंट नेटवर्क्स के बारे में, उसी से क्वेश्चन बनेगा, उसके बाहर क्वेश्चन नहीं जाने वाला है। तो तीन इंपॉर्टेंट नेटवर्क हैं आपकी पाइपलाइंस के हमारी इंडिया में। Number one from oil field Assam से लेके कानपुर तक, ये आपका नंबर वन नेटवर्क है जो आपकी ऑयल फील्ड से आसाम की कानपुर तक आता है पाइपलाइन का, ठीक है। अब ऑयल फील्ड यानी कि जो होता है इसमें भी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को ही ट्रांसपोर्ट किया जाता है। नंबर दो पे आता है आपका गुजरात से लेके जालंधर तक, ये पंजाब में है, जालंधर पंजाब में। तो साल्या, साल्या अगर मैं सही प्रोनाउंस कर रहा हूँ, साल्या गुजरात में से पंजाब तक इनको ट्रांसपोर्ट किया जाता है। ये नंबर दूसरा हमारा नेटवर्क है। और नंबर तीसरा भी आपका गुजरात में है, गुजरात से लेके जगदीशपुर तक, जगदीशपुर उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है, वहाँ पे आता है ये नेटवर्क उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट नेटवर्क हैं आपकी पाइपलाइंस के, इससे बाहर नहीं जाएगा आपका क्वेश्चन। बहुत ही सिंपल है। पाइपलाइंस का इस्तेमाल मेनली आपकी फ्लूइड्स को ट्रांसफर करने के लिए किया जाता है। आप जरा सोचो, खुद के दिमाग पर जोर डालो, फ्लूइड्स क्या हो सकते हैं, क्या क्या ट्रांसपोर्ट करोगे, हैं? जो होता है ह्यूमन एक्सक्रीटर ट्रांसपोर्ट करोगे? अरे नहीं सर, वो तो हम फ्लश में बहा देते हैं, वो हमारा नीचे ट्रांसपोर्ट हो जाता है, ठीक है। अरे रामलाल सुनो, ट्रांसपोर्ट क्या करोगे सर? पेट्रोलियम ट्रांसपोर्ट करेंगे, नेचुरल गैस हो सकती है ट्रांसपोर्ट कर दें, और आप क्या क्रूड ऑयल हम लोग ट्रांसपोर्ट करें, वाटर ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, हाँ सर वाटर ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पाइपलाइंस है, इसमें कुछ नहीं है यार। मैं चैप्टर बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा चैप्टर है, बहुत प्यारा चैप्टर है।
इसमें से बहुत, मैं कह रहा हूँ बच्चे से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसलिए मैं इसको बहुत ही बढ़िया तरीके से समझा रहा हूँ, तुमको पूरा समझ में भी आ रहा होगा। आप कुछ बच्चे कहेंगे सर बहुत ज़्यादा फास्ट हो रहे हो, नहीं मैं अच्छे चैप्टर में फास्ट नहीं होता हूँ, जो अच्छा चैप्टर है उसको मैं अच्छी तरीके से पढ़ाता हूँ। लेकिन ये क्या बच्चा है यार, तो बच्चे को बच्चे की तरह पढ़ना चाहिए, ठीक है। अब ये जो हम, अब मैं ऐसा थोड़ी ना कर सकता हूँ, हमारा इंडिया है, इंडिया जो होता है पाकिस्तान के, पाकिस्तान को बच्चे की तरह ट्रीट करता है ना, अगर जो होता है फिर तो अरे राधे राधे हो जाएगी। ओके चलो, सो वाटरवेज की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है आपका waterways. Cheapest mode of transport है आपका वाटरवेज, और काफ़ी ज़्यादा सुटेबल भी है हैवी और बल्कि गुड्स को ट्रांसफ़र करने के लिए, फ्यूल एफिशिएंट है, ये इन्वायरमेंटल फ्रेंडली भी है। और क्यों, अरे सर एक बात बताओ, फ्यूल एफिशिएंट कैसे, इतने इतने भारी तो जहाज़ होते हैं, फ्यूल एफिशिएंट कैसे हो गया? जहाज़ जो होता है वो मेनली आपके आ, जो चलते हैं, मतलब जो आपकी हैवी शिप्स होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम फ्यूल इस्तेमाल करती हैं। फॉर एग्जांपल के तौर पे 100 किलो में एक हवाई जहाज़, एयरवेज का हवाई जहाज़ जो होता है वो 5 मिनट चलेगा, और 100 केजी फ्यूल में एक शिप आपका जो होता है वो करीबन 5 से 6 घंटे चलेगा, ठीक है। तो समझ सकते हो कितना ज़्यादा डिफरेंस है, 5 से 6 मिनट और 5 से 6 घंटे, तो कितना डिस्टेंस कवर होगा। तो बहुत ज़्यादा चीपेस्ट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है। अब इसमें भी वही बात आती है, जो आपकी नेशनल वाटरवेज हैं इंडिया में उनके बारे में तुमको पढ़ना है, ठीक है। नेशनल वाटरवेज इंडिया में जितने भी हैं उनके बारे में तुमको पढ़ना है, वहीं से आपका क्वेश्चन आएगा। नंबर 1 पे आता है आपका national waterway number 1। National waterway number 1 आपका जो होता है रन करता है इलाहाबाद और हाल्दिया के बीच में। ये डिस्टेंस भी तुमको अगर याद कर मिले तो याद कर लो, 1620 किलोमीटर अप्रॉक्स ऐसी है, 1621 है या 1620 है। Animators my request to you, बिल्कुल सही डिस्टेंस डाल देना, ठीक है, देख के। ओके, तो 1620 मैं फिलहाल इसको कंसीडर कर रहा हूँ, एनिमेटर्स इसको सही करके डाल देंगे आपके लिए। So national waterway number 1 Ganga river से इलाहाबाद और हाल्दिया के बीच में ये चलता है, डिस्टेंस है आपकी 1620 kilometre. National waterway number 2 की बात करता हूँ, ब्रह्मपुत्र रिवर सादिया और धबरी के बीच में ये चलता है, 890 किलोमीटर्स अप्रॉक्स इसकी डिस्टेंस है। देखो, देखो अब तुम लोग सोच रहे होगे यार सर ये क्या कह रहे हैं, मतलब एनिमेटर से क्यों कह रहे हैं कि हाँ इसको सही कर देना। मैं देखो मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं इसको पॉडकास्ट की तरह रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैं इसको जो होता है कहीं मेरे पास बुक नहीं है, मैं आराम से शांति वाले कमरे में बैठा हूँ, मैं इसको पॉडकास्ट की तरह रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बाद में इसको एनिमेट किया जाता है, तो इसलिए मैं जो होता है बाद में ये देखता हूँ कि हाँ मैंने सही बोला या नहीं बोला। ओके, तो इसलिए आप जो होता है देखो आराम से, मजा आएगा आपको। नेशनल वाटरवे नंबर 2 आपका ब्रह्मपुत्र रिवर सादिया और दाबरी के बीच में चलता है, ये 891 किलोमीटर्स अप्रॉक्स आपकी डिस्टेंस है। National waterway number 3 west coast Kerala से, जिसका स्पेसिफिक नाम कोटापुरनम कोलम ऐसी कुछ है, कोटापरनम कोलम सो, बड़ा ही अच्छा सा नाम है, केरल केरल का नाम है, तो थोड़ा प्रोनाउंसिएशन एरर हो सकता है। और चंपकरा कैनाल्स तक ये चलता है, 205 किलोमीटर तक का। ये आपका नेशनल वाटरवे नंबर थ्री है। ये जो इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ, ये जो नेशनल वाटरवेज हैं जितने, ये मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ, यानी कि इनलैंड वाटरवेज की बात कर रहा हूँ। इनलैंड वाटरवेज यानी जो इंडिया के अंदर ही हैं, इंडिया से बाहर की नहीं, वो तो बहुत हैं, वो तो लाखों में है, उसकी कहाँ बात करोगे। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ। National waterway number four, national waterway number four आपका गोदावरी और कृष्णा रिवर्स कनिंदा, ऐसी कुछ नाम है, कनिंदा पौंडीचेरी के बीच में ये स्ट्रेच करता है। 1700 1078 किलोमीटर्स का अप्रॉक्स डिस्टेंस ये कवर करता है। ये आपका स्पेसिफिक इसका स्ट्रेच है, याद रखना। नेशनल वाटरवे नंबर फोर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका स्पेसिफिक स्ट्रेच है, स्पेसिफिक स्ट्रेच, स्पेसिफिक स्ट्रेच यानी इसी से जाता है, इसका कोई और जो होता है अल्टरनेटिव रूट नहीं है। गोदावरी कृष्णा रिवर्स, गोदावरी कृष्णा रिवर से होता हुआ कनिनंदा पौंडीचेरी तक ये स्ट्रेच करता है। नेशनल वाटरवे नंबर फाइव की अगर मैं बात करूं, इसका भी स्पेसिफिक स्ट्रेच है, ब्राह्मणी रिवर और मताई रिवर डेल्टा चैनल से होता हुआ आपका ईस्ट कोस्ट कैनाल तक ये पहुंचता है। 588 किलोमीटर इसका स्पेसिफिक स्ट्रेच है। तो ये आपके नेशनल वाटरवेज नंबर हैं, आपके पांच नेशनल वाटरवेज हैं, इनके बारे में आपको याद होना चाहिए बढ़िया तरीके से। और हाँ, इसमें मैं कोई भी अपनी स्पेसिफिक ट्रिक इस्तेमाल नहीं कर सकता यार, ये डेटा है, इसको इसको मैं क्या करूं, इसको कैसे मैनिपुलेट करूं, इसमें तो बस स्पेसिफिकली तुमको याद करना है कि हाँ देखो नेशनल वाटरवे नंबर वन कहाँ से चलता है, गंगा रिवर इलाहाबाद और हाल्दिया के बीच में ये चलता है, 1621 किलोमीटर इसकी डिस्टेंस है। National waterway number two Brahmaputra river Sadiya और धाबरी के बीच में चलता है, 891 किलोमीटर इसकी स्ट्रेच है। National water number number three number three आपका वेस्ट कोस्ट कैनाल केरला से ये चलता है, Kota C K double O T A P U R M A Kota Purnam ऐसी कुछ नाम है, और उद्योग रामलाल और चंपकरा कैनाल्स तक ये जाता है, 205 किलोमीटर का इसका स्पेसिफिक स्ट्रेच है। नेशनल वाटरवे नंबर फोर आपका स्पेसिफिक स्ट्रेच चलता है इसका। देखो नंबर ऊपर पहले से लेके तीन तक जो नेशनल वाटरवेज हैं इनका कोई भी स्पेसिफिक स्ट्रेच नहीं है, ये अपना अल्टरनेटिव रूट्स को पकड़ सकते हैं। लेकिन जो national waterway number four, national waterway number five है, इनका स्पेसिफिक स्ट्रेच है। ये नेशनल वाटरवे नंबर फोर आपका गोदावरी, कृष्णा और कनिनंदा पौंडीचेरी तक ये स्ट्रेच करता है, 1700 किलोमीटर्स तक है। नेशनल वाटरवे नंबर फाइव आपका ब्राह्मरी और मताई रिवर डेल्टा चैनल से होता हुआ ये ईस्ट कोस्ट कैनाल तक जाता है, 588 किलोमीटर्स का इसका स्पेसिफिक स्ट्रेच है। अब नेशनल वाटरवेज की तो बात हो गई, अब मेजर सी पोर्ट्स की भी बात कर लेते हैं। तो सी पोर्ट्स में आपकी फॉरेन कंट्रीज के साथ में इंडिया ट्रेड करता है, तो फॉरेन कंट्रीज के साथ में ट्रेड करने के लिए आपके इंडिया के पास में 200 नोटिफाइड और बहुत सारे जो होता है नॉन मेजर्स, माइनर और इंटरमीडिएट पोर्ट्स भी हैं, और हाँ दो मेजर पोर्ट्स हैं इंडिया के अंदर, उनकी बात कर लेते हैं। मेजर पोर्ट्स की, मेजर पोर्ट्स की बात कर लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला जो आपका पोर्ट है वो इंडिपेंडेंस के बाद में डेवलप किया गया था, कनन, कनंदाल नाम है इसका, और इसको दीनदयाल पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये आपका कांच में है मौजूद और इसको इंडिपेंडेंस के बाद में सबसे पहला पोर्ट है जिसको ये डेवलप किया गया था। मुंबई, मुंबई आपका बिगेस्ट पोर्ट्स है जिन जो आपका वेल शेल्टर्ड हार्बर की कैटेगरी में आता है। इनमें जो इसका हार्बर है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया तरीके से वेल शेल्टर्ड है, बढ़िया तरीके से इसमें आपका सारा काम हो सकता है, नेचुरल, नेचुरल और बहुत बढ़िया तरीके से ये बनाया गया है। आ, मारमगांव पोर्ट है आपका गोवा में। ये आपका मेनली अगर मैं इसकी बात करूँ मारमगांव पोर्ट की गोवा में, ये आपका iron ore exporting port of India है, इसको इसी नाम से जाना जाता है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट भी रोल प्ले करता है इंडिया की आयरन ओर एक्सपोर्ट में। मैंगलोर पोर्ट है इसके बाद में आता हुआ आपका, ये आपका कर्नाटका कैटर्स में लोकेटेड है और ये भी मेनली आयरन ओर की एक्सपोर्ट करता है। उसके बाद में आपका कोची पोर्ट आता है। कोची आपका सा एक्सट्रीम अगर मैं बात करूं तो साउथ वेस्टर्न पोर्ट है, ये साउथ वेस्टर्न लोकेशन पे इंडिया की मौजूद है और लगून की एंट्रेंस पे है ये मेनली लगून। तो लगून एक स्पेसिफिक एरिया को कहते हैं, काफ़ी ज़्यादा जहाँ पे बायोडाइवर्सिटी होती है वो जंगल्स का एक स्पेसिफिक एरिया होता है। लगून की एंट्रेंस से ठीक पहले ये लोकेटेड है, आपका एक्सट्रीम साउथ वेस्ट में है ये लोकेटेड, ओके। उसके बाद में टूटीकोरिन पोर्ट है आपका, ये भी साउथ वेस्टर्न पोर्ट है। उसके बाद में Chennai oldest artificial ports of India है, ओल्डेस्ट, इसकी बात याद रख लेना, चेन्नई इंपॉर्टेंट है इसीलिए। उसके बाद में आता है आपका विशाखापट्टनम, आपका डीपेस्ट लैंड लॉक्ड और वेल प्रोटेक्टेड पोर्ट है। लैंड लॉक्ड का मतलब होता है कि चारों तरफ इसकी लैंड है तो काफ़ी ज़्यादा सेफ है, सेफ इसलिए इसको कहा गया है वेल प्रोटेक्टेड पोर्ट, ओके। उसके बाद में आता है आपका विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम अगर मैं हाँ हो गया विशाखापट्टनम। उसके बाद में आता है आपका पारादीप पोर्ट जो कि ओडिशा में है और ये भी आयरन ओर की मिली एक्सपोर्ट करता है। और उसके बाद में आपका कोलकाता का इनलैंड, इनलैंड रिवर राइन पोर्ट आता है। उसके बाद में आपका हाल्दिया पोर्ट आता है जो कि एक सब्सिड्यूडरी पोर्ट है। सब्सिड्यूडरी पोर्ट किसका? कोलकाता पोर्ट का। कोलकाता पोर्ट का ये सब्सिड्यूडरी पोर्ट है। क्यों भैया ये सब्सिड्यूडरी पोर्ट क्यों बनाया गया? अरे भैया वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रेशर हो रहा था, बहुत ज़्यादा वहाँ पे इम्पोर्ट आ रहा था, तो उसकी वजह से इन कोर्ट इन इस हाल्दिया पोर्ट को स्टैब्लिश किया गया। ओके चलो भाई अब बात करते हैं यार हमारी एयरवेज के बारे में। एयरवेज, ओहो सर जी जहाज़ उड़ाएंगे, ठीक है। तो एयरवेज आपका fastest, most complete, most comfortable और most prestigious most mode of transport है।
एयरवेज आपकी लॉन्ग डिस्टेंसेस ट्रैवल को और हाई और काफ़ी ज़्यादा मुश्किल टेरेन को बहुत ही ज़्यादा ईजिली बना देता है। जैसे कि आपका हाई माउंटेन्स के ऊपर से आप आसानी से फ्लाई कर सकते हो, डेजर्ट्स के ऊपर आसानी से फ्लाई कर सकते हो, और फॉरेस्ट के ऊपर से भी आप आसानी से फ्लाई कर सकते हो। लॉन्ग ओशियंस, लॉन्ग डिस्टेंसेस को ये बहुत ही ज़्यादा आसानी से आपको ट्रैवल करा देता है। इसमें आपको कोई भी बात याद नहीं रखनी है इसके अलावा कि जो होता है 1953 में, 1953 में आपको इसको नेशनलाइज किया गया था, यानी इंडिया में भी एयरवेज की शुरुआत हुई थी। इंडिया वे, इंडिया में अगर मैं बात करूं तो आ, अगर कुछ स्पेसिफिक एग्जांपल्स की अगर मैं बात करूं तो परमहंस हेलीकॉप्टर्स हो गए, और आपकी जो होता है बहुत सारे चीज़ें हैं जो इंडिया में इन सर्विसेज को प्रोवाइड करती हैं, जैसे कि ऑयल और नेशनल गैस कॉरपोरेशन हो गई, ये भी काफ़ी ज़्यादा ऑफशोर ऑपरेशंस करती हैं इसके लिए। आ, जैसे कि आपके जो होता है परमहंस हेलीकॉप्टर्स हैं लिमिटेड, ये लोग काफ़ी ज़्यादा रेस्क्यू मिशंस भी परफॉर्म करते हैं। कहीं बाढ़ आ गई तो ये लोग मेनली रेस्क्यू मिशंस को भी परफॉर्म करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं यार, मेनली आपका लास्ट टॉपिक बचता है इस चैप्टर का, जिसका नाम है आपका कम्युनिकेशन। सो कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन में मेनली जो आपकी मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन इंडिया में आते हैं वो आते हैं आपकी टेलीविजन हो गई, रेडियो हो गई, प्रेस हो गई, फिल्म्स हो गई, ये सारी चीज़ें आपकी मेजर मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन में आती हैं इंडिया में। इंडिया में पोस्टल नेटवर्क, हाँ इंडिया का जो पोस्टल नेटवर्क है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडिया का पोस्टल नेटवर्क लार्जेस्ट है वर्ल्ड में, ठीक है, और इसमें काफ़ी ज़्यादा हैंडलेस पार्सल्स को भी और पर्सनल रिटन कम्युनिकेशंस को भी ट्रांसपोर्ट किया जाता है। इसमें दो क्लासेस होती हैं, इसको तुम्हें याद ज़रूर करना है। फर्स्ट क्लास जो मेल होता है, फर्स्ट क्लास मेल को एयरलिफ्ट किया जाता है, यानी हवाई जहाज़ से ले जाया जाता है डिफरेंट स्टेशंस तक, जहाँ पे उसको जाना है वहाँ पे उसको हवाई जहाज़ से पहुँचाया जाता है। सेकेंड क्लास को आपका पैकेट्स में जो होता है बुक किया जाता है और फिर उसको कैरी किया जाता है आपका लैंड के माध्यम से हो या वाटर के माध्यम से हो, ठीक है। और इंडिया में एशिया का लार्जेस्ट टेलीकॉम नेटवर्क्स भी है, जैसे कि आपका आकाशवाणी हो गई जिसको आप ऑल इंडिया रेडियो के नाम से भी जानते हो, दूरदर्शन हो गया, ये सारे इंडिया के नेशनल टेलीविजन चैनल्स हैं, ठीक है। तो ये आपका मेनली कम्युनिकेशन वाला चीज़ हो गई है। और हाँ, मास कम्युनिकेशन की भी अगर मैं थोड़ी सी बात करूँ तो यार मास कम्युनिकेशन जैसे कि आपका टीवी चैनल्स हो गए, न्यूज़ चैनल्स हो गए, ये आपका एंटरटेनमेंट भी करते हैं और आपकी जो होता है अवेयरनेस को भी क्रिएट करते हैं पीपल्स के बीच में। ऑल इंडिया रेडियो चैनल जैसे कि आपका एग्जाम्पल है, दूरदर्शन हो गया, और ये जो होता है आपके मास कम्युनिकेशन के चैनल्स आते हैं। अब मेनली जो मेन टॉपिक आता है इंटरनेशनल ट्रेड। इंटरनेशनल ट्रेड यानी कि जो होता है दो देशों के बीच में एक्सचेंज ऑफ गुड्स और जो होता है काफ़ी सारी चीज़ों का एक्सचेंज, ये आपका इंटरनेशनल ट्रेड में आता है। अब बैलेंस ऑफ ट्रेड, तो मैं पत, मुझे पता है यार तुम्हारा दिल कहाँ पे दुखता है। हाँ सर मुझे पता है कहाँ पे तुम्हें दिक्कत आती। सर ये बैलेंस ऑफ ट्रेड समझा दो सर, ये आज तक नहीं पल्ले पड़ी, बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है तुम पता है रामलाल, सुनो ज़रा ध्यान से।
अगर मैं बात करूं कि हाँ किसी भी कंट्री से एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रहा है, फॉर एग्जांपल के तौर पे, हाँ एडिटर साहब ज़रा ये कंट्री दिखाओ, दिखा दी। कंट्री में से अगर मैं कहूँ कि एक्सपोर्ट यानी कि वो कंट्री जो होता है आयात ज़्यादा कर रही है, बहुत मतलब बाहर ज़्यादा भेज रही है प्रोडक्ट्स को, अपने प्रोडक्ट्स को बाहर ज़्यादा भेज रही है, तो मैं कहूँगा कि उसके लिए फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड है, यानी उसको फ़ायदा हो रहा है। अब कोई कंट्री है अगर वो ज़्यादा प्रोडक्ट्स को इंपोर्ट करा रही है यानी निर्यात करा रही है ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट्स का, तो मैं कहूँगा उसके लिए अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड है, यानी उसके लिए कंडीशंस फेवरेबल नहीं है, उसके लिए जो होता है कंडीशंस अच्छी नहीं है, क्योंकि उसको ज़्यादा से ज़्यादा इंपोर्ट कराना पड़ रहा है। इंपोर्ट कराने का सीधा मतलब है कि उसकी अंदरूनी कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है कि वो अपने प्रोडक्ट्स को बना पाए, इसलिए वो बाहर के देशों से मंगा रही है। तो इसको हम लोग कहते हैं अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड। अगर कोई कंट्री ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रही है, अगर कोई कंट्री है, अगर कोई कंट्री है वो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रही है, तो हम कहेंगे उसके लिए फेवरेबल कंडीशन है, यानी उसको फ़ायदा हो रहा है कहीं ना कहीं। और अगर कोई कंट्री है वो ज़्यादा से ज़्यादा इंपोर्ट करा रही है, तो मैं कहूँगा कि हाँ उसको फ़ायदा नहीं हो रहा है, मतलब वो कहीं ना कहीं नुकसान में चल रही है। अब जो आपकी टूरिज्म है इसको भी एक ट्रेड की तरह हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो आपके इंडिया में अगर मैं बात करूं मेनली पंद्रह से ज़्यादा मिलियन पीपल, पंद्रह मिलियन से ज़्यादा पीपल जो होता है डायरेक्टली इंगेज है आपकी टूरिज्म इंडस्ट्री से। टूरिज्म आपकी नेशनल इंटीग्रेशन को सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा प्रमोट करता है, जैसे कि आपकी स्टैचू ऑफ यूनिटी हो गई, और हमारे इंडिया एक वैसी इक्वेटोरियल कंट्री है तो काफ़ी ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी रिच है, तो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा स्पीशीज़ अलग अलग लेवल की देखने को मिलती हैं, जैसे कि बंगाल टाइगर हो गया, स्नो लेपर्ड हो गया, तो ये सारी चीज़ें इंडिया में देखने को मिलती हैं। तो इसके लिए लोग देखने आते हैं बाहर से, और लोकल्स को ये काफ़ी ज़्यादा जो होता है आपकी मदद प्रोवाइड करता है, और आपका इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग को भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव करता है। जैसे कि आप आजकल तुमने देखा होगा काफ़ी ज़्यादा विदेश वाले लोग इंडिया में आ रहे हैं रहने के लिए, तो उनको इंडियन कल्चर पसंद आ रहा है, और हम लोग क्या है, हम लोग वेस्टर्न कल्चर की तरफ भागे जा रहे हैं, ये वो ये वो वेस्टर्न ये चीज़ मोमोज लो ये लो, अरे यार इंडिया का कल्चर बेस्ट है, best culture in the world is Indian culture, तो इसको फॉलो करके रखो बढ़िया तरीके से, तुम्हारी सेहत अच्छी रहेगी। तुम अगर वेस्टर्न कल्चर की तरफ ज़्यादा भागते हो तो फिर वही सेहत पर उसका एडवर्स इफेक्ट पड़ता है। वो लोग समझ रहे हैं, वेस्टर्न वाले समझ रहे हैं बहुत बढ़िया तरीके से, इसलिए वो इंडियन कल्चर को जो होता है अपना रहे हैं। वो इंडियन तरीके से इंडियन खान पीन खा रहे हैं, इंडियन खाना पाना खा रहे हैं, और इंडियन कपड़े पहन रहे हैं, इंडियन तौर तरीके से रह रहे हैं, इंडियन तौर तरीके से योगा कर रहे हैं। हाँ मुझे पता है तुम जो होता है सांड की तरह सुबह दस बजे तक सोते हो जब तक मम्मी चप्पलें मार के नहीं उठाती हैं। मैं देखो मैं रोज़ मैं रोज़ सुबह पाँच छः बजे अपने चैनल पर पोस्ट डालता हूँ, कम्युनिटी पोस्ट, उस पर तुम अपनी अटेंडेंस मार्क कर सकते हो, उसकी वजह से तुम उठ सकते हो सुबह, तुम्हें फ़ायदा होगा। योगा करो सुबह उठ के, मेडिटेशन करो, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इंडियन कल्चर को अपनाओ, तो टूरिज्म भी एक तरह से आपकी ट्रेड का काम करती है इंडिया के लिए। तो यहाँ पे आपका चैप्टर समाप्त हो जाता है भाई।
Globalisation and the Indian economy, ये चैप्टर चालू होता है। इससे पहले आपने manufacturing industries of lifelines of national economy पढ़ रखा है। तो ओवर द टाइम जब आप चैप्टर्स पढ़ते हुए आ रहे हो, आपने एक बात जरूर नोटिस करी होगी कि किसी भी देश की इकोनॉमी पे बहुत सारे फैक्टर्स का इंपैक्ट होता है, बहुत सारे फैक्टर्स मिलके किसी भी देश की इकोनॉमी को कंट्रोल कर रहे होते हैं। जैसे कि आपने मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में पढ़ा था कि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज का भी अपना रोल होता है, उनका भी एक पूरी जगह है किसी भी देश की इकोनॉमी को कंट्रोल करने में। फिर आपने लाइफलाइंस में पढ़ा यार कि ट्रांसपोर्ट भी कहीं ना कहीं अपना रोल अदा करता है हमारे देश की या किसी भी देश की इकोनॉमी को कंट्रोल करने के लिए। तो आज के इस चैप्टर में globalisation and the Indian economy में आप ये पढ़ने वाले हो कि ग्लोबलाइजेशन का क्या इंपैक्ट है हमारी इंडियन इकोनॉमी पे। भैया यार ये बताओ यार ये ग्लोबलाइजेशन क्या होता है? तो ग्लोबलाइजेशन जो आप अभी कर रहे हो वो ग्लोबलाइजेशन है। मतलब भैया क्या कर रहे हैं हम अभी तो वीडियो देख रहे हैं। हाँ भाई वीडियो आप किस माध्यम से देख रहे हो? सर हम अपने हैंडसेट पे देख रहे हैं। हैंडसेट आपका किस चीज़ से कनेक्टेड है? सर इंटरनेट से कनेक्टेड। तो इंटरनेट एक ग्लोबलाइजेशन का एक मीन है, यानी कि मैं कहीं और से वीडियो बना रहा हूं और आप जो होता है उसको कहीं और कंज्यूम कर रहे हो, तो ये ग्लोबलाइजेशन का एक एग्जाम्पल है। ग्लोबलाइजेशन यानी कि आज के टाइम पे because of the technological advancement, because of the technology, पूरी दुनिया आपस में कनेक्टेड है, पूरी दुनिया आपस में इंफॉर्मेशन को शेयर करती है, पूरी दुनिया आपस में चीज़ों को शेयर करती है। तो अगर मैं कहूं तो आज के टाइम पे पूरी दुनिया एक गांव बन चुकी है। The whole world has become a village. तो जैसे कि गांव में हर एक इंसान को एक दूसरे के बारे में पता होता है कि हाँ भाई फलां के घर में क्या चल रहा है, फलां के घर में क्या चल रहा है, ऐसे ही आज पूरी दुनिया को एक दूसरे के बारे में पता है। आज आप अपने घर पर बैठे हुए यूएस, यूके और रशिया और यूक्रेन सारे जगहों की खबरें देख सकते हो कि हाँ भाई वहाँ पे क्या रिलेशन चल रहा है, किसी देश का एक दूसरे के साथ में क्या रिलेशन है, अफगानिस्तान में क्या हो रहा है, पाकिस्तान में क्या हो रहा है, चाइना में क्या हो रहा है, आप आराम से देख सकते हो। तो ये ग्लोबलाइजेशन है, यानी कि पूरी दुनिया में टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की वजह से पूरी दुनिया आपस में कनेक्टेड हो गई है। पर सर इसका हमारी इंडियन इकोनॉमी पे क्या इंपैक्ट है ये हमें पढ़ना है। तो अगर मैं कहूं कि कभी तुम्हारे दिमाग में काम करा है कि पूरे जो दुनिया के देश हैं वो एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड हैं, पर किस वजह से कनेक्टेड हैं यार? को-, कोई उनको लड्डू पेड़ा तो मिल नहीं रहा है कनेक्शन बनाने के लिए, तो किस म-, मतलब कौन सी ऐसी वजह है जिसकी वजह से दुनिया के ए-, एक से एक बड़ा देश आपस में कनेक्ट करता है, एक से एक बड़ा देश छोटे से छोटे देश के साथ में कनेक्शन बिठाता है, रिलेशन बिठाता है और अफेयर्स बिठाता है। तो भाई वो चीज़ है आपकी ट्रेड। तो हमारा चैप्टर का इंट्रोडक्शन होता है सबसे पहले कि हमारे जो ट्रेड है, हमारी जो प्रोडक्शन है, हमारा जो प्रोडक्शन एरिया, जो हमारी ट्रेड का एरिया है, वही हमारे किसी भी दो देशों को आपस में कनेक्ट करने का सबसे मेन चीज़ बनता है। तो ट्रेड हमारी मेन चैनल है एक तरीके से अगर मैं कहूँ तो। जैसे सप्लीमेंट्री चैनल्स होते हैं तो ट्रेड नहीं सप्लीमेंट्री है, ट्रेड एक तरीके से मेन चैनल है in connecting the distance countries. तो अगर मैं बात करूं यार, जैसे कि अगर एग्जांपल के तौर पे आप अभी Xiaomi या MI या Vivo या Apple का या जो होता है किसी और कंपनी का स्मार्टफोन इस्तेमाल कर रहे हो, हाँ सर कर रहे हैं, लेकिन ये स्मार्टफोन इंडिया में तो ओरिजिन नहीं हुआ, इनकी कंपनी इंडिया की तो है नहीं, हाँ सर नहीं है, ये कंपनी तो जो होता है चाइना की है, ये कंपनी यूएस की है, ये कंपनी यूके की है, ये कंपनी जापान की है। तो वो कंपनीज जापान में चलती ना, इंडिया में कैसे आ गई? सर वो इंडिया में भी उनका प्रोडक्शन हो रहा है। तो ऐसी जो कंपनीज हैं जिनका दो से ज़्यादा कंट्रीज में प्रोडक्शन होता है उनको हम लोग कहते हैं मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन, यानी कि एमएनसीज। एमएनसी जो होता है एक ऐसी कंपनी होती है जिसका दो या दो से ज़्यादा नेशंस में प्रोडक्शन चल रहा होता है। ध्यान रखना, प्रोडक्शन की बात हो रही है, यानी कि मैं उस कंपनी को मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन नहीं कहूँगा। जैसे इंडिया की कोई कंपनी है, इंडिया की कोई कंपनी अपना सामान जो होता है पाकिस्तान में बेचने लगे, इंडिया की अगर कोई बुक है वो कहीं और विदेश में एक्सपोर्ट हो रही है, तो वो बुक का जो ऑथर है, वो बुक की जो कंपनी है वो आपकी मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन में नहीं आती। मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन में जैसे कि आपका टाटा ग्रुप हो गया इंडिया का, ये मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन है, यानी ये किसी और देश में है भी और वहीं की चीज़ बना के वहीं पे प्रोड्यूस करके वहीं बेचते हैं। जैसे टाटा का जो होता है, एक चौवन देशों में आज टाटा है, तो टाटा चौवन देशों में एक्सपोर्ट नहीं करती है, वहीं पर उन्होंने अपना प्रोडक्शन प्लांट बना रखा है और वहीं पर वो चीज़ बनाते हैं और वहीं पे जो होता है सेल कर देते हैं। अब सैमसंग ने इंडिया में अपना प्रोडक्शन प्लांट बना रखा है। तो ये सारी जो इस तरीके से जो कंपनीज काम करती हैं इनको हम लोग मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस कहते हैं। मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस अपनी फैक्ट्रीज बिठाती हैं, अपने ऑफिसेज बिठाती हैं अलग-अलग रीजन्स में। अब जो अलग-अलग रीजन्स हैं वो किस तरीके से, जैसे कि आपने मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में पढ़ा था कि किसी इंडस्ट्रीज को सेटअप करने के लिए कुछ स्पेसिफिक फैक्टर्स का हमें ध्यान रखना पड़ता है। तो वही ये मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस क्या चाहती हैं, मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन चाहती हैं कि यार ये इनको जहां भी ये जाएं, जिस एरिया में भी अपनी प्रोडक्शन फैक्ट्री इस्टेब्लिश करें, वहां पे उनको चीप लेबर मिल जाए और उनको जो होता है आसानी से सारी रिसोर्सेज भी अवेलेबल हो जाए, जिससे कि वो लोग आसानी से ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकें। तो इसी पे हम लोगों को नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ जाते हैं जिसका नाम है इंटरलिंकिंग प्रोडक्शन अक्रॉस कंट्रीज। तो इंटरलिंकिंग प्रोडक्शन यानी कि जो दो या दो से ज़्यादा कंट्रीज हैं वो आपस में किस तरीके से लिंक होती हैं, किस तरीके से उनमें मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस काम करती हैं। तो सबसे पहले तो यार मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस को इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है। इन्वेस्टमेंट यानी कि फॉर एग्जांपल के तौर पे आप कहीं जाते हो, आप कहीं जाते हो, फॉर एग्जांपल आप यूपी में रहते हो तो यूपी से आप दिल्ली में जाते हो, तो दिल्ली में आप एक प्लॉट खरीदते हो, आप एक प्लॉट खरीदते हो लेकिन उसको बनवाते नहीं हो, ठीक है। आप वो प्लॉट खरीदते हो, फिर उस पर जो होता है एक पूरा आ, बनवाते नहीं हो, पर, पर उस पर आप एक कंपनी खड़ी करते हो, ठीक है। उसको आप अपने रहने के लिए नहीं इस्तेमाल करते हो, उस पर आप अपनी कंपनी एक खड़ी करते हो, उस पर आप एक प्रोडक्शन एरिया बनाते हो। फॉर एग्जाम्पल आप ऑनलाइन गेमिंग हब बनाते हो वहाँ पे, तो वहाँ पे आपके वो खुद के तो इस्तेमाल क्या है नहीं, आप अपने लिए तो कुछ बनवा रहे हो, आप उसके लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, अपनी चीज़ को, अपना प्रोडक्ट को, अपनी बिजनेस को चलाने के लिए आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो। तो यही चीज़ आपकी इन्वेस्टमेंट की कैटेगरी में आती है, यानी जो मनी आप स्पेंड करते हो एसेट्स को बाय करने में, जैसे कि लैंड हो गया, बिल्डिंग हो गई, मशीन्स हो गई और बहुत सारे अदर इक्विपमेंट्स, इनको हम इन्वेस्टमेंट कहते हैं। तो इन्वेस्टमेंट ये मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस करती हैं। ये लोग
अपने देश में इन्वेस्टमेंट नहीं करती, ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट करती है, यानी कि दूसरे देशों में जाके ये इन्वेस्टमेंट करती है, फिर वहां से ये लोग अपनी प्रोडक्शन को चालू करते हैं। अब यहां से हम लोग थ्री इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के बारे में बात करेंगे जिससे ये मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस अपना इन्वेस्टमेंट करती हैं और अपना प्रोडक्शन चालू करती हैं अक्रॉस द ग्लोब, यानी कि अलग अलग कंट्रीज में। सबसे पहले सबसे पहले तो ये लोग जो होता है पार्टनरशिप करते हैं आपकी लोकल कंपनीज के साथ में, यानी लोकल कंपनी जो वहाँ की हैं। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे जैसे टाटा ग्रुप है, तो टाटा ग्रुप और बहुत सारी जो होता है, अगर टाटा ग्रुप यूएस में जाता है तो वहाँ की भी बहुत सारी कंपनीज के साथ में ये लोग कोलैब करते हैं, ये लोग आपस में पार्टनरशिप करते हैं क्या कि आप हमारा बिजनेस चलवाओ, हम आपको भी प्रॉफिट देंगे। ये लोग वहाँ की लोकल कंपनीज को इस्तेमाल करते हैं सप्लाईज के लिए, यानी कि जो होता है वहाँ से इक्विपमेंट उठा लिए, वहाँ से लेबर उठा ली, वहाँ से जो होता है मशीन्स उठा ली, वहाँ से रॉ मटेरियल उठा लिया, तो ये वहाँ की लोकल कंपनीज को इस तरीके से भी इस्तेमाल करते हैं। और ये जो होता है उसके बाद में उनसे कंपटीशन बिठाते हैं और उनको खरीद भी लेते हैं। ठीक है, अब ये तो सारी चीज़ें हो गई कि मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस काम कैसे करती हैं। तो मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन जो होता है वो जॉइंटली काम करती हैं आपकी लोकल कंपनीज से, जिससे कि उनको भी फायदा होता है और मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन को भी फायदा होता है। सबसे पहले तो मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन आपकी लोकल कंपनीज को एक्स्ट्रा मनी प्रोवाइड करती है फॉर इन्वेस्टमेंट, जैसे कि जो आपकी लोकल कंपनीज है उनको नई मशीन्स देती है, उनको जो होता है एडवांस टेक्नोलॉजी देती है क्या कि वो लोग फास्टर प्रोड्यूस कर सकें। और जो आपकी मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस है वो कहीं ना कहीं किसी भी देश में जाती हैं, जैसे कि अगर आपकी सैमसंग इंडिया में आई है तो वो एक कहीं ना कहीं नई टेक्नोलॉजी लेके आती है, कहीं ना कहीं एकदम नई इन्वेस्टमेंट, नई जो होता है तरीका लेके आती है सोचने का, नई चीज़ें लेके आती है, तो वहाँ के देश के लोगों को भी नई नई चीज़ें मिलती हैं। अब जो होता है यहाँ से अगर हम बात करना चाहें तो हम बात कर सकते हैं आपकी फॉरेन ट्रेड और इंटीग्रेशन ऑफ मार्केट्स की। फॉरेन ट्रेड और इंटीग्रेशन ऑफ मार्केट यानी कि भैया आपकी जो फॉरेन ट्रेड होती है, यानी कि किसी भी देश की कंपनी हमारे देश में आ रही है तो उससे हमारे देश के लोगों को क्या फ़ायदा होगा। तो फॉरेन ट्रेड एक तरीके से अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर देती है हमारे लोकल प्रोड्यूसर्स के लिए, हमारे जो होता है लोकल सेलर्स के लिए, हमारी लोकल कंपनीज के लिए। वो क्या कर सकते हैं, वो अपने प्रोडक्ट्स को अपनी ही मार्केट में नहीं बल्कि जो होता है पूरी दुनिया की मार्केट में सेल कर सकते हैं। जैसे कि अब फॉर एग्जांपल जो होता है आप सैमसंग की बात कर लो या आप एप्पल की बात कर लो, तो एप्पल के पास में एक अपॉर्चुनिटी है, फॉरेन ट्रेड उसके पास में ये अपॉर्चुनिटी लेके आता है। ये ग्लोबलाइजेशन, ये इंटीग्रेशन ऑफ मार्केट्स, ये जो एक सिस्टम चल रहा है, ये किसी भी कंपनी के पास में एक अपॉर्चुनिटी लेके जा रहा है, जिससे जो होता है वो कंपनी सिर्फ अपने ही एरिया में नहीं अपनी सेल्स कर सकती है, बल्कि जो होता है वो अक्रॉस द वर्ल्ड अपनी सेल्स को बढ़ा सकती है। अब ये फायदा कहीं ना कहीं खरीदने वालों को यानी कंज्यूमर्स को भी पहुंचता है। कंज्यूमर्स के पास भी बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं। जैसे आज के टाइम पे अगर आप मोबाइल लेने ही जाओ तो आपके पास में लाखों ऑप्शंस हैं, लाखों कंपनीज हैं, तो उनकी वैरायटी अलग है, उनके डिज़ाइंस अलग हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको भी एक तरीके से फ़ायदा मिलता है इसका कि आप जो होता है अलग अलग ऑप्शंस में से चूज़ कर सकते हो। उनको ये फ़ायदा मिल रहा है कि वो अलग अलग कंट्रीज़ में प्रोड्यूस जाके कर सकते हैं। अब अगर अगर अलग अलग कंट्रीज़ की मैं बात करूँ तो भैया कोई ऐसी कंट्रीज़ हैं जैसे कि हमारे जो होता है किम जोंग उन भाई साहब की
कंट्री है, यहाँ पे लिबरलाइजेशन नहीं है। तो लिबरलाइजेशन यानी कि फ्रीडम ऑफ ट्रेड। तो यहाँ पे जो होता है इनके लॉज बहुत कड़े हैं, इनमें टैक्सेशन बहुत ज़्यादा है इन कंट्रीज़ में। तो आपके जो ट्रेड बैरियर्स होते हैं ये कुछ रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। जैसे कि आप सोचते हो कि यार ट्रेड बैरियर क्या होता है, यानी कि गवर्नमेंट कुछ टैक्स लेती है इन कंपनी से। जैसे कि एप्पल है, अगर वो इंडिया में आई है तो इंडिया में उसके जो भी फ़ोन बिकेगा उस पर इंडियन गवर्नमेंट का भी कुछ टैक्स होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो ट्रेड बैरियर्स के अंदर आती हैं। अगर आप इनको हटाते हो तो आप कहते हो लिबरलाइज कर रहे हो आप ट्रेड को, ट्रेड को लिबरलाइज। आपने chapter number one the rise of nationalism in Europe में पढ़ा होगा लिबरलाइजेशन का मतलब क्या होता है। लिबरलाइजेशन का मतलब होता है फ्री, ठीक है। तो आप कहीं ना कहीं इनमें से कुछ टैक्स हटा दो या कुछ रिस्ट्रिक्शंस हटा दो, तो इससे क्या होता है, इससे फॉरेन ट्रेड बढ़ती है, इससे ज़्यादा से ज़्यादा कंपनीज आपकी जो होता है किसी भी देश में आएंगी। अगर जो होता है किम जॉन भाई साहब अपनी इन्वेस्टमेंट पॉलिसी में कुछ अलग करते हैं, अपनी फॉरेन ट्रेड में कुछ बैरियर्स को हटाते हैं, तो वहां भी कंपनीज जाएंगी। कंपनीज को कुछ नहीं चाहिए, उनको फायदा चाहिए, वो कहीं भी पहुंचेंगी। तो लिबरलाइज करना आपकी ट्रेड को बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और इसमें हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन का बात आता है जिसको हम लोग कहते हैं डब्ल्यूटीओ, यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन इसी का काम करती है। ये आ, एक तरीके से पूरी वर्ल्ड को, पूरी इंटरनेशनल ट्रेड को ये लिबरलाइज करने का काम करती है। इसमें आज के ज़माने में एक सौ चौंसठ, एक सौ पैंसठ कंट्रीज अप्रॉक्स जुड़े हुए हैं डब्ल्यूटीओ के साथ में। ये एक रूल्स को स्टैब्लिश करती है कंट्रीज़ के लिए। ये जो रूल स्टैब्लिश करती है यूएनओ के साथ होने वाली हर कंट्रीज़ को ये रूल मानने पड़ते हैं, जिससे कि जो होता है फ्री ट्रेड हो सारी कंपनीज के लिए, सारी कंट्रीज़ के लिए। तो ये सारी आपकी जो रूल्स हैं, ये जो रूल्स एंड रेगुलेशंस बनते हैं ट्रेड के, ये डब्ल्यूटीओ बनाता है। अब ज़रा बात कर लेते हैं यार कि हमारे इंडिया पे ग्लोबलाइजेशन का क्या इंपैक्ट है। तो हमारे इंडिया की अब हम बात करने वाले हैं। ग्लोबलाइजेशन हमारे इंडिया की जो लाइफ्स है, हमारे इंडिया के प्रोड्यूसर्स की लाइफ है, उनको काफ़ी बड़ी तरीके से इन्होंने इंपैक्ट करा है। सबसे पहले तो कंज्यूमर्स को इन्होंने बहुत बड़ी चॉइस दे दी है कि हाँ भैया आप अलग अलग वैरायटी से अलग अलग कंपनीज के प्रोडक्ट्स को आप खरीद सकते हो। नंबर दो, आप जो होता है अपनी लिविंग स्टैंडर्ड को बढ़ा सकते हो बढ़िया तरीके से। नंबर थ्री, इन्होंने आईटी सेक्टर में भी बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ को क्रिएट करा है। आईटी सेक्टर यानी कि यही आपकी टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री, यानी कि जो आप मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हो, ये सारी आपके टेक्नोलॉजिकल इंडस्ट्रीज में आता है। तो इसमें बहुत सारी नई अपॉर्चुनिटीज़ भी नए लोगों के लिए, जो लोग जो होता है इसमें कोडिंग का काम करते हैं, जो लोग सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं, उनके लिए इन्होंने बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ को क्रिएट करा है। अब ये जो ग्लोबलाइजेशन है इसको फेयर कराने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये फेयर हो, यानी कि जो होता है सारे आपके ग्लोबलाइजेशन का जो BENIFITS है वो सभी के बीच में बिल्कुल बराबरी शेयर हो, बराबरी से सभी लोग जो होता है ट्रेड कर पाएँ। तो इसमें गवर्नमेंट का बहुत बड़ा रोल होता है, गवर्नमेंट इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करती है।
इस फेयर ग्लोबलाइजेशन को बनाने के लिए। अब जिनको नहीं समझ में आ रहा फेयर ग्लोबलाइजेशन क्या है, अबे यार कुछ नहीं है, तुम अपनी, अपने अगर तुम चार दोस्त हो, चार दोस्तों को बराबर प्रॉफिट मिलना चाहिए, ये फेयर ग्लोबलाइजेशन है, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट कैसे कर सकती है? गवर्नमेंट जो होता है सबसे पहले तो लेबर लॉस को बना सकती है, जैसे कि जो होता है वहाँ पे वर्कर्स को बढ़िया BENIFITS मिले, उनको जो होता है अच्छी वर्किंग एनवायरनमेंट मिले। यानी कि आज के ज़माने में इंडिया में ऑर्गेनाइज सेक्टर बहुत कम है और अनऑर्गेनाइज सेक्टर बहुत ज़्यादा है। ऑर्गेनाइज सेक्टर फॉर एग्जाम्पल के तौर पे आपके स्कूल का टीचर ही ऑर्गेनाइज सेक्टर का हिस्सा है, यानी यहाँ पे इनको फिक्स वर्किंग आवर्स हैं और परमानेंट सैलरी है और जो होता है पेड लीव्स हैं, ये सारी चीज़ें हैं। तो इसको गवर्नमेंट स्टेप करके जो होता है लेबर्स के लिए भी ला सकती है कि हाँ भाई लेबर जो होता है वो फिक्स्ड वर्किंग आवर्स के लिए काम करेगी और जो होता है उनको भी पेड लीव्स मिलेंगी, ये सारी चीज़ें। तो जो होता है वर्कर्स की काफ़ी अच्छी राइट्स हो जाएंगी। और जो आपके लोकल प्रोड्यूसर्स हैं, जो आपके स्मॉल प्रोड्यूसर्स हैं, उनको भी गवर्नमेंट लॉ ला के सपोर्ट कर सकती है कि हाँ भाई उनकी भी परफॉर्मेंस बूस्ट हो। और ट्रेड और इन्वेस्टमेंट बैरियर्स को भी गवर्नमेंट इस्तेमाल कर सकती है एक हद तक कि हमारे जो लोकल प्रोड्यूसर्स हैं उनकी भी कहीं ना कहीं एक्सटिंक्शन ना हो जाए। अगर देखो गवर्नमेंट पूरी छूट दे देगी तो हमारे जो लोकल प्रोड्यूसर्स हैं, हमारा जो भारत में बनने वाला सामान है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, हम लोग पूरी तरीके से बाहर से आने वाले सामान पे डिपेंड हो जाएंगे। और गवर्नमेंट जो होता है डब्ल्यूटीओ के साथ में भी आ, कभी कभार जो होता है नेगोशिएशन करती है कि हाँ भाई आप जो होता है ये ट्रेड रूल मत बनाओ, ये ट्रेड हमारे ऊपर नहीं है ऐसे वो, तो ये सारी चीज़ें हैं। और अगर मैं और बात करूं कि जो, जो आपकी डेवलप कंट्रीज़ हैं वो क्या करती हैं, वो एक तरीके से अपना डोम डोमिनेशन दिखाना चाहती हैं आपकी डेवलपिंग कंट्रीज़ पे। तो डेवलपिंग कंट्रीज़ को कहीं ना कहीं थोड़ा सा नुकसान उठाना पड़ता है। जैसे कि अमेरिका है, अमेरिका कहता है, डायरेक्ट धमकी देता है कि हम ट्रेड बैरियर लगा देंगे, ठीक है। तो वो ट्रेड बैरियर एक तरीके से वो अपनी डोमिनेशन को दिखाते हैं। तो उसके लिए भी जो होता है एक फेयर रूल बनने चाहिए, एक फेयर फाइट होनी चाहिए आपस में कि हाँ भैया अगर तुम में दम है तभी तुम आगे जाओगे, तब तुम अगर तुम में दम नहीं है तो तुम आगे नहीं जाओगे। तो जनाब यहाँ पे ये चैप्टर होता है आपका ख़त्म, एकदम बढ़िया तरीके से हमने इसको समझाया है और उम्मीद करूंगा कि आपको ये चैप्टर बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो चैप्टर चालू होता है आपका पॉलिटिकल पार्टी। सबसे पहले तो यार ये समझो यार ये पॉलिटिकल पार्टी होती क्या है और हमें हमारे देश में इस पॉलिटिकल पार्टीज की क्या ज़रूरत है। तो पॉलिटिकल पार्टी कुछ लोगों का समूह होता है, जैसे कि आपके स्कूल में आपके बॉयज़ का समूह होगा, आपकी गर्ल्स का समूह होगा। तो अगर आप लोगों का समूह है तो आप लोग साथ में आके कुछ काम भी करते होगे, जैसे लंच ब्रेक में साथ में घूमना, साथ में मटर गश्ती करना और बहुत सारी चीज़ें। तो पॉलिटिकल पार्टी भी कुछ लोगों का ग्रुप होता है जो कि साथ में आते हैं, फिर वो लोगों से बात करते हैं, लोगों में अपनी जगह बनाते हैं और फिर वो इलेक्शन में खड़े होते हैं। इलेक्शन में जब उनको सेलेक्ट कर लिया जाता है लोगों द्वारा, तब वो गवर्नमेंट के अंदर कोई एक ओहदे पे जाके बैठ जाते हैं। वो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं। और जो जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं वो सेम प्रोग्राम पे काम करती हैं, सेम उनका एजेंडा होता है, सेम उनकी पॉलिसीज होती हैं और वो उसी के ऊपर चलती हैं और हमारी सोसाइटी के लिए कुछ भला काम करने की कोशिश करती हैं। फिलहाल आजकल तो ये कमी हो रहा है ना? I am right, yes sir. चलो भाई, सो पॉलिटिकल पार्टी के हमारे तीन कंपोनेंट्स होते हैं जिनको हमें जानना है। सबसे पहले तो पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स होते हैं, फिर उसके मेंबर्स होते हैं, फिर उनके फॉलोअर्स भी होते हैं। और ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं ये एक मैकेनिज्म की तरह वर्क करती हैं। ये पूरा इनका एक सर्किट होता है। जो पॉलिटिकल पार्टीज का सर्किट होता है वो एक तरीके से गवर्नमेंट को मदद भी प्रोवाइड करता है, वो उनको लिए पॉलिसीज भी बनाता है और जो अपोजिशन की पॉलिटिकल पार्टीज होती है वो उनको अपोज भी करती है। पॉलिटिकल पार्टीज हमारी गवर्नमेंट की एक तरीके से नीड्स को फुलफिल करती है हर आपके रिप्रेजेंटेटिव में, हर पार्ट में हमारे गवर्नमेंट के। तो इनका जो मैकेनिज्म है वो यही है हमारी डेमोक्रेसी में कि ये लोग जो होता है पावर को होल्ड करते हैं, ये लोग गवर्नमेंट बनाते हैं, ये लोग पॉलिसीज बनाते हैं और ये लोग उन पॉलिसीज को अच्छी तरीके से इंप्लीमेंट भी करवाते हैं ऑल ओवर द कंट्री। अब आज के टाइम पे तो पॉलिटिकल पार्टीज मेनली लड़ाई पे ज्यादा फोकस करती हैं। अब जान लेते हैं यार कि हमारी जो डेमोक्रेसी है उसमें क्या कोई भी लोग आके पॉलिटिकल पार्टी बना सकते हैं? हाँ भाई बिल्कुल बना सकते हैं, लेकिन उनको रजिस्टर करना पड़ेगा हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ में। आज के टाइम पे 750 से ज्यादा पार्टीज हमारी इलेक्शन कमीशन के साथ में रजिस्टर्ड हैं। पर जो इतनी ज्यादा पार्टीज भैया रजिस्टर्ड हैं तो लेकिन उनमें से सारी पार्टीज जो होता है वो हमारी सीरियस कंटेंडर नहीं है हमारी इलेक्शंस के अंदर, यानी वो लोग जो होता है उनको इलेक्शन में कोई भाव ही नहीं देता है। तो समझते हैं यार कि इतनी सारी पार्टीज हैं, 750 पार्टीज, तो कितनी पार्टी चाहिए होती हैं किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री कंट्री को चलाने के लिए, कितनी नंबर ऑफ पार्टीज की जरूरत होती है? तो चलो वही समझ लेते हैं, how many parties should we have. तो भाई आपकी एनसीईआरटी में तीन पार्टी सिस्टम दे रखे हैं। Number one, one party system, two party system, multi party system. इन तीनों को समझ लेते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से। One party system, one party system कुछ ऐसी कंट्रीज हैं जैसे फॉर एग्जांपल चाइना हो गया, रशिया हो गया, यहाँ पे कोई एक पार्टी ही कंट्रोल करती है पूरी गवर्नमेंट को, इनको हम लोग कहते हैं वन पार्टी सिस्टम। ये पार्टी सिस्टम वैसे तो बुकों में अगर तुम जाओगे तो ये लिखा रहेगा कि ये गुड नहीं है हमारी डेमोक्रेसी के लिए, हमारी डेमोक्रेसी के लिए एक अच्छा ऑप्शन नहीं है, पर असल में ये जो पार्टी जिस कंट्री को रूल करती है उस कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ, उस कंट्री की डेवलपमेंटल ग्रोथ, उस कंट्री की हर फेज में ग्रोथ बहुत बढ़िया होती है। पर भैया ऐसा होता क्यों है? फॉर एग्जाम्पल के तौर पर मैं तुम्हें बताता हूँ यार, चाइना का क्या है केस। तो चाइना का केस ये है कि वहां पे जो शी जिनपिंग कह देते हैं वही होता है, वहां पे कोई भी इफ बट वाला केस नहीं आता है। अब यहाँ पे अगर इंडिया की मैं बात करूं तो इंडिया में अगर आपको कोई एक लॉ लेके आना है तो उसे लाने में आपको करीबन पांच से दस साल का टाइम लग जाएगा, क्योंकि अपोजिशन वाले टांग अपनी अड़ाते रहेंगे और फिर वो लॉ आने से भी रह जाता है। तो वन पार्टी सिस्टम में ये नहीं होता है, इसलिए उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ बहुत अच्छी होती है, उनकी डेवलपमेंटल ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। लेकिन हाँ, इसके कुछ ड्रॉबैक भी हैं। नंबर दो, हमारा टू पार्टी सिस्टम आता है। तो दो पार्टी सिस्टम, इसमें दो पार्टीज होती हैं आपकी, जैसे for example America, United States of America और यूके यूनाइटेड किंगडम, यहाँ पे दो पार्टीज होती हैं। यही आपकी इलेक्शन में कॉन्टेस्ट करती हैं, इलेक्शन में खड़ी होती हैं, पर असल में इनमें होता क्या है, इनमें बिल्कुल ही बढ़िया तरीके से जोड़ घटाव होके और ये लोग सेट कर लेते हैं अपना मामला कि एक बार तुम पावर में बैठोगे, एक बार हम पावर में बैठेंगे, और वही आपका ऑल्टरनेट चेंजेस चलता रहता है। अब हमारी इंडिया की बात आती है, हमारे इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम है, यानी कि यहाँ पे बहुत सारी पार्टीज हैं जो कि कंपीट करती हैं पावर के लिए, और इनमें सारी पार्टीज का पास में एक रीजनेबल चांस होता है कि वो पावर में आए और या तो फिर जो होता है आपके अपोजिशन में बैठे हैं, यानी कि आपके विपक्ष में जाके बैठे हैं। पर असल में अगर जो होता है अपनी ही स्ट्रेंथ से वो लोग, अपनी ही वोटों से वो लोग पावर में आ जाते हैं, अगर नहीं आ पाते हैं तो वो लोग अलायंस करते हैं दूसरी पार्टीज के साथ में। इन तरीके के सिस्टम को हम लोग मल्टी पार्टी सिस्टम कहते हैं। अब कुछ लोगों के दिमाग में आ रहा होगा भैया यार ये अलायंस आज तक नहीं समझ में आया, अलायंस समझाओ भैया। देखो सुनो, यूपी के इलेक्शंस अभी चल रहे हैं रिसेंटली पे, यूपी में 225 सीटें चाहिए जीतने के लिए। अब मान लो एक पार्टी है, पार्टी ए मैं उसको नाम दे रहा हूं, तो पार्टी ए ने जो होता है 225 सीटों जीतने के लिए चाहिए, तो पार्टी ए को जो होता है वो 50 सीटें मिली। अब जो पार्टी बी है, पार्टी बी को जो होता है वो 100 सीटें मिल गई। अब पार्टी बी को 100 सीटें मिली, पार्टी ए को 50 सीटें मिली। अब ये लोग क्या करेंगे, ये लोग आपस में आ जाएंगे, कहेंगे भैया देखो 50 सीटों पे कुछ कैबिनेट मिनिस्टर्स हम तुम्हारे बिठा देंगे, मतलब कि जो गवर्नमेंट बनेगी उसमें कुछ मिनिस्टर्स आपके होंगे, कुछ मिनिस्टर्स हमारे होंगे, तो टोटल ऑफ 150 सीटें हो गई और ये लोग आपस में मिलके सरकार बना लेंगे। तो ये होता है आपका अलायंस। अब जो आपकी टाइप्स ऑफ पार्टीज हैं, बहुत सारी पार्टीज हैं हमारे इंडिया के अंदर, लेकिन जितनी भी पार्टीज हैं वो सारी आपकी इलेक्शन कमीशन से रजिस्टर्ड होनी चाहिए। अब वो अगर इलेक्शन कमीशन से रजिस्टर्ड होती हैं तो उनको कुछ स्पेशल फैसिलिटीज भी मिलती हैं। और ये जो इलेक्शन कमीशन है ये एक इसने डिटेल क्राइटेरिया निकाल रखा है कि भैया देखो किसी भी पार्टी को हमारे साथ में रजिस्टर होना है तो हम उनको दो कैटेगरी में डिवाइड करेंगे। वो कौन सी कैटेगरी है, स्टेट पार्टीज और नेशनल पार्टी। अब स्टेट पार्टी के लिए क्या चीज जरूरी है, जो पार्टी जो स्टेट पार्टी बने वो आपकी विधानसभा इलेक्शन में, यानी अभी जो चल रहा है, अभी जो यूपी में, आपके पंजाब में और आपके हरियाणा में ये इलेक्शन जो चल रहे हैं, तो इसमें जो होता है अगर कोई भी पार्टी स्टेट पार्टी का दर्जा लेना चाहती है तो उसे क्या करना होगा, उसे इन इलेक्शंस में आपका सिक्स परसेंट ऑफ टोटल वोट्स को सिक्योर करना होगा। यानी टोटल आपके वोट के जितने भी वोट हैं उस एरिया में, यूपी में अगर मान लो 200 करोड़ वोट हैं तो 200 करोड़ का 6% एक उस पार्टी को मिलना चाहिए जो कि स्टेट पार्टी बनना चाह रही है, और कम से कम दो सीटें उसको जीतनी चाहिए, तब वो जाके स्टेट पार्टी की कैटेगरी में आती है। नेशनल पार्टी की बात करूं, नेशनल पार्टी लोकसभा इलेक्शंस में उसको 6% वोट मिलने चाहिए और चार स्टेट में कम से कम उसको चार सीट मिलनी चाहिए लोकसभा में, चार स्टेट्स में। यहां पे एक स्टेट की बात नहीं हो रही, यहां पर चार स्टेट्स की बात हो रही है, तो चार स्टेट्स में उनको सीट्स मिलनी चाहिए, कितनी, चार। तो ये आपकी नेशनल पार्टी की कैटेगरी में आ जाएगी। हमारे इंडिया में मेजर नेशनल पार्टीज में आपकी सात रिकॉग्नाइज नेशनल पार्टीज हैं आपकी कंट्री में 2020 में। सबसे पहले हमारी ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस आती है, आपकी ममता बनर्जी की पार्टी। देखो जो आपकी इंपॉर्टेंट पार्टीज है मैं उनके जो होता है डिटेल में जाऊंगा, और बाकी जो नॉन इंपॉर्टेंट पार्टीज है जिनके ऊपर सीबीएसई क्वेश्चन नहीं पूछती है, समय बर्बाद करने से अच्छा है आप लोगों को नोट्स की वीडियो का लिंक आई बटन में दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा है इन दी डिस्क्रिप्शन भी है, वहां से जाके नोट्स पढ़ लेना। नोट्स में हर पार्टी की डिटेल बहुत बढ़िया तरीके से दे रखी है। तो चलो भाई इनकी डिटेल जान लेते हैं। ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को ममता बनर्जी के लीडरशिप में इसको लॉन्च किया गया था। नेशनल पार्टी 2016 में बन के आई। इनका इनका आप सिंबल देख सकते हो, हमारे नेशनल फ्लैग के ऊपर इन्होंने फ्लावर्स और ग्रास लगा रखा है। इनका जो मेन मोटिव है, इनका जो मेन एजेंडा है वो सेकुलरिज्म और फेडरलिज्म के ऊपर ये लोग घूमते हैं। और ये पावर में है बंगाल, वेस्ट बंगाल में 2011 से, अभी रिसेंट इलेक्शंस भी ये जीती हैं। और जनरल इलेक्शन दो जो कि 2014 में हुए थे आपकी लोकसभा के, इनकी पार्टी को 3.845% वोट्स मिले थे और 34 सीटें ये लोग जीते थे आपके लोकसभा इलेक्शन में। फोर्थ लार्जेस्ट पार्टी है आपकी लोकसभा के अंदर। नंबर नेक्स्ट नंबर दो पे आती है हमारी बहुजन समाज पार्टी यानी कि बीएसपी यानी कि मायावती की पार्टी। तो वही बहुजन समाज पार्टी 1984 में कांशीराम के लीडरशिप के अंदर इसको स्टैब्लिश किया गया था और इसका जो मेन एजेंडा है वो आपकी दलित, आदिवासी और अदर बैकवर्ड क्लासेस के ऊपर मेनली इनका एजेंडा रहता है। और ये लोग इन्हीं क्लासेस के ऊपर यानी कि जो बैकवर्ड क्लासेस है इन्हीं क्लासेस के ऊपर ज़्यादा फोकस करते हैं और इनके लिए ही ज़्यादा पॉलिसीज़ बनाते हैं। इनका जो मेन बेस है वो आपका उत्तर प्रदेश है और कुछ है उसके उत्तर प्रदेश के नेबरिंग स्टेट जैसे कि आपका मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, दिल्ली और पंजाब। इन्होंने यूपी में काफ़ी बार गवर्नमेंट में आए हैं, ये लोग पावर में आए हैं और तब इन्होंने दलित्स और अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए काफ़ी बढ़िया काम करा है। लेकिन इसी इनके इसी एजेंडे की वजह से जो होता है, जो कि फॉरवर्ड क्लास है जैसे कि आपकी जनरल क्लास कैटेगरी है, वो इनके थोड़ा सा एंटी रहते हैं और उसकी वजह से ये लोग इनको वो कॉन्सिक्वेंसेज उठाने पड़ते हैं। नेक्स्ट है हमारी भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी। बीजेपी जो कि अभी करंटली पावर में है और इसको 1980 में आपकी श्याम प्रसाद मुखर्जी के अंदर अंडर मतलब कि अंडर लीडरशिप इसको बनाया गया था 1951 में। और इसको जो इसका जो मेन एजेंडा है वो है आपका मॉडर्न इंडिया। मॉडर्न इंडिया के ऊपर ये लोग काम करते हैं और काफ़ी ज़्यादा एंशियंट कल्चर को ये लोग सिक्योर करके रखते हैं, ये इनका मेन एजेंडा है। और अर्लियर ये जो बीजेपी थी ये नॉर्थ और वेस्ट के एरियाज़ में ये सिर्फ सीमित थी, लेकिन जो होता है आपकी बीजेपी लार्जेस्ट पार्टी के साथ में तब आई लोकसभा इलेक्शंस में जो कि 2014 में हुए थे, तब इन्होंने इन्होंने दो सौ बयासी मेंबर्स के साथ में जो होता है लार्जेस्ट पार्टी बन के उभरे। उसके बाद में हमारी सबसे पुरानी पार्टी आती है इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी कि आईएनसी, जिसका भी बहुत बुरा हाल हो रखा है।
और इसको हम लोग पॉपुलरली कांग्रेस पार्टी के नाम से जानते हैं। ओल्डेस्ट पार्टी है वर्ल्ड की, 1885 में इसको फाउंड किया गया था और under the leadership of Jawaharlal Nehru इस पार्टी ने एक मॉडर्न और सेकुलर रिपब्लिक ऑफ इंडिया बनाने के मेन एजेंडे पे काम किया था। रूलिंग पार्टी थी ये 1977 तक और उसके बाद में 1980 से लेकर 1999 तक, और 1989 के बाद में जो होता है इसकी काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट डिक्लाइन हुई है, लेकिन आज के टाइम पे भी ये काफ़ी ज़्यादा पूरी कंट्री में एक्टिव है। इसका मेन आइडिया है कि ये लोग सेकुलरिज्म को बढ़ावा दें और वीकर सेक्शन जो है आपकी सोसाइटी के उसके साथ ये लोग खड़े हो जाएं, माइनॉरिटीज़ के साथ भी ये लोग खड़े रहते हैं। इसके बाद में जो पार्टीज़ को आपको खुद पढ़ना है वो आया आपकी Communist Party of India, Communist Party of India Marxist, CPMI, और इसके बाद में National Congress Party, Nationalist Congress Party, National Congress Party नहीं, ठीक है। तो इन पार्टीज़ को आपको खुद पढ़ना है। नोट्स की लिंक आपके आई बटन में है, थ्री डॉट पे आप क्लिक करके ले सकते हो, या तो आप डिस्क्रिप्शन से जाके नोट्स वाली वीडियो पे डाउनलोड कर सकते हो। नोट्स को आपको मिल जाएंगे, उसमें बहुत बढ़िया नोट्स हैं यार। उसके बाद में हमारी स्टेट पार्टीज आती हैं यार। स्टेट पार्टीज, इलेक्शन कमीशन ने काफ़ी ज़्यादा मेजर पार्टीज को क्लासीफाई करा है, जिसमें से जैसे कि आपके उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी हो गई, National Conference of Jammu Kashmir हो गई, अकाली दल हो गया पंजाब का, झारखंड पार्टी हो गई, शिवसेना हो गई, तेलुगु हो गई, और आपकी वर्कर्स पार्टी हो गई महाराष्ट्र की, बीजू जनता दल हो गया, मिजो नेशनल फ्रंट हो गया, तेलंगाना राष्ट्रीय समिति हो गई, सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट हो गई। ये सारी आपकी स्टेट पार्टीज हैं, ये स्टेट तक ही सीमित हैं अभी के टाइम पे। अब ये तो सारी हमारी पॉलिटिकल पार्टीज की बात हो गई, लेकिन हम लोग बात कर लेते हैं यार कि पॉलिटिकल पार्टीज के सामने क्या चैलेंजेस आते हैं। सबसे पहला जो चैलेंज है पॉलिटिकल पार्टी का वो है इंटरनल डेमोक्रेसी, इनके अंदर बिल्कुल भी नहीं होती है। यानी कि कुछ ही जो होता है आपकी मेंबरशिप्स जो रजिस्टर्स होते हैं ये लोग उनको मेंटेन नहीं कर पाते हैं और इनकी ऑर्गेनाइजेशनल मीटिंग्स नहीं होती, उसकी वजह से कुछ ही लोग जो होता है वो पूरी पार्टी को चला रहे होते हैं। और ये जो पार्टीज होती हैं ये ओपन और ट्रांसपेरेंट भी नहीं होती हैं, इनकी जो फंक्शनिंग है वो कुछ ही मेंबर्स द्वारा कंट्रोल की जाती है, वो या तो एक फैमिली के होंगे या तो नहीं हो भी हो सकते हैं। तो इनका ये दो मेजर इनके सामने चैलेंजेस है कि यानी इनके अंदर इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं है, अंदरूनी इनके अंदर कुछ ही लोग जो होता है पूरी पार्टी को कंट्रोल करते हैं, बाकी जो छोटे मेंबर्स हैं, जो छोटे आपके एम एल एज एम पीज हैं, उनका कोई भी रोल नहीं होता है। अब थर्ड चैलेंज आपका वही है करप्शन का, कि भाई इनके अंदर मस, मसल और मनी पावर काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जा रही है, उसकी वजह से इन पार्टीज़ को जो होता है क्रिमिनल्स तक को टिकट देना पड़ता है क्या कि ये लोग इलेक्शन जीतना है, क्योंकि भैया कोई पॉलिटिकल पार्टी होती है इसका मेन मकसद क्या होता है यार कि हम लोग इलेक्शन जीते, पावर में आए और सरकार बनाए। और जो चौथा चैलेंजेस है आपकी पॉलिटिकल पार्टीज के पास में यार, क्योंकि पीपल्स के पास में जो होता है चॉइसेस नहीं है कि वो किस पॉलिटिकल पार्टी को चूज करें, तो उसकी वजह से इनके सामने काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस हैं कि हाँ पीपल को एक मीनिंगफुल चॉइस देना, उसकी वजह से ये लोग अपना मैनिफेस्टो भी निकालते हैं, अपने वायदे भी करते हैं और बहुत सारी चीज़ें करते हैं। और लीडर्स इनके मेनली ये जो इस ये जो चैलेंज आया है कि पीपल जो होता है वो पार्टी इसको मीनिंगफुल नहीं समझ पाते हैं, उनके अंदर कोई भी अपना बेनिफिट नहीं देख पाते हैं। उसकी उसकी मेन वजह ये है कि यार ये इनके जो लीडर्स होते हैं, इनके जो टॉप एम एल एज, एम पीज होते हैं, वो पार्टी बदलते रहते हैं, एक पार्टी से दूसरी पार्टी में जाते रहते हैं। और अब हम बात करते हैं यार कि अगर इनके सामने ये सारे चैलेंजेस हैं तो इन पार्टीज़ को रिफॉर्म कैसे किया जा सकता है, इनके ये चैलेंजेस कैसे हटाए जा सकते हैं। सबसे पहले तो कॉन्स्टिट्यूशन ने एक आपका रूल निकाला है कि वो एम एल एज और एम पीज़ को पार्टी बदलने से रोक दिया है, अब नहीं बदल सकते हैं। अगर बदलेंगे तो जो होता है उनकी जो भी सीट है वो गायब हो जाएगी, यानी वो अपनी सीट पे बने नहीं रहेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर पास किया था जिससे जो होता है आपकी जो मनी का इन्फ्लुएंस है, जो आपका करप्शन का इन्फ्लुएंस है, उसको कम किया जाए। जो भी कैंडिडेट आपके इलेक्शन में खड़ा होगा उसको एक एफिडेविट देना होगा, उसकी प्रॉपर्टी, उसकी क्रिमिनल केसेस उसके ऊपर जो चल रहे हैं, सारी चीज़ों को उसको बताना होगा अपनी पार्टी को, और उसको सारे पूरी पब्लिकली ये अनाउंस करना होगा। जैसे कि अभी इलेक्शन चल रहा है तो आप लोग देख ही रहे होंगे, इलेक्शन कमीशन ने भी एक ऑर्डर पास किया था कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को ऑर्गेनाइजेशन इलेक्शंस और उनके जितने भी इनकम टैक्स रिटर्न हैं, जितने भी लोग जो खड़े हो रहे हैं उनकी सारी इनकम टैक्स रिटर्न भी फाइल करनी होंगी। और इसकी अगर मैं इसके अलावा मैं बात करूं कि इसके अलावा आप कैसे पॉलिटिकल पार्टीज़ को रिफॉर्म कर सकते हो, जो सजेशंस आए हैं वो अभी देखो, ये जो सजेशंस हैं इनको अभी पॉलिटिकल पार्टीज़ द्वारा एक्सेप्ट नहीं किया गया है। पहला सजेशन ये है यार कि एक लॉ बनना चाहिए जो इंटरनल डेमोक्रेसी को मेंटेन करके रखे, यानी पार्टी के अंदर सभी लोगों को बराबर की वैल्यू से देखा जाए। और वुमेन को एक तो जो होता है काफ़ी ज़्यादा शेयर मिलना चाहिए। लॉ के हिसाब से ऐसा सजेशन दिया गया कि one third of women candidates को उतारा जाए आपकी कोटा ऑफ वुमेन में, और स्टेट फंडिंग होनी चाहिए इलेक्शंस की, और गवर्नमेंट को इन पार्टी को उतना ही जो होता है मनी देना चाहिए जितना इनके इलेक्शन एक्सपेंसेस के लिए काफ़ी है, उससे ज़्यादा ये मनी ना दें। तो ये था आपका चैप्टर पॉलिटिकल पार्टीज़। काफ़ी ज़्यादा आसान चैप्टर है यार, तो मैंने ज़्यादा समय नहीं लिया इसको समझाने में। अब कुछ लोग होंगे जिसकी ये बात हजम नहीं होगी, भैया इतनी जल्दी चैप्टर कैसे खत्म आया, भैया तुमको समझ आया या नहीं आया ये बता देना। पूरा चैप्टर तुमको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। मैंने तुम्हें एक ही होमवर्क दिया है कि तुम्हें जो होता है तीन पार्टीज़ को खुद से पढ़ना है, जो कि है आपकी सीपीआई और सीपीआईएम एंड एनसीपी, यानी कि आपकी मार्क कम्युनिस्ट पार्टी, मार्क्सिस्ट और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी, इनको आपको खुद को पढ़ना है।
तो जनाब उम्मीद करता हूँ यार तुमको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, सारे के सारे चैप्टर्स तुम्हारी समझ में आ गए होंगे। आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी एक चैप्टर है जो कि इसमें इंक्लूड नहीं किया गया है। आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी में कोई भी ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है जो मुझे लगता है कि आप लोगों को समझाने की ज़रूरत है, लेकिन हाँ आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी बहुत ही बेहतरीन नोट्स Padhai Ak Mazza चैनल पर उपलब्ध है और उसकी लिंक आपको in the description and in the I button देखने को मिल रही है, वहाँ से आप जाके नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। आप अगर एक बार भी रीड कर लेंगे आपके चैप्टर बिल्कुल बिल्कुल समझ में आ जाएगा और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी मैंने उसमें मार्क कर रखे हैं, तो उससे आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी। और ये वीडियो देखने के बाद मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों का पूरा का पूरा कॉन्फिडेंस वापस आ गया होगा। अगर आप असली PKM से हैं, असली Padhai Ak Mazza के स्टूडेंट्स हैं, तो आपने ये पूरी वीडियो देख ली होगी। और भाई इन दी कमेंट सेक्शन जरूर बताइएगा, जेन्युइन कमेंट्स करना यार कि कैसी लगी वीडियो। और अगर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है भाई।
इस वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा एफर्ट लगा है, तो अगर आप लाइक करते हो तो भाई हमको थोड़ी सी मोटिवेशन मिलती है। और अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो के ऊपर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, और ऐसी पढ़ते रहो, ऐसी मचाते रहो।